देखिए, समयकारिय मजदूरी को पढ़ते-पढ़ते हैं. आप समयकारिय मजदूरी में पहले वाली बात पढ़ी. सबसे पहले तो किया पढ़ी? कि जो grouping में काम होता है, वो कैसे होता है? गुर्पिंग में कैसे जैसे मालो इससे पहले वाले टॉपिक में आपने कुछ चोटी मोटी चीज़ें ऐसे पढ़ी कि जो कारिये के परसन आते हैं उनमें आपके पास 3-4 परकार की चीज़ें वन डे कॉंपिटिटिव एक्जाम्स में पूछी जाती हैं और उनमें से भी सरोपर्थम आपने ऐसे पढ़ लिया कि पैस समुके अंदर कुछ काम करने वाले आजाएं समुके से कि 10 आदमी एक काम को 15 दिन में करते हैं साली साथ में इसको किते दिन में करेंगे फिर हमने ऐसे पड़ा कि 25 ओरतें और उनके साथ में 26 ओरतें पुरस मिलकर किसी काम को करें पच्चे आ जाएं ऐसे कई सारे ताम जाम अपने पिछले वाले टॉपिक में पढ़ें यहां तो आपको क्या करना होता था MWT चांट ना होता था हाजरी बनानी होती थी और 10-20 प्रकार की चीज़ें आपने पड़ी फिर सेकेंड वाली जो चीज होती है इसमें से वो क्या होती है एक कलकाम कैसे जैसे मालो यहां पर क्या आएगा कि ए अकेला किसी कारिय को 40 दिन में कर देता है और पी अकेला किसी क फिर जो तीसरे वाला प्रकार होता है उसमें क्या आती है नल्टंकी नल्टंकी इस इंडिजिल काम की तरह ही होती है वो हम आगे पढ़ रहे होंगे जब उसको आगे देखेंगे तब और भी होती है RACE रास की बाते है आगे कभी बार हर जगे नहीं आती है RACE दूर-डूर सबसे पहले आपको क्या जानना चीए पहले तो परसनों को पढ़ना आना चीए कि उसमें दी गई जानकारी आपके लिए तो कोई जानकारी ऐसे दी गई हो क्वेशन में कि एक इसी कारिय को 11 दिन में पूरा कर सकता है इससे आप क्या समझे मतलब तो इससे क्या समझते है जैसे मानलो कोई काम है वो 11 केजी है 11 किलो का कोई काम है तो 11 दिन में ये पूरा हुआ है तो एक एक दिन में उसने कितना किया होगा पहले दिन एक करा होगा दूसरे दिन एक करा होगा तीसरे दिन एक करा होगा ये सिलसला 11 बटा 11 तक चला होगा अब जाके क्या होगा एक पूरा काम होगा तो अब आप ये कह सकते हैं कि सर कोई ये पूछे कि एक काम, एक किसी काम को 11 दिन में कर देता है तो एक दिन में एक दुआरा किया गया काम क्या होगा 11 में से 1 होगा ग्यारा में से एक को यसे लिखा जाता है, एक बटा ग्यारा, मैं कई बार पूरे बैच के दर्मियान ये कहता हूँ, कि एक बटा ग्यारा को एक बटा ग्यारा पढ़ना नहीं आना चीए, एक बटा ग्यारा को क्या पढ़ना आना चीए, एक बटा ग्यारा को क्या पढ़ना आ पूछते थोड़ी हैं कि पांच आ गए कि तया गए पता रहता है उनको कि सला नीचे तो क्या लिख रखाओगा टोटल रिख रखाओगा उपर उसमेंसे जो आया होगा उसको लिख रखाओगा तो गणित का एक पुनियादी नियम है कि टोटल वाली चीजें कंपेर किये जा हुआ है इसका मतलब है सो में से 40 परसेंट सोवाधारी होता है इसलिए आप यह कह सकते हैं कि सर ऐसे लिखा हुआ पाए जाएगा हम उसको पढ़ेंगे सो में से कितना 40 या फिर हम उसे काटेंगे तो ऐसे पढ़ सकते हैं कि 10 में से 4 और हम इसे सरल करेंगे तो हम पढ़ सकत उसने वहाँ कितना काम करेगा दो दिनों तक यह काम क्या करेगा व çıkartल 1 मैंसे दो यानि पहले दिन एक बटा गरा है दूसरे दिन भी re fact 1 करा है। काम अम संहरो लेकिन दो दिन तक मिला कर कितना काम कर दिया उसने वो वटा ग्यारा अ've मैं आप सेकं वह दिन तक ग्यारा में से तीन या तीन बटा ग्यारा मैं कहूं चार दिन तक ग्यारा में से चार या चार बटा ग्यारा इसको चार बटा ग्यारा पढ़ें साथ ही साथ ऐसे भी पढ़ें कि ग्यारा में से चार कर दिया ये सिलसिला दस दिनों तक जारी रहता, तो आप कहते हैं, सरी यह 11 में से कितना काम करते थे, 10 या 10 पटा 11 कहते थे हैं, और 11 तक आप देखेंगे, तो ए 12 खीया काम होगा, 11 पटा 11, इसका मतलब होता है एक पूरा काम, यह एक total काम हो गया, पूरा, अब इसकी जगह हो सकता है, 11 की जगह 12 हो, 12 की कर सकता है इसका मतलब आप क्या कह सकते हैं कि ये एक दिन में कितना काम करता एक बटा कभूतर दो दिन में करता दो बटा कभूतर तीन दिन में तीन बटा कभूतर और कभूतर दिनों में लास्ट कभूतर दिन आते तो कभूतर दिनों में कभूतर बटा कभूतर करता की नहीं ज़रूरी यह नहीं है कि यहाँ पर कोई हमेशा संख्याई आए कई बार आपको टेस्ट करने के लिए examiner यहाँ पर P, Q, R, S, A, B, C, D, X, Y, Z इस प्रकार की चीज़ें भी दे देता है बहुत कम चांस हैं कि ऐसी चीज़ें आएं लेकिन फिर भी आप उसके लिए थोड़ा बहुत रेडी रहें कि वह ऐसे कभी आएगा तो मैं in future उनको deal कर लूँगा चलो इस बात को जान लेने के बाद में अब तक आप यह जान गए कि कोई भी समयकार यह मजदूरी का परसन आए तो उसमें कोई एक कल विक्ति आएगा जैसे यह आएगा या भी आएगा या सी आएगा इसने पूरे काम को 25 दिन में कर दिया 25 दिन में पूरा काम कर दिया तो मैं आपसे यह कह सकता हूँ कि इस बात से आप क्या समझे होंगे तो आप कहेंगे सर हम ये समझेंगे कि एक दिन में एक बटा पचीस करेगा, दो दिन में ये दो बटा पचीस करेगा, तीन दिन में ये तेन बटा पचीस करेगा, अम मैं कहूँ पंदरा दिन में कितना करेगा ये, पंदरा बटे पचीस, या पचीस में से पंदरा, ये ज़ा ये चोवीस दिन में कितना करतेगा तो ये चोवीस दिन में करतेगा पचीस में से चोईस या चोईस बटा पचीस और पचीस दिन में कितना करतेगा पचीस बटा पचीस पूरा एक काम करतेगा ऐसे आपको पहली जानकारी तो ये पता होनी चीए फिर उसके बाद में आपको ऐसे दे दिया गया हो, माललो परसंद की language को इस प्रकार से रही हो, कि दो बटा पांच भाग को 20 दिनों में पूरा करता है वो, 2 बटा 5 भाग को 20 दिन में करता है तो इसे आप ऐसे नहीं पढ़ेंगे कि 2 बटा 5 भाग को 20 में मैं कई बार कहता हूँ कि इसे थोड़ा सलीके से पढ़ें कि 2 में से 5 काम 20 दिन में 5 में से 2 काम 20 दिन में करता है 5 में से 2 काम 20 दिन में करता है तो अब आप ये कहेंगे कि सर पूरा काम तो पांस था उसमें से दो काम कितने में करा है तो सलत दो काम 20 दिन में करा है तो मैं समझता हूँ कि एक काम उसमें 10 दिन में किया होगा और पूरा काम 50 है तो ये 50 दिन में करा होगा अब कोई भी आपसे पूछ रहा हो तो ये पूरा काम without using pen paper हो जाना चीए लिखने से नहीं छोटा आकड़ा है तो सब को पता है 2 बराबर 20 होता हो तो 1 बराबर 10 13 और 5 बराबर 50 हो सकता है किसी ने भी मुझे ऐसे का हो था कि ये 5 में से 2 काम 20 में तो मैं सीधा अब यह कह सकते हैं कि 50 का आदा पूछ रहा हो तो 50 का आदा होगा 25 दिन में क्या हो सकता है आदा ना हो कि एक चोथा ही कह दे एक बटा चार तो एक बटा चार कर दें सिंपल सी बात है ये कोई जादा बड़ी बात नहीं है तो दूसरी बात भी समझ गए अब उसको ऐसे भी लिखा जा सकता है ये वही बात है भी थोड़े देर पहले मैंने कहा था कि 30 परसेंट को आप या 40 परसेंट को क्या कह रहे होते हैं परसेंटेज का मतलब होता है 100 में से तो आप ये कहेंगे कि सर ये 100 में से 30 है मैं इसको ऐसे कहूंगा ये 100 में से कितना है 30 काम कितने में हो रहा है 12 में और मैं ये भी कह सकता हूँ कि 10 में से 3 काम 12 में हो रहा है इसको तो तीन काम बारा में हो रहा हो तो मेरे मन में ऐसे आता है कि एक काम साला चार में हो रहा होगा और एक काम चार में हो रहा है तो फिर साला दस काम कितने में हो रहा होगा चालीस में तो ये काम मैं डाइरेक्ट बता सकता हूँ ये ऐसे आंकड़े कही परसन के दर्मियान आएंगे बीच में कोई part of question होंगे वहाँ यह समझना पड़ेगा उसने ऐसे कहा कि 30% काम इतने दिन में हो गया तो आपको मन में ही समझना पड़ेगा कि total काम सला इतने में करता हो गए तब तो वह person आपकी पकड में आ जाएगा अधरवाईज उसमें फिर आप गूम दे भिरेंगे अब बताओ चोथा ही काम चोथा ही काम का मतलब होता है चोथे इससे का तो यदि कोई total काम 40 में करता हो तो चोथा ही सा एक बटा 4 काम 10 में कर देता होगा फिर यह कोई मसला नहीं है चोथा ही की जगा आदा दे दे तो सलब पूरा 40 में करता है तो आदा 20 में करता होगा काम आदा तो दिना दे काम चोथा ही तो दिन चोथा ही दिन चोथा ही तो काम भी चोथा ही समता बढ़ जाने से एक समता और होती है वो आगे बात करेंगे समता बढ़ जाने से तो काम क्या होता है आदे समय में हो जाता है लेकिन काम बढ़ जाने से तो समता पहले जैसी रहे तो फिर टाइम भी बढ़ेगा भई तो दो बात सीख गए अब तक एक तो क्या पूरे काम से दिन बाई दिन का काम पता करना टे बाई टे क्या क्या सीख गए अब तक एक तो पूरा काम दे दिया कि पूरा काम मान लो 50 दिन में होता है तो पहले दिन कितना काम होगा तो ये बता सकते हैं 50 में से 1 या एक बटा 50 कहते हैं तो आप सरल करना जानते हैं नहीं जानते हैं वो बात का मसला है तीन दिन में पचास में से कितना तीन, चार दिन में पचास में से चार पचास दिन में पचास दिन में हो जाएगा पचास में से पचास और पूरे पचास दिन में पूरे पचास दिन में क्या सोची कि आपको ये सोचना आना चीए दूसरे में कि मानलो कहीं के दिया कि दो बटा तीन कारिय आठ दिन में समपन हुआ यससे क्या समझे ऐसी लाइनों से मैं क्या समस्ता हूँ कि पूरा काम किते दिनों में समपन हुआ होगा तो मैं इसे ऐसे समझा कि तीन में से ऐसे मन में बगैर लिखेई तीन में से दो कारिय आठ दिन में समपन हुआ है ऐसे समस्ता मैं उसे ये वाली बासा समस्ता उसको पढ़ते समय तो फिर मैं ये कह रहा हो था कि दो कारिय यदि आठ दिन में हो रहा होगा तो एक काम फिर बढ़ात हो गई अब इन से छोट चोटी बाते हैं परिक्साय में पूछी जाती है ऐसे प्रसन आ जाते हैं यह पेन का मसला नहीं है कि कहीं मेरे पास ऐसे होता कि एक इसे काम का 5 बटा 8 इससा अब मैं से इस से नहीं पड़ूँगा पांच बटा आठ लखन से पड़ूँगा कितये दिन में लिखेays नहीं वैसे सोच लेते पांच में से क्या फांच में पांस काम दीस दिन мет और एक तैन का एकपटा पांच भाहग दस दिन में करती है इसको मैं क्या पढ़ओँ गांच में से एक काम पांच में से एक काम यह संक आ रही है कि एक काम 10 दिन में तो सला 5 काम 50 दिन में लेकिन उसने पूरा काम नहीं पूचा उसने क्या पूचा ऐसे कीवर्डों पर गोर करें कि सेस काम कितने दिन में यदि वो पूरा काम पूचता पूरा काम पूचता तो मैं 50 उत्तर लगा देता लेकिन उसने कहा सेस काम तो यह करी गई पहले से, तो 10 दिन तो इन में से कर दी, 6 तो 4 गाई तो बच रहा था, तो 4 वाला निकान नाता है, 5 में से एक कर गई, तो 4 6 बच रहा था, डायरेक्टी निकालते हैं, तो 1 बराबर 2 था, तो 4 बराबर 40 ठिकाते हैं सही बगएर पहन नहीं, इसमें पैन का मसला नहीं था मतलब परिक्स्या में होते तो इतना सोसते कि पांच में से एक काम दस दिन में सेस काम चीए तो सेस कितना चार काम एक काम है वो दस दिन में होता है तेन चार काम कितने में होता होगा फिर चालीस में होता होगा दिख गई ये बात अब ये पेन के मसले नहीं है छोटी बाते हैं अरह पाचलार चौको ना दुनियम ने तुम बैठा ही पीछे करो रहा पीछे मत करो नहीं समझे बैठ बले या पीछे जाओ रहुमत जैसे नास्ते वास्ते के लाइन में लगते हैं अपन तुम नहीं देख रहे हैं तो चाहिए से पीछे की तरब हो ले कि नैसा मोका हो कि चलो भाई अब तो नास्ता बट रहा है तब तो आ गया जाओ तो ग्यान का नास्ता तो वहां से भी मुण किया जा सकता है कि इतना ही पकता वूर मैं कि जुब है वैसे बीपरात हो ग atención को पहली लाइन का मतलब सब जानते हैं एक चोताई का नोता है चार में से एक एक चोताई का मतलब होता है चार में से एक और कौन है यह इतना सरूफ नाम लिखने की ज़रूद नहीं है पर एक म enjoys A दिया करो ती क्योंकि तुमेही समझना ा होता है यह दुनिया को नहीं दिखाना होता होता है कि और मैं तो बड़े-बड़े से नाम इसले लिखता हूं कि मेरे सामने बैठते हैं वह पोपा सकते हैं नियों कैंस अरिंख तरह लोग कि वह ऊतरों कि अल्रहर है की यह 40 दिन में पूरा काम कर रही होगी तनवी का रही है तो T 40 दिन में पूरा वर्क सिस्य का मैं प्रेंट कैसी काशी परρέंट मतलब होता है सो में से 40 काम चालीस दिन में तो 40 काम 50 money तो सो काम 100 तो इसकते हो में पूरा कर दिया उसने चलिए साहब फिर तीसरा कनिडेट है स्वाथी स्वाथी उसी काम का एक त्याई का मतलब होता है तीन में से एक तीन में से एक त्याई का मतलब होता है तीन में से एक आप कहेंगे सर तीन में से एक है वो 13 में करती है तो तीन 39 में करती होगी तो स्व जो सबसे कम दिन ले रहा है वो सबसे तेज काम को समाप्त कर रहा होगा तो सबसे पहले इन चार टीन में से किसने वर्क को खतम किया होगा स्वाती ने वर्क को खतम किया होगा ठीक गया इसमें अड़ों को भी दिख गया कि एदर चला तो दो चोटशोटी बात सीक है कारिय की कि डे वाई डे वरक कैसे होता है और वागई चीज़ें कैसे होती है जनारदन किसी कारिय का 2 वुटा, 3 भाग 10 दिनों में कर सकता है इस लाइन को आप जाणने लग गये कि यह लाइन क्या कहना चाहती है यह ऐसे कहना चाहती है कि यह जनारदन है वो तीन में से दो काम दस में करता है दो काम दस में करता है एक काम पांच में करता होगा तो तीन काम 15 दिन में पूरा करता होगा यह मतलब इस लाइन को पढ़ते ही मन में ही हो जाना चीए इतना काम दो लिखने से नहीं मन में ही हो ज आबाद है उसके लिए तो मालो ये बहुत ही जीवाले आंकड़े हैं उसी काम के उसी काम के जो पंदरा दिन का काम था उस काम का तीन बटा पांच बाग मैंने कहा था आदा काम आदे दिन में तीन बटा पांच करवाए अब यह पूरा आ गया पूरे का तीन बटा पांच कर आए तो अब तीन बटा पांच किसका कर दूगा मैं पंदरा का पंदरा का तीन बटा पांच पूरी दुनिया को करना आता है किते दिन में नो दिन में तीन बटा पांच काम को पूरा कर देगा या फिर मैं कई बार ये भी कहता हूँ कि नीचे वाला पूरा होता है तो पूरा काम अभी कितने में कर रहा है वो पंद्रा में तो पांच को पंद्रा कहेंगे नीचे वाले को पंद्रा कहेंगे तो परवाले को नो कहेंगे, वो कैसे भी कर लें आप, तो अब इसका आंसर क्या आता, पूरा पूस्ता तो पंदरा आता, और कोई हिस्सा आदा पूस्ता तो साड़ी साथ आता, और आदा काम आदे दिनों में होता है कि नहीं, चलिए दो साथ, वो छोटी-छोटी जानकारिय से आने वाले परसंद, दो बात हो गई अब तक इसकी, ऐसे पहराइटी में भी ध्यान होना चीए कि आपन किस करम में पढ़ रहे हैं इस समयकार या मजदूरी को, सबसे पहले क्या पढ़ा, कि 20 दिन में काम पूरा होता है, तो एक दिन में कितना, तीम दिन में कितना, कुन वो सुनें, यह, यह आपका समय, सुत्तर, सब कुछ बचाएगी यह वाली बात, ऐसे देखने में आपको अटपटा सा लग रहा होगा, लेकिन मैं समझाओं उसके बाद यह चोटी बात है, जबी भी दो या दो से अधिक एक एक जणों की डिटेल दे रखी हो परिक्सया मे यह अकेला इतने में, बी अकेला इतने में, सी अकेला इतने में, तो वहाँ आपको समय और समता की डिटेल दे रखी होंगी परिक्सया में, या तो समय की देगा केवल, या केवल समता की देगा, या समय और समता की मिक्स देगा, मिली हुई देगा मतरा, अब परसन पर भी दे दिया, दस दिन दे दिया, अब इनकी सम्ता दे दी, मालो कि इसकी सम्ता तीन है, इसकी सम्ता चार है, इसकी सम्ता क्या है, छे, अब पूछे कि यह तीन नो मिलकर क्या करतेंगे, तो यह तीन नो मिलते, तो सम्ता मिल जाती इनकी, तो सम्ता मिलती, छे और चार, दसर, कितना होता तेरा एक फिजिक्स का लो होता है उसके according यह होता है कि किसी भी सेम काम को करने में लिए गए अलग-अलग आदमें के दुआरा सम्य है और उन अलग-अलग आदमें कि सम्ता का गुणन फल ABC तीनो का टाइम गुणा तीनो की दक्सता यह पूरे आपस में इक्वल होते हैं इनका गुणन फल हर बार क्या होता है इक्वल अब मैं मालो आपसे कहता कि यहां AB होता तो AB का टाइम और AB की सम्ता यानि AB का टाइम गुणा AB की Efficiency आलवेज इक्वल होती इन बाकी के एक छोट इसी बात होती है जिससे आप सुथर से और कम समझ में ही काम चला सकते हैं अभी थोड़ा सा ध्यान से सुनते रहें उसको कई बार ऐसा होता है कि वो बोल रहा होता है तब आदमी कोई साइट पटा लग रहा होता है उसको आप अपलाई करना देखेंगे तब जाके बहतर सीख पाएंगे जैसे माल लो ये परसन आ गया अब आपको करना क्या है जबी भी ऐसा में कारिय मजदूरी वाले अब अपने को समय नहीं लिखना है यहाँ पर यहाँ अपर क्या लिख लेना है टी और यहाँ दख्सता एफिसेंसी लिख लेना है ऐसे नहीं कि साय मैं पूरा ही लिखें आप भी कहों कि मजदूरी के आताती पड़ी हुई है पहले से ही चलो दो अब आप मुझे बताओ समय की जानकारी इसमें यह जो जानकारी है एक की अपेक्ष्या बी दुगनी गती से काम करता है यह कौन सी जानकारी है क्या यह समय की है या समता की समता की है यह जानकारी समता की गती समता दख्सता वो उससे रिलेटेड़ी है बी की अपेक्स या ए दुगनी गती से काम करता है बी की अपेक्स या यानि बी एक समता से काम करता है तो एक इतने से करता होगा दो से यह Efficiency का Ratio लगा लिए हमेने अब यह दोनों मिल जाएंगे तो फिर काम कितनी समता से होगा समता डारेक्ट मर्ज हो जाती है एक जगे हो जाती है समय एक जगे डारेक्ट नहीं होता है अब आप मुझे बताएं इसके बाद दोनों एक साथ काम करें तो किसी काम को किते दिन में फिनिस कर देते हैं तो यह दोनों एक साथ काम करते हैं तो यहां 16 दिन लिख दीजिया A B को A B के टाइम और Efficiency से गुणा कर दें तो देखिए 16 तीया कितना हो गया कुछ आखने डाइरेक्ट आए तो उसको डाइरेक्ट कर लो कि यहां सर 40 बन रहा है तो यहां भी गुणा करने से 40 ही बनेगा तो यहां एक है तो 48 है कम 40 आएगा 2 है तो 48 आएगा ऐसे यह आधी आधी सेकिंड का मसला है यदि आपको आता है तो अब आप कहेंगे सर एक का मसला हम से पूछा गया था हम चोई इस आंसर लगा देते और आ जाता आप चाहते हैं कि सर हम तो लिखेंगे साब इतनी जल्दी करके कह आई जाएंगे थोड़ी बहुत मसदूरी हो जाए तो बड़ी आई बात है तो आप लिख लिखे कर लें किसाब एक का गुणन फल दो के साथ पराबर होगा पी का गुणन फल एक के साथ पराबर होगा सोड़ा गुणा तीन तो मैं इसको दबा लेता हूँ इसके बराबर तो 40 सा जाएगा एक बार इसको दबा लेता हूँ तो 2 ये बराबर इतना होगा तो 2 इसको 8 बार काटेगा तो ये 20 सा जाएगा आकड़े थोड़े से है भी हो तो आप ऐसे लिखे काट लें क्या ही हो रहा है उसमें ताइम भी पास हो जाएगा मजदुरी मिलने के चांस ज्यादा है फिर फिर में मजदुरी कहीं भी मिल जाएगी आसपास में मिल जाएगी ज्यादा दूर जाना ही नहीं पड़ेगा नौकरी लगने पे दो सकता है कि भाई बहुत जाना पड़े दूर एक बार तो मैंने नौकरी से लिए छोटी की वो थोड़ी दूर लग गई थी मेरे आने-जाने में उल्टियां होती थी मैंना चो था पड़ने दो भाई अब ये दस सेकंड की बात है परसन को पड़ने के बात दस सेकंड तो ज्यादा लगा दी है ऐसे माल लो पी क्यू से दुगनी टेजी से कार ये करता है एक पी है एक क्यू है ये दोनों हो सकते हैं और मैंने कहा एक टाइम और एक सम्ता समय और सम्ता उनको डाइरेक्ट लगा दो समय गुणा सम्ता हमेशा बराबर होता है ये पूरे चैप्टर में द्यान रखना बसा अब आप ये कहेंगे कि सर ये सम्ता की दुगनी वाली लाइन दे रखा है किस से दुगनी है क्यू से क्यू से तो क्यू को एक मानो और इसको कि भीन है कि नहीं अभी हमने क्या सीकी तीसरे नम्मर की बात कि यदी समय और समता एक ही काम को करने में अलग-अलग आदमी खर्च कर रहे हो तो समय गुणा समता आलवेज इक्वल होती है चाहे कोई से भी पार्टेशन को गुणा करें चाहे से दोनों वालों को चाहे से ठारा दुआ क्या जाएगा चतिस और मुझे क्या चीए पी और क्यों मिलकर वाला काम चीए तो आप कहेंगे सर यहां चतिस बनाईए यहां तो यहां बारा तीया चतिस बन जाएगा और मैं उत्तर क्या लगा देता ती ओप्सन लगा तो डाइरेट की कर लें इतने चोटे आकणों को चतिस बनाने के लिए कौन सा मज़ दूर लाना पड़ेगा फिर भी आपको लगता हो क्यार हम थोड़ा इतना जल्दी नहीं गड़ना चाहते हैं मास्टर हम तो इसको थोड़ा बहुत लिखेंगे थोड़ा बहुत लिखेंगे तो तेरे को ऐसे बताया हुआ है क पी का गुणनफल पी की एफिसेंसी के साथ पी का टाइम गुणा पी की एफिसेंसी बराबर क्यू का टाइम और क्यू की एफिसेंसी तो ये तो चतिस गुणा एक लिखी दे होगा इसको तो और दोनों वाड़ा पी क्यू का टाइम गुणा तीन कर लूँगा तो यदि उन अब ये दो तीन बाते याद रहेंगी तो आगे की चीज़ें इसी तरीके से आ जाएंगी और नहीं रहेंगी तो देख लेंगे आपड ऐसे आ गया अब ये छुटी बात है पर एक से के हिसाब से पादा हो क्या करते हैं पी क्यू से तीन गुणा को सल है तो मैं एक पी लिखता एक क्यू लिखता एक दोनु लिखता और आपको बताया एक टाइम समय लिखता एक दक्सता एक लिखता एफिसेंसी according to question क्यू तीन गुणा को सल है ये सम्था की जानकारी है क्यू से क्यू से तो क्यू को एक मानो और इसको ट्रिपल मानो और दोनों का मानना हो तो चार मानो ये सम्था तो डिरेक लगा लोगे ये लग गया परसन का तम अब तो आदी सेकिंड की बात नहीं बची इसमें अब मिलने वाले चाई से अलग-अलग समय गुणा समता टी कोई से गुणा करें वह आलवेज इको लाईगी तिनों की इको लाईगी यहां बारा एकम बारा बारा को एक से गुणा किया बारा तो यहां मैं चाहूं तो तीन जोग बारा तो आप से पूछ रहा है भी उस काम को कि नुआ। आदह काम चार का आदे दिनों में कर देगा और क्या ही कर देगा यहांत पहले ही शी miss लिया क्यात ह ह सरफ यह ने Sudain में किसे ने बनाया तो यह 2 दिन में बनाए उगा उसमेम और क्या भताना है उसके ऐला सशाग्ला सूर्दacam कि परसन ने language क्या दी है चलो साब ऐसे दे दिया कहीं मान लो एक आदमी है एक man है एक boy है और एक don't know हो सकते हैं man boy don't know मैंने कहा time देखिये और efficiency ये दो चीजें चाट में आती हैं उसको ना तो सुतर की जरोते ना जादा किसी गंड़ना की जरोते ना कोई अडम दडम की आउशकता है और परसन चाहिए कैसे अब देखो परसन बदल गया है language बदल गयी है पूरी अलग से आगई अब की बार लेकिन अब की बार पहलो वालों से ज़्यादा इसी है क्यों गती का अनुपात लगाई थे हैं पंड़ अब मैंने एक ही बात कही है कि समय गुणा समता तीनों की बराबर यहां इसको गुणा करें वो उतना ही आएगा जितना ही आएगा उतना ही आएगा तो मैंने कहा कि आदमी को चार से गुणा करें वो बराबर आएगा छोरे को 3 से गुणा करें वो बराबर आएगा यहां 24 गुणा किसके साथ कैसे लिखके करें तो लिखके बाए डायरेक्टी सोचेया फिरा अब मैं लिखके करता मुझे किसका चीहे लड़के का लड़के का चीहे तो आदमी वाले की तुछ रहती नहीं है इन दोनों को बराब आदमी के बारे में भी पक्के जाईए तो फिर आप क्या कर रहे होते यहां इस चार से इस वाले को काट रहे होते तो मैं चार से चोईस को काटता च्छे बार साथ चीगी 42 यह ऐसे देखो यह नीचे वाली लाइन बगेर लिखे निकाल निया नहीं तब था मज़ा अरे तो लिखे निकाला तो क्या ही मज़ा जा ता फेर यह चार था यह तीन था यह साथ था कुछ लोग इसको ऐसे सो चेंगे कि सर्चोईस गूना साथ यहां कूना इसके बराबर होगा एक की नी तो पिर यह तीन उनको काटेगा की नी तो इनको देखलो चोईस से तीन क्या संसार्यक्त Spring स्था को हुआ काई काउंपख़ हूं कि वेदिव को है कि आत्य बट्रव को हुआ थो कि अच यह हुआए is बाइज हो डैने धन्य गर्मितार रियत जवान आद्मि में घरमी कि अदुमरी बाड़या ओ आदमी जब्योड is तरन में धर्म लर्ची भाईश इस सरेव data मज़ो गूल समझना वह मेरसिशूब का तृ कि तुम्हारे तो इंजन तो गरम ही रहने ची हैं। ऐसे आ गया। अब देखो परसन वो ही हैं लेंगवेजिन की तरह तरह से हो सकती है वहाँ पर। परसन कह रहा है एक इसी काम को अठारा दिन में पूरा कर सकता है। थोड़ी देर पहले हमने देखा कि जब भी अकेले काम करें तो एकेला भी अकेला या दोनों उसमें टाइम और एफिसेंसी चाटें समय और समता का मामला लगा लें तो समय गुणा समता सबकी बराबर होती है। अब आप यह कहेंगे कि सर यहां कह रखा है एक इसी काम को अठारा दिन में पूरा करता है तो टाइम के सामने लिखते हैं अठारा दिन पिर कोई आप से कह रहा है कि A B से 50% अधिक को सल है 50 ज्यादा का मतलब परसेंट में है यह डाटा परसेंट का मतलब मैंने थोड़ी द सटने का मानेंगे 500 क यह 50 ज्यादा है खू सकता है वह 50 कि 50 ही है 50 है तो फिर 50 ही रखेंगे कम कह ज्यादा Eric mieć Hem करेंगे और स्कूर 15 को जोड़के हैं 25 लिख लेते हैं और क्या ही होता वो बाद में सरल हो जाता कुछ लोग पहले सरल कर लेते हैं कुछ लोग बाद में सरल करते हैं अब आपको एक कंसेट आता है कोई सुप्तर नहीं लगाना समय गुणा सम्ता आलवेज इक्वल सारों की आप कहींगे स यह पता है कि 5 के फादे 35 आता है लेकिं पाँच को कि से च्च्च आयाया तो चंप से सकता है वह पांच से पना कर तो पांच का जापता तो यह जाएगा अमानों लोग मुझे एलान है कि पांच को कि से गुना करूं कि छा तीसा जाए तो मैं यहां चाह तीस बता क्या लिग दूगा पांच देख लो चाहिए गा क्यों को पता नहीं है कि पांच को कि से गुना करें कि छा तीस के तो आता ही नहीं है कि छा तीस भी आता है कि पांच को कि से गुना करें कि छा तीस आता तो नहीं है तो पूर्णांकों के अंदर इंटीजर जो होते हैं वो क्या होते हैं परिमे होते हैं परिमे के अंदर होते ह एदूरे जसमलो संक्या या बिन संक्या या फिर पूर्णांग पूरे-पूरे होते हैं तो जरूरी नहीं है कि पूरे-पूरे वाडि बात ही ओधूरी वाडी भी सकती है दिक गया यह लिखते कर लेंगे उसको किया उत्तर आ जाता किसका पूछा था उसमें बी का पूछा था तो बी की समता तीन थी बार ती अच्छतीस हो जाता कुछ लोग इत्ते वदमास भी हैं 50 परसेंट अधिक ऐसे देखते हैं कि एसे तो एक को सो मानते दूसरे को क्या मानते तेर सो पचास का पाड़ा दो बार तीन बार और यह ठारा में करता है दो वाला ठारा में तो पता दिया ठार दो अच्छतीस तो यह कितने में करेगा बार है करो कि भी है दो देगे साफ साफ लिखे क्लो क्या करेंगे नीं योटुटे वर्याइब गछे मैं अद्दारमघ करते पर एंगे माइगे लारorgeous ले ले से लिक कोथ हुथ से है और रमेरी तरहीं देखले मेन मेरे को देखले लिए जैए का इसा है थे हे निंगते यह एक इ चोटी बात यह इसको तो आप एक ससी है किसी काम को 20 दिन में खतम कर सकता है यह ससी है एक तानिया है और वह सकता है दोनों के बारे में कोई आप से कहे आपने का सरम समय टाइम और एफीसेइंसApp ससी कितने दिन में करता है 20 दिन में तानिया उससे किसे ससी ससी से 25% दक्स है ससी से दक्स है तो ससी को साले को सो बानो तानिया 25 दक्स दिक है परसेंट में 25 प्लस कर दो इतना अब इनको मैं काट सकता हूँ नहीं काट होता है से भी गुणा कर सकता हूँ लेकिन काट लीजिए एपिसेंसे का अनुपाद 25 चोग 100 और 25 पंजे 125 यहां कितना हो जाएगा 9 परसन खतम हो गया आप मुझे बताइए 20 चोग कितना होता है असी तो यहां अभी असी आएगा कि नहीं सबका गुणनफल बराबर होता है यह पढ़ाया पड़ने समय गुणा सम्ता बराबर इसका समय गुणा सम्ता बराबर दोनों का समय गुणा सम्ता बराबर या तो लिखे काट लें लिखें तो ऐसे कर लें 20-4 इसका सम एगोना समता है वो इसके बराबर हो जाएगा तानिया गुना पांच तो तानिया पांच हो से काटेगे इसको चार वार सोड़ा जाएगा यह सीधा 20 जो नो कसी तो 16 जब तक नोगरी नहीं डगो तब तक थाला बैटवड़ा रहो जो ना दिमाग मफालतू की चीज ने चाले पच्रो तो चाले ही ने और कम सु कम खुद के लिए गलत चीज ने चाले कि आरा भला गला को लागा मेरा बाप तेरे लिए तो सोच की लागा ला दुनिया को लाग है तो अधिक वह समय खुद के लिए खुद के लिए और मेरे तो याद कुनू पड़ोशी को पहती आद वहाद रहा है तो यह जो आदमी के साथ सबसे बड़ी समिश्य यह है तो अपने बारे में जो खत्तम से खत्तम सोच सकता है वो सोचेगा जितना गया गुज्रिया सोच सकता है वो अपने लिए उतना सोचेगा खुद के लिए तो चुनाव करना हो भाई यहां गम है तो अपने लिए तो खुछ उठानी ची यह दूसरों के लिए लाद दे के गम रख सा तो भाई लाई तू गम था लगा और क्या है यह अगरी नहीं लगो तब तक बाद में दूसरे के गम भी उठा हो क्योंकि जेम में सारे तो दूसरे के गम में थोड़ी सी का बदला है अभी तो क्या उठाएं अब तो भीचारे सारे पकीर है दस रूपर मांग लेते हैं तब ऐसे लगता है कि किटनी मांग ली अगले वाले ने कि यार आप तो दिक्कती हो गई है वर्णा भाई लगे हो तो गलाई क्या हो बेटे बेटे सौचने साजने कि समता हैं बन भाई क्या सोचें को लगता है नोगरी लगेंगे कि नहीं लगेंगे ने भी बढ़ रहा हो तो गलागाला कई इतने बदमास है सारे पूरा फारंबर के पड़ते निकलाने के बाद ऐसे जाते हैं तब ऐसे फील करते हुए जात निकलाने साजने करेंगे में वीड़ादा रहा हुए तो शीच Άसे हिमे वेटे उसके लगी रहें लेंगें और वह तो तेरे पे डिपेंड है, तू बारा तेरा सो एगा, पचास सो एगा, वो तो तू देख ले मैं किताक सो एगा, ठीक गया, कितना उत्तर लगा दिए, दोड़ा लगा दिए, ओ अधम दे, ऐसे आ गया, अब यह कर सकते हैं, यह किसी कार्य को 120 दिन में करता है, ताइम और एफिसेंसी जज़ करना आता है, भी या दोनों, दोनों चीएं तो दोनों का लिख लो नहीं चीएं, तो मतली को उसको, एचो इस दिन में करता है, लेकिन यह यह लाइन देखो, इसको दस सेकेंड से भी कम में समाप्त करवा देगी, एसे, एसे मतलब एसाला 100 है, तो वो 60 ज्यादा है, 180 है, 160, अब मैंने कहा कि इसको काटो, काटो सारे हो, 10 सर, 16 को भी काटो, यह तो 5, यह 5 और यह 8, और दोनों का चीएं तो 13, अब कोई भी आपको यह कहें, कि 24 गुणा 5 होगा, आप देखो, 24 गुणा 5 होगा, तो जो 24 गुणा 5 होगा, उसे मैं बराब करूँगा, बी गुणा 8 के, तो यह 8 इसको चोई, इसको तीन बार कार देगा, तो पांस तीया कितना आ जाता, 15, यहाँ गणना के लिए ज्यादा सोचने की जरुत नहीं है, गणना तो बहुत चोट इसी टास्क है, इसमें, बी के लिए आवशिक दिनों के संख्या बताए बताती है कि नहीं? नहीं बता? बताती है. मतलब कि एक दिन में उसने किन लखनों से काम करा उसको समता कहते हैं चलिए दो इता काम तो समझ गया हूंगे 10-11 कोशन तो बिल्कुल इजी थे ऐसे आगया कहीं पे मेरे पास में अब यह भी मेरे साफ से वही बात है इसमें थोड़ी से आपको वह दिख रही होगी पी का काम तो इस लाइन को समता में काम ले लूँगा मैं और यह टाइमिंग में काम आ जाए कि तो आप कहेंगे सर एक एथार बी था और दोनों का काम दोनों का तो चीह नहीं तो दो वाड़ा 80 कम पढ़ो सही 120 कौन पढ़ रहा है आप कोई कह रहा हूं तो मैं कि ज्यादा पढ़ दिया उसको कम पढ़ना 80 और 4 लखनों से पढ़ ले ना लखनों से इसको मांस्टरों के साथ साथ तुम भी बलखने हो गए हो अब मुझे बताओ 10 चोग ये लिखने की बात है क्या और की बनाता हो उसको तो 10 चोग 40 तो यहां 5 5 के पाड़े में 8 पंजे 40 नहीं आ था बस लगा दे 8 और क्या करवाएगा उससे यहां भी 40 लादो की नहीं 40 लादो की नहीं 40 बता नो लखन ले लो कयों को नहीं आ रहा 9 के पाड़े में 40 अभी बता है थोड़ देर पहले यहां पूछ रहे था तो 40 बता नो आता 4 से थोड़ा सा ज्यादा 4 से ही 4 बता नो अब तक ही यह समझ गए होंगे कि एक का समय गुणा एकी सम्था पराबर होता है वीका समय गुणा वी की शम्था सारू मेंял कर सकते हैं कि नहीं ऐसे एक ही काम को अलग-अलग कारी कर कर रहे हूं मिलकर कर रहे हो तो यह concept सपे लागू होगा चाहे लखन उनमें सेम हो और चाहे से लखन का मतलब सम्तार है अब तो समझते हो लखन की सको कहते है तो कैसे उदास बैटी है तड़ाय उड़ाय हो गए किसे बुल जुऑ झेह भर्गेत की से कर ऊठो भर बहुत दुखले लिए इंगगो सब कांच साब पर हो यह जाए पर फेर में से में किसे के विट दुख़ो किभी किटे लू किसी के लिए गरवबॉडों के दे लो चिसिके दे लो दिवार के नहीं दीवार बार कालने लगाते लगात् है उसके थे देड़ के व क्या है कर लो ना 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 अतरा कर लाडिकोन थे कि पीज लेका तारास केलो लाहां अता तकड़ा कि लाडी मन मैंने जो थे गणा वे रोडी सिह शुवला लाली थां और अडिया ओ बिक बोस में रहे यह जघाँच तरी जो अत्ता तकड़ा कॉन बनो थां थे अत्राइब बढ़ना है तो कम हो तो कम ही पढ़ना ज्यादा हो तो ज्यादा पढ़ना कहीं 120-10 कुछ भी आ जाए ही तुम्हेरे चालो बैए ऐसे आगया अभी से आप मैंजे समझा देंगे अब इस लाइन को समझा चुका हूँ मैं ये पी के समय में 4 बटा 5 दिन लेता है पी के समय के 4 बटा 5 दिन लेता है ये तो उन्होंने पूरे कारिया को दोनों ने साथ किया तो देखो a, b और दोनों का मैं समय जज़ करूँगा समयज़ करूँगा तो यह 20 बटा 3 तो दोनों का है यहां वड़ा 20 बटा 3 दोनों का है कि नहीं है तो यहां एक सम ता लगाने के लिए उसने यह लाइन दी है यह कि ओस समय में क्या करता है बी के समय में यानि बी का समय में 5 मानता हूँ तो इसका सम ए, कितना मानु में? 4 सम ए, तो फिर इसका 5 आएगा, और इसका क्या आएगा? 4 और 2 9 का कितना आएगा? 9. तो अब 9 का यहाँ जो मल्डिक, यह समझ गए, कैसे लगा दिया मैंने? अब आप मुझे बताओ, 20 बटा 9 को में गुणा करता, 20 बटा 3 को 9 से गुणा करत तो 20 पटा 3 को 9 से गूना सबको करना आता होगा, 20 पटा 3 कूणा 9 तो ये तीन बार, 50 बनता कि नी? तो ये कितना भनता, 1560 और ये कितना भनता, 4260 भनता, 1250 बनता कि नी? अर्थ दिए गया कि निक । कैसे निकारा मेंने, ज़िए आपको कोई दूसरे अडमदनम आते, तो ये सारे दिन में आता यह अनुपात मैंने इससे लगा लिया यहां किसका मामला है समय का कि B के समय का 4 बटा 5 समय लेता है तो समता भी उसकी 4 बटा 5 ही रही होगी तो B का समय 5 है और B की समता उसकी 4 है एक जणे की क्या है 5 है तो फिर समय का उल्टा होगा पहले तो समय था उसको समता भी बटा लिया अब लेकिन देखो लास्ट में उसने देखो एक बात और कर दी गड़ बट समय हो मैंने इपूचा उसने उसने ऐसे पूच दिया कि मुझे B की क्या बताओ अब B की दक्सता क्या है 4 है B की दक्सता क्या है 4 लेकिन मैंने कहा था दक्सता किसे कहते हैं एक दिन के काम को दक्सता कहते है दक्सता किसे कहते हैं एक दिन के काम को तो बताओ यह पूरा काम कितने में करता है 15 दिन में तो एक दिन में B की दक्सता होगी एक दिन में करेगा पंदरा में से कितना एक और एक की दख्सता पूछे तो बारा में से कितना करेगा एक एक एरवे की दख्सता का पता चिल गया कैसे लगाते हैं दख्सता किसे कहते हैं दख्सता पूछे तो एक दिन का काम एक दिन का काम निकार ना बताया हुआ है, कोई काम आदमी बारा दिन में करता है, तो एक दिन में एक बारा करता होगा, तेरा दिन में करता होगा, तो बी की दक्सता का क्या चीए मुझे, परतीसत में बदलने के लिए इसे किस से और गुणा करो, तो बी वाले को सो से गुण कहीं पे माल लो कि सम्ताउंता के अनुपात नहीं लगाने आए तो अटक जाए था तो इसी देख गया क्या किया फिर से देख ले एक बार कुछ लोगों को पता नहीं चला हो एक A था एक B था एक दोनों दोनों कित्ते दिन में कर देते हैं साथ मिलकर तो यहां तो मैं 20 बटा क्या लिख देता 3 समय के सामने मैं इनकी efficiency चीए अब ये line भी समय का मामला दे रहा है दोनों में सम्मंदे रख लिए कि कौन कितना तेज काम करता है वो कहता है B के समय के चार बटा पांस दिन को लेता है ये लेता है तो B के समय के तो B को तो कितना माल लो B का समय 5 माल लो अनुपात में तो इसका चाल लेकिन मुझे समय का अनुपात समता का तो मुझे पता है इसको गुणा करेंगे तो बराबर आना चीए तो यहां के गुणनफल और यहां के गुणनफल की एक्वलो ना अब उसने धक्सता पूछी धक्सता होती है एक दिन का काम धक्सता किसको कहते हैं एक दिन के काम को यह दिमानलों को यह आदमी 15 दिन में पूरा काम करता है तो एक दिन में करता होगा 15 में से एक बटा 15 तो 100 के हिसाब से करवाओ तो 100 से गुना कर दो से परतीसत में कनवर्ट ह जाएगा अब आप कहते है सर्म हम 5 से काटते 3 बार 5 से काट बीस बार बीस बटा 3 सेंट उत्तराता जै सही 2 बटा 3 परसंटेज मेरा आंसर रहा होता कौन सा भी देख गए एक की दक्सता पूचता एक के बारे में पूचता तो एक बटा बारा एक बटा बारा काड़ता तो पचीस बटा तीन एक के लिए आ जाता आठ सही एक बटा तीन परसंट चल गया चलो तो दो तीन बात सीख गए आपसे को यह पूचे बाई समयकारे मजदुरी में क्या क्या पढ़ चुके आप तो तीन बात करी मैंने सबसे पहले तो बात करी कि एक आदमी बीस दिन में पूरा काम कर दे तो एक दिन में एक बटा बीस अब देखो वो बात पता नहीं हो तो परसन में अटकेंगे वरना फिर दो दिन में दो बटा बीस तो दो बारा में एक छे में 742 में ऐसे सीखा आदा काम आदे दिनों में होता है पूरा काम 50 दिन में हो तो आदा काम 25 दिन में होता है ऐसी छोड़ छोटी बातों को आपने सीखा उसके बाद तीसरी बात क्या सीखी आपने तीसरी बात सबसे important सी की कि समय को समता में इसा क्या होती है पराबर समय को समता से गुना करते है दूसरे आदमी के समय को समता से गुना करते है दोनों के समय को समता से गुना करते है तो वो तीन पार्टेशन आपस में क्या होंगे तीनों हो सकते हैं A और B हो सकता है B और C हो सकता है A और C हो सकता है बहुत सारे हो सकते हैं अब इसमें A B C का टाइम और Efficiency को मैं देखता हूँ परसन से तो तीनों के ते दिन में करते हैं भई छे में तीनों के समय के सामने छे लिख दें एक कार्य सम्ता बेक बी की दुगनी है ये इसकी दुगनी है पहले मैं इसे तीर से ही लगा रहा हूँ कि अभी जज़ कर रहा हूँ कि दुगनी है दुगनी का मतलब इसको एक मानूँगा तो इसको क्या मानूँगा दो और C की तीन गुणी है, C से तीन गुणी है, यह ट्रिपल है, C से ट्रिपल है, तो अब आप इसको ऐसा नम्मर मानो, जो दो से तीन से बाग चला जाएगा, इसको छे मान लो तो एक जने का डबल हो जाएगा, वो तो तीन हो जाएगा, और एक का ट्रिपल हो जाएगा, यह सम तो यहां कितना होगा अब तो परसन जादा से जादा से जादा तीन से किंड का बच गया तीनों का निकार तो यहां भी क्या होगा चांसर तो आप मुझे बताईए प्रक्टेस में करें पूरा समझेंगे इसमें क्या उसकता है क्या क्या है बस तो आप क्या बता देता मैं जी के लिए बता देता है सी के लिए तो कितना हो जाता 33 का तो दो था अम आप परिक्सम है यहां सी की जगा जाता अपी तो भी परसना असा नहीं था वह कहता अ और बी किन लखनों में तो यह और भी के लखन लिया ओ चैर तीन कितना हो जाता No तो अब 9 से 66 बनाना था मुझे तो 90 से 66 नहीं बनाता तो 366 नहीं बता नो में बताया क्या भी 669 अब्लाइए की तो सफ सम्तिंग यह कोई भी पूचे एस सी पूचेले सी पूचेले तो चरद लौट के साब से देख लो आप परसन के अनुसार उत पर बताने का साहसर रहें अधिक्या किसमेवाडी सो रही है ऐसे नींद मीन अधिए था इसे में बैठ जाया है और वह आपको लगता ही है आने वाड़ी है तो उस समय इतने इसे स्वाइल की नहीं मुमेंट नहीं कर रहे मुझे पिर आप में कोई मुमेंट नहीं दिखाए देता है यहाद में तब लगता है यह तो गया है ऐख लाज से तो बाहर गया नहीं नहीं बालने वाला नहीं है अब तो मैं सबको बाले हो वह वहीं पहले है लग गया है अगर भी आती हो कि तो फिर अड़ा स्वेश्यों देख के नहीं आए पाड़ा वो इसको तो कि देखो देखेंगे क्या कहे रहा है एक तो है पपितछा पपितरा को तो पीमान लेता हूँ एक क्या है रहीम और एक क्या है कादर कादर को बीच में लगा लो गाई काधर इसकी पढोस में लिखा हो है रहीं और यहां आजाएंगे तीन रहीं कि एसाथ इनञे तो तीन जबाएं तो दोधिन में भीर फिनिस करतेंगे तो यह इती का मिल गया मुझे efficiency और मिल जाए तो बोलो 2 second का हो जाए कि नहीं है आप देखो यहां क्या करा है यहां ध्यान देना पबितरा कादर से दुगणा कादर से तो क्या जबल और रहीम से क्या दिगणा क्या लेती है समय सम्ता नहीं पिछले परसन में तो सम्ता थी क्या ले रही है समय यही ध्यान देने की बाते होती है पर एक से वाला गलती है सही तो करवाता है तीचर आपको सम्ता पड़ा के बेशता है वहां समय पूसता है अब पिछले परसन में तो सम्ता थी डबल ट्रिपल अब आप मुझे बताइए इसको तो मैं 6 मानता इसको 3 और इसको 2 लेकिन यह समय है यह समय है इसको क्या बदलो सम्ता सम्ता है बताएं इन 3 ओं को बराबर कर लो तो 3, 6, 2, 6 कही बराबर हो जाएंगे तो 6, 1, 6 इनको गुणा करने से बराबराना चीए तो यह तो 6, 1, 6 यह 2, 3 और यह 3 अब समझ गया हूँगे एक, दो, तीन कहां से लाया यह लाना था यह आदमी तो इसको तुरंच से कर दिया अब यह गणी ताने वालों को भी कठी लगता है यह परसंद है चोटा अब इन तीनों को मैं जोड़ता तो कितना आ जाता अब इस से आसान परसंद नहीं हो सकता अब मैं ही बताऊं कि इसको 6, 2, 12 यह चाकि मैं ही फेरता रहूं कि रहो जाना तुमारे लिए अब यह मैं बताऊं कि यह 4, 12, 12, 12 कातार का पूँछ रहा है कातार का का lack चैंद नहीं लिगा इसमे क्या फरक था क्या आणुपात ती रहा है क्या और पाथ को कि में कर दें सम्ता में क्या रिलेशन होता है उनको गुणा करने से बढब आएएंगे तो कोई हैसा अखड़ा सोच लो अपने मन से के साले बराबर हो जाएं अगया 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 यह अगया आए तो समझ में आये कि नहीं आये नोगरी लगो कि नहीं लगो वह तो अलग मस्ला है लेकिन तुम जिंदा उठे वो तो मुस्क्राया तो करो है किसको देखेगा मेरे को देख ले और क्या करेगा किसको देखने में हैं तु माल अप्षान होते हैं लोग आप के हसने से आप यह सोचते हो आप गर भी खुशी खुशी जवाव उठानी वाले परिशान हो जाएंगे मोले वाले पूरे तुम हसते वह जाओगे सणों के टेंशन हो जाएगी या तुम रस्ते में निकड़ो आज यहां से नीचे उत्रों को चिंग से और जो भी मिले उसकी तरफ हसो टेंशन में पूरी गड़ी मोला टेंशन में बाइसाब तुम बार गालते जाते हो तब कोई टेंशन में नहीं आता उल्टे यह चैक करके देख लेना त्रह से गवे इसकी सासूस लडाई हो गई तो वह कितने भी लडाई कर रही है हस्ते ऑब आइसाब जमीन पे खड़ी लडाई कर रही थी अब उचल उचल के गरेगी अस्ते बस मूँसे और कुछ निकालने की जरूत नहीं है टेंशन डबल पैद अस्ते मूँसे अतियार निकालने की जरूती नहीं है मुस्कुरा दे बस उसकी तरह नबल तुम्हें सोच रहे हो कि भाई हर किसी की तरह पंस दोगे तुम नए मेरी तरह पंसरें के लिए अलाउ कर रखा है मैंने ऐसे तो टेंशन में आ जाएंगे लोग और किसी की तरह प दिक्त में रहेगा किसी के अंदर भी चला गया तो उसके दस्त करेगा कि बाहर निकाल वह तो चोड़ी थे मेरे दौर तु अंदर ले गया बाई साथ दूनिया दूसरी में पहुंचाती लिए दिक्कत हो सकती है और तो तो हस्तना है भी तूम बैसाब जहां अलाउ हो वहा कि आनके मार आया थोरी छेटियो जा दांस भाले कि हम सी काई शेकर रुक्री को ना आखा बंदा दिंगा अडीने रडीने इसार है रोते हो तुम तो प्यार से पुछेंगे करवाड़ी एंसन मेरते तु बेठा के रहे से वह सकता है अनार ही लादे तो लटवाएंगे वह एकलाके पढ़ी असा जाफता करेंगे पहले तेरे को नार खलाऊ पहले अचने से दुखी क्यों होता है वो तो उनसे ही पूछा यार मुझे तु मैं तो नहीं होता तो मेरे से क्यों करने हुए सवाला आप his you just eat your मैं तो कम गश्य बाणियों हमसरै उसे कोई दुखी नहीं आपने को-ऊ-दाइरेट कह रहा है कि मैं तेरे कुछी मिधना चाहता हुं कि कुछ भी प्यार महोपत दुस्मंध दोस्ति разбi कि कह रहा है जो भी वह जढ़ा था सभा मज़ता आँ में और वाकि दो सौमने कोई हस्रा है फिर पीछे से वैसे ये है तुमारे अंदर भी है अभी आपका दोस्पास में बेटा है से फिर थोड़ देर बाद जाने के बाद के ये ऐसे फिर वोई सेदा तेरे अंदर है मज़ा तो सीधा कहके बादा ओन रिकॉर्ड वैसे हमें कुछ कहना हो जाप सीधा कहते हैं बहुत सारे लोग हमसे नाराज होंगे जिन्दगी में लेकिन लास्ट में वही बचेंगे जो साथ रहना चाहते हैं वाकी सब जा लेंगे इनको सत्य पसंद नह और चंदन एक काम को एक साथ पूरा करने में कितना दिन लेते हैं एक ही दिन लेते हैं तो अब आप से मैं यह कहूं कि अमीत को तो यह माल लेता हूं भावना को भी माल लेता हूं चंदन को सी माल लेता हूं और तीनों तो अमित का time efficiency भावना का चन्दन का मैं तैक करूं उससे पहले एक दिन कहां लिखूं तीनों के नीचे तो लिखूं एक दिन अरा तीनों के नीचे एक दिन लिख दूंगा कि नहीं समता देखो समता का सुनना अमित भावना से पांच गुणा अधिक कुसल है ये कुसल है अमित भावना से पांच गुणा तो ये एक होगा तो ये पांच हो जाएगा समता ये डिरेक्ट समय नहीं है समता है लेकिन आगे देखना यहां एक बात और देखना ये वाड़ी ये च इंनों के आधे दिन लेकिसे चंदन भाव नोसे चंदन भाव ना से आधे दिन लेक। तो यह कितना गुरा करते होाँ कहें कर दिया अब यसमता सोस भू नी घंड को नई सो चाहे तो इसको तो क्या महले एक इसको क्या माले पांच और इसको क्या दो समझ गया इसके तो आदी दिन लेगा वो और यह पांच गुणाएपी सेंट होई गया वैसे अब मुझे बताव क्रिए भी नूमल जाएंगे तो कितने आप देख आठ एकम अब आग पांच के पाड़े में आठ नहीं आता है तो आठ बटा पांच कर दें तो आठ बटा पांच से पांच को गुणा करने से पांच से पांच कर जाएगा अब देखो परसन क्या चीए अमित और चंदन अकेले सम आप करने में अमित आठ बटे 5 में, चंदन कितने में? 4 में, अकेले समाप्त करने में लिये गए दिनों का अंतर, अंतर मतलब, चंदन ज्यादा ले रहा है तो ज्यादा में से कम गटा दो, 4 में से क्या गटा दो 8 बटा 5 गटा दो, तो ये 5 ओग 20 अब ये देख लो, जिसकी सम है और समता पे पकड़ है वो ऐसे परसनों की डाइरेक्टी कर देगा उनको कर देगा की नहीं, बगएर सुत्तर ही कर देगा, बगएर ट्रिक के ही कर देगा और कम से कम उर्जामे कर देगा अचाला दा साथ लिखने में कैसे भी लिख सकता है, भासा तो आप खुद से देखेंगे फिर A, B, and C, and 3, ऐसे कुछ हो सकते हैं, जो जो मसला हो, वो आप लगाए A, B की तुलना में 40% अधिक है, A, और B मिलकर, और A, और B, B हैं वाई तीनों के साथ, A, B भी तो एक जगे हैं, B, C, B एक जगे पूछ सकता है, और A, C, भी एक जगे हो सकते हैं, तीनों भी, इतने सारे लोग हो सकते हैं कि नहीं हैं, मैंने तुक्ड़े सारे लिख दे हैं, उसमें A, B मिलकर कित्ते में करते हैं, A, B के नीचे 12 लिख दो, वाई, टाइम के सीद में 12 लिख दो, Efficiency मैं जगेंज करूँगा ही देखो, A, B की तुलना में 40% अधिक कारिया को सले, A, B की तुलना में 40% अधिक है, तो यह सो रहेगा, तो यह 140 रहेगा और सुनो, C, B की तुलना में 20 कम है, C, B की तुलना में 20% कम है, तो इसको मैं-70, तुलना, यह कारिया को सले दे, समय नहीं है, यह समता है यह 100 है तो यह 100 है और यह 100 है तो 140 मान लो उदर से आता तो एक जने को 100 मानते फिर यह कुछ आता फिर उसका 40% निकार के ज्यादा करते 100 आ जाए तब तो डिरेक्टी कर लेते हैं लेकिन वो कहीं ऐसे होता तो फिर कम ज्यादा वैसे परसेंटेज के इसाफ से करते आप अब हैं इसको मैं करता कर लो वेको ढोसे कर लो यह 7 आता यह 5 आता यह चारा था चार और पांच 9 और 7 कितना हो जाता हु यहा le बारा गुणा बारा के बराबर आएंगे सारे जुगाड सारे जुगाड बारा गुणा बारा के बराबर आएंगे आप तो समझ गया हूंगे आगे क्या ही नहीं करना है आप बीसी का पता करना है आप देखो बीसी को मैं डारेट कर सकता हूं बी और सी की एफिसेंटी पांच तो पीजी की तेके नो को देखो मैं यहां काट तो तीन से चार बार तीन से चार बार चार्टो क्या जाता सोड़ा निम में आ जाता एक सो चमाडी स काट दिया है मैंने गुणा नहीं करा है अभी मैंने थोड़ी देर पहले बताया था कि आपको गुणा नहीं करना होता है जैसे बारा गुणा बारा के बराबर मैं नो गुणा बीसी करता की नहीं नो इनको काट तो नो में तीन गुणा तीन होता है तो एक तीन इसको चार बा जाता तक पांच के बाड़में 24नी में आता एक सोंट और फॉट कर दो 15 ऐसे एक सो मारीज पंधर करती ऐसे on और some definition in the space or 172 थो साफ जो इ civ कार सकते हैं फिर तो उसकते हैं फिलांग आप क्या है कई तो फैन का बाल लगा कई काहीं खा रिया ची कई बैट याची कई खुल लिया क्या सुभी सो रिया ची है हम तो पक्षारा भी तो कुण छे एं पंची और रखें हैं यहां डालके उपर पंची आँख खोल के इस ओले तें नहीं वह तो पंची पनने हुए है तो अगली लेंड वाले आंख बसह से खुल ले रखते हैं टिंप टिमारते नहीं है सो लेते हैं फिर बाद में फिर उट्या देखो वाई क्या कह रहा है देखो इस से आसान परसंट नहीं जाने अधिश्या में एक अनमी का है एक बानी है दो एंवहस्िस में तो और दो नो memory बात को एक समय होता है एक efficiency सम्ता होती है यह मामला काई का है मुझे बताओ सममय का है तो आप यह कहेंगे सर हमें तो सम्ता का मामला ची एकर ती स्य आज नहीं देख सकते तो बताओ अनामिका उस काम को 22 से 40 दिन किसमें करती है कम समय में करती है तो कम समय में देखो अभी जैसे यहां एक थार यहां कितना था तीन अनामिका तो कम में कर रही थी कि नहीं रएर 12 बराबर 40 हो रहा था कि नहीं तो एक नहीन बराबर कितना एगा 20 तो यह कितने में कर रही होगी उसको इस दिख गया होगा यह धीक मिन बात्में बात दिया दो बराबर कम था सहा लो और समय के साथ से कम में बातो pirates On यहां साथ आता की नहीं और दोनुन मिलते तो 15 छोग तो आप तो एक सेकंड का मस्ला हो गया लिख्क कैसे वी दे उसे को कि याती वे एक साथ काम कर रहे होते तो 15 के भाव से काम कर रहे होते क्या बता दे से उसे सी बता दे डी है इनको कर जाके प्रक्टिस में भी करना है आज पल भी देखे होंगे थोड़े से करके आपने तोफिक पटे हैं उससे पहले भी थोड़ा आगे तक देख के आया अगर थोड़ा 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 पन्ने में कहीं भी ऐसे मतरब और कुछ जाके 15-20 मिट का काम होता ह है मैंने इतनी देर पोपाया या थारा भी इस परसन वो 15-20 मिट का काम है लिखे भी नहीं देख लेंस में सहर इस में सहर यह वाथा रहता ही है कि कई सारी आज तो जाके देखो कि तब मेरी कई सारी बात याद रहती है कि इस रिलेटेट भाई पहले उसने से बोला वैसे ब एटी हो मेरी तो रहते हommी उनकि रहे नहीं रहे मेरी तो रहते हommे और वो रहेंगी भी आगे भी कि अवागा दे A, B से 3 गुणा तेज है, 3 गुणा मतलब efficient तिगुणा है, वो E के सामने लिख दूँगा, दक्सता का अनुपात है, तो कौन-कौन है इसमें, A है, B है, दोनों, बस 3 गुणे हैं, A, B से तो इन गुणा तेज है, तो time और efficiency, A तिगुणा है, B से, तो इसको 3, इसको 1 और इसको कितना कर दें, 4, अब देखो 32 दिन कम लेता है, कौन कम लेता है, B से, A कम लेता है 32, तो देखो सम है कान उपाद, तो 1 और 3 रहा होगा, अरि ये 3 एक होता है, तो ये 3 होता है, तुना करने से पराबर, उसको बूल जाई है, भी थोड़ देर पहले, यहा, तो इन में कितना क यह कर देंगे बार तो थोड़े लखनों के परसनों को भी आप कम टाइम में कर पाएंगे फिर अदरवाई जैसे परसनों को पूरा समयकार या मजदूरी आप कहीं से भी कोचिंगर करके आये हों उसको निकालने के लिए आपको बहुत हाँ अथ पंजे मानने पड़ते होंगे या फिर उनको निकाला ही नहीं होगा मैंने तो शुरुआत में यही पढ़ा है चब़ो में चालों तोफिके शुरू में पढ़ा हैं इसको अगे यह कैसे ला रहा है और ये कैसे ला रहा है वो दिक्क्या होगा चलो तब दूत jaud ayab से 4 गौना तेज़ काम करता है 4 गौना एक चारी उता है वह अनुपात में पी की तुल्ला में 60 दिन कम लेता है, तो 4 में 1 और 4 अनुपात हो गया, समता में, और समय में 4 एक का हो गया, तो इन दोनों में गयब कितने का हो गया, 3 का 3 बराबर 60 हो गया, इसे मन में सोच लो, 3 बराबर, 1 बराबर 20, तो 1 20 में करता है, 1 80 में करता है, 1 80 में करता है, तो मैं तो यह सी में नहीं दिखा कैसे करा मैंने 20 रसी दोनों मिल जाएं तो पांच और दोनों मिल जाएं तो कितने में मेरे साथ से बहुत च्छोटी बात थी है 16 पंजेश से किया जा था अभी रास्तान पुलिस मेरे से विया थे ऐसे परसंट च्छोटी बात थी हो देखो देखो देखें क्या होता इसको बताएं आप एक A है एक B है एक दोनों है मिल कर काम को 16 दिन में करते हैं दोनों तो 16 दिन में करते हैं सम है और सम ताजिस ने लगा ली उसका काम हो गया भई एक बटा 6 समय में B से आदा काम कर देता है यानि B का आदा काम और इसका एक बटा 16 का काम परापर है क्या मानों आप मुझे बताने एक का 26 समय में 26 का काम ही करता होगा और B का आदा ये बडापर है तो मुझे बताओ एक को तो 6 बटा दो बटा दो बटा दो बटा दो बरापर हो जाएगा कि नहीं देखे देखो नहीं दीगी इस लाइन को पढ़ना था था हो तुमार दिया इस के चिन पढ़ना ये लाइन है अनुपात को पढ़ेंगे तो आप और वेतर आएंगी आसी लाइन है अब अब आओ इसको मैं काड़ता तो यहां क्या आ था तीन और यहां क्या आथा एक Bravo ऋiking के आते सार मेरे साब से बहुत चोटा सा मसला थी अब एक चोट इसला इन पर नहीं आती तो यह तो सोल करना तो समझी गए 16-64 कैसे बनाया और वो कुना कैसे करा वो तो साब को पता है सारे परसनों मैं एक ही बात कर रहा हूं पूरी समयकार्य मस्दूरी भी एक सी कंसेप्स से पड़ आई दिवाई आएम डवलू टी आप चाहर टेन वैसे यह भी एक सी बात है इसको आप थोड़े से लखन से देखना जानते हैं अब नहीं भी आया तो देख लेना भाई वैसे वरी कोटिंग को देख लेना जिससे बता से क्या हो गया इसमों नहीं आये तो बता देंगा इसको तो अभी तो यह चल रहा है पहले कहा है तो पहले कहिसा आप से पोच्छ अभी तो पीच में रिकोडिंग वाले चल रहे हैं तो उनके डिस्ट्रप होगा वैड फॉन में भी तो कही मातों फोड़ रहा हूं ला बड़ी अब उसको उदर वाले भी तो देखेंगे कही तो दोसरी प्या खोशाना कोई कन पी और क्यू मिलकर किसी काम को चोदा दिन में कर देते हैं सुनना एक P है एक Q है एक R है एक PQ है एक QR है एक PR है पस और एक तीन नो इतने हो सकते हैं कि ने P और Q मिलते हैं तो यहां 14 दिन में होता है यह यह दोनों मिलते हैं तो 21 दिन में सुनना P है वो R की तुलना में दुगना अच्छा कारिय करता है तो कि आरकी समथा कमानों यह k Using स्ऽ कर रहा थो यह दो असक्षा कि नहीं इसे तो ठिक में तो चाणी क्यों जड़ुति गया थी इसका उसके गुणनफल और गात कुंग होगा मैं यह 명ित बेह यह लिए इसपर होते हैं या ऐसे पता नहीं चले दोनों को काटें तो यहां तो साथ दूआ चोड़ार साथ यहरा कीजिछ इधर तो आएगा तीन में उथा नहीं समझे झी है अभा अब आप कहेंगे सर अब तो क्या ही करना है अब मुझे कुछ भी करने की जरूत नहीं है 1442 तो यह 1442 एक 6042 एक 6042 पूरी दुनिया आ सकती है अब तो आ सकती है कि नी क्या उत्तर बताते है उसे 52 अब यह था तो आसानी प्रसंद तेकिन यह उसी को आता जिसको समयर समता का ग्यान था वाकि और एड़ेस्मेंट आते थे तो तुम्हारी जान मांगता हूँ पदाओ क्या करता है एक तो दुना का काम बी के तीन दिनों के काम के बराबर है एक का दो दिनों का काम बी के तीन दिनों के बराबर होता हो तो यह सब तीन लखनों का है यह दो का है यह सब जानते हूंगे मेरे सबसे यह नुपात लगाने में सिकाएं बिछले वाले कि अब भी है इसके एफिसेंसी इसका टाइम यह तिन एफिसेंट यह दो है यह दो है वह पांच हो गए एक इसी काम को आठ में आठ या चो बीस आठ या चो बीस तो बार दुआ 24 और 24 बटा 5 टीन कोई साभी निकालिया मैंने तरहिका बता दिया आपको कि परसंद कैसे करते दन्यवाद दो तीन परसन और बताऊंगा यहां दो यह दो परसन और बताऊंगा तो बात और करते हैं फिर दन्यवाद करते हैं यह पहले तो पढ़ो इसको ABC सभी मिलकर एक काम को 20 दिन में करते हैं एक A है एक B है एक C है A और C है एक जगे हो सकता है A और B एक जगे हो हो सकता है C और एक जगे हो हो सकता है ABC तीनों भी एक जगे हो इतने सारे मसले हो सकते हैं इसमें पर एक से वाला क्या कह रहा था उसे समझें तीनों मिल जाते हैं तो समय कितना लगता है यह तो सभी का काम आ गया 20 दिन यदि मुझे सम्ता और मिल जाए इनकी तो मैं एक एक सेकंड में निकार दूसारों को सम्ता मिलनी बहुत एहम है अब क्या कह रहा है वो B उस काम को करने में A वैसी के दुआरा मिलकर उस काम को करने में लिए गए समय का क्या लेता है चार गुणा इस बात को समझना कि B है ना वो B वो A और C दोनों मिलकर जितना समय लेते हैं उससे कितना गुणा लेता है तो इसको 4 मानू तो इसको क्या मानूगा एक समय का मामला है ये लेकिन समता इसकी उल्टी होगी सम्ता तो जो चोगना से मैं लेता है वो इसकी सम्ता तो कमेर इन दोनों की सम्ता क्या है? ज्यादा ये दिग गई मैंने कैसे माना एक और चार? मैं इसकी सम्ता को क्या मान सकता हूँ? एक और AC की समता को क्या मान सकता हूँ जब है आप एसा नहीं मानना था लेकिन क्यों वो समझे उसने आगे और कुछ काह है आगे काह है कि C है ना C C है वो A और B दुवारा किये गए कारिये में लिए गए से तिकना लेता है तो ये तिकणा लेता है। ये तो सम एह है तिकणा तो तो समता क्या हो जाएगी? इसकी एक और इसकी क्या? 3, अब साड़ा मेरे पास एक दिक्कत हो गई कि मैं मान लो C की समता को एक मानता हूँ तो A, B की को कितना मानना पड़ेगा? 3, अभि यान 4 जाएगा अभी थोड़ी देर पहले वहां क्या रहा था पांच आ रहा था इसका मतलब क्या हुआ ABC की समता को या तो पांच माननू या क्या माननू अभी तो इनके लखनों के अनुसार तो ABC पांच बनना चीए और इनके लखनों के अनुसार 4 बनना चीए लेकिन मनना तो 4 मान सकता ना 5 मान सकता तो आपको क्या करना है इन दोनों का एक भी निकाड़ना है कि ना तो 4 मानूँगा ना 5 मानूँगा 4 कार 5 का बाग जाने वाले मानूँगा तो इसको मैं क्या मानूँगा 20 ही मान लूँगा, समझ गए 20 कैसे मनना मैं इसको अब इसको 20 माननूँगा तो 4 बराबर 20 हो तो 1 बराबर 5 तो इसको मैं 15 माननूँगा और इसको क्या माननूँगा 5 समझ गए 15, 15, 15 कैसे बनाया मैंने total को 20 मान लिया तो इसका total था 4, 4 बराबर 20 होगा तो एक ब्राबर पांच होगा, तो ये पांच हो जाएगा, ये पंद्रा होगा, ये अपन अनुपातों में और बैतर तरीके से सीखेंगे इसको, ये पांच ब्राबर, पांच ब्राबर बीस हो तो एक ब्राबर चार, तो ये तो तो चार हो जाएगा यह कितना हो जाएगा शोडा यानि A C को तो सोडा माननो A C के नीचे तो सोडा लिखो A B के नीचे कितना लिखो 15 लिखो फिर C के नीचे कितना लिखो 5 लिखो और B के नीचे क्या लिखो 4 वो लो अब लखनों में सेम हो गए कि नहीं है अब बाकी के लखन आराम से निकाल सकते हो, आप ये कहोंगे, सर C के लखन 5 है C के लखन 5 है, तो सोडा में से एक जणा तो 5 ही है, तो ये कितना हो जाएगा 11, फिर C है कितना हो जाएगा, 5 और ये, ये कितना हो जाएगा यह 20 लिखो यह क्या है बी और सी कितना हो जाएगा नो सब क्या गई समता देखो इतनी चीए नहीं थी अपने को तो कौन चीए अरे बी अकेला चीए था ये तो मैंने निकालना सिखाया है बाकी आपको तो कौन चीए था के वलिए चार वाड़ा अब आप मुझे बताओ 20 यह चार गुणा कितने के तो सो लगा तो सो चौक यार तो तैकी नीवीश मुझे तो यही चीए था बस मैं एक ही निकाल था भी आई आ गया था इतने करता नहीं मैं तो मैंने प्रक्टिस के लिए सारे बताएं तो इसका उत्तर क्या आ जा था अब इसमें अनुपाद तो आए थे लेकिन अनुपाद दो तरह के आये थे दो तरह के अनुपादों को सिमिलर बनाना था क्यों वहां भी ए प्लस भी प्लस सी था उपरवाले में भी प्लस भी प्लस सी था एक चोट इसी बात और देखें इसमें अब यह ज़्यादा टफ नहीं है बस यह से लिखा थोड़ा सा अलग अंदाज में गया है एक तो A है एक क्या है B एक C एक AP हो सकता है एक BC हो सकता है एक CA हो सकता है एक ABC तिन हो सकते हैं अकोडिंग टू परसंट टाइम और एफिसेंसी को छाटना है A B C किसी A और C किसी काम को C दुआरा लिए गए समय से आदे में लेते हैं तो C से आदे में कौन लेते हैं? A P आदे का मतलब क्या होता है? इसकी समता 1 है तो इसकी समता क्या है? 2 समता 1 हो गई तो मैं 3 की समता को क्या मान सकता हूँ? 3 3 मान सकता हूँ 3 की समता को फिर अगली लाइन में B और C B और C क्या करते हैं? B और C A दुआरा लिए गए समय का 3 आई, 3 आई मतलब 3 रिस से का तो समता क्या? इसकी समता 3 रिस की समता कितनी? टो मैं यहाँ कितना मानूगा फिर 4 इन में भी जोडूंगा तभ गार quindiển समत् DIRECTOR अ मैं ध्यां पर सब्सक्राइब और इस का यो तयुक्ली सिर historically with the Newton is the replies that I go to TV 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 पूत कर दूंगा एकौत में 30 पुट कर दूंगा और सी को क्या क्रकूंगा चार चार तीन साथ तीननों को बाद तो यह 5 यह अधिन हो पांकि भारा में से लिए उत्तर आजाता असी यहां असी लिग देदा उप्शन को इए कुछ समता के मसले थे पस्पेज में अपने समता को और किसको एड़्जास करना सीखा है समय को अमालो अब जो बाकी जैसे अपड़ पढ़ते हैं कहीं से पॉचिंग में तो टीचर आपको इसको यहां से प आरम करा था कि समयकार्य मजदूरी में सबसे पहले तो आपको क्या दहान वोना चिए तो इस्टारटिंग में हमने ऐसे पता करा किया को यह समझते हैं कि day by day यह कैसे काम करता है एक दिन जो काम करता है उसको कहते हैं उसकी दक्सता या सम था तो पहले दिन 11 किलो काम था तो पहले दिन 11 में से कितना हो जाएगा एक 11 में से एक को हम कहते हैं 1 बटा 11 किसी मी ऐसे का वहता हigor ता कि दो रच दिनों तक काम किया गया तो कितना काम उसने कर लिया हो सबसे पहले तो यही आना चीए मान लो किसी ने मुझे यूं कहा होता कि अकेला किसी काम को 26 दिन में पूरा कर सकता है अकेला 26 दिन में पूरा कर सकता है तो आप से कहें कि एक दिन में कितना करतेगा यह तो आप कहेंगे सर यह एक दिन में करतेगा कितना एक बटा चबवीस या कहेंगे चबवीस में से एक चबवीस में से एक बोलना सीखें ये ज़्यादा सही है मतलब एक बटा चबवीस तो पहले से भी जानते हैं पूरी दुनिया ही जानती है लेकिन आप ये जानें कि ये चबवीस में से एक काम कर देगा 52 में से 2 कर देगा 88 में से 3 कर देगा इसका यही मतलब होता है अलग अलग फिर मैं कहूँ कि 2 दिन में कितना कर देगा यह 2 दिन में कितना कर देगा यह 2 दिन में कर देगा 26 में से 2 अब 26 में से 2 को आगे क्या कहते हैं वेटा तेरा कहते हैं कि वो अलग मसला है आप इतना समझ रहें कि ये 26 में से दो कर देगा ये सिलसिला 25 दिन तक चलता रहे तो मैं ये कह सकता हूँ कि ये 26 में से 25 को फिनिस कर देंगे फिर 26 वे दिन ये क्या होगा 26 वे दिन 26 दिनों तक ये पूरा काम 26 में से 26 कर देंगे यानि एक पूरा काम एक तो ऐसे सोचना आना चीए मालों कोई आप से यूं कह रहा होता कि एक व्यक्ति किसी काम को 26 दिन में कर सकता है ये 17 दिन काम करके चला गया 17 दिन बाद ये चला गया ऐसा कह रहा है यह कह रहा है कि यह 17 दिन बाद चला गया यह 17 दिन के बाद चला गया तो 17 दिन में कुछ काम तो पुरा हुआ होगा और कुछ क्या रहा होगा अदूरा कोई कहें कि इसका remaining portion बताओ तो अपन क्या कहते हैं कि 26 में से 17 तो complete है incomplete हिस्सा क्या रहेगा तो मैं यह कह सकता हूँ कि 26 में से कितना हिस्सा 9 हिस्सा incomplete यह remaining part रहा होगा 6 हिस्सा मान लोगों आपसे यह कह रहा हो था कि एक व्यक्ति किसी काम को 17 दिन में पूरा कर सकता है 5 दिन बाद वहे कारिय चोड़ के चला गया तो कितना काम वहां कर गया और कितना सेश चोड़ गया तो यदि मैं कहता कि पूरा काम 17 दिन में complete करता है कोई भी यह कह नाम का व्यक्ति है वो 17 दिन में काम को पूरा करता है और ये पांस दिनों के बाद काम को छोड़ के चला जाता है तो बचावा कितने दिन का काम बचा यानि कितना हिस्सा किया होगा इसने सत्रा में से पांच कंप्लीट किया होगा और सत्रा में से बारा इनकंप्लीट छोड़ के गया होगा ऐसा सीख चुके हैं कल तक फिर इसके बाद में हमने ऐसे सीखा कि मालनों कहीं हिस्सा दे दे पूरा काम आप तक तो क्या कहा था कि 20 दिन में पूरा ही करता है आप क्या कहें कि कुछ हिस्सा करता है उतने दिनों में तो ऐसा दे दे, तो मैंने ऐसे पढ़ना बताया था इसको, इसे आप ऐसे पढ़ेंगे कि 5 में से 2 काम 20 दिन में करता है, तो मैं यह कहता है कि 5 में से 2 काम 20 दिन में करता है, तो मैं मन में सोच रहा होता है, कि 2 काम सला 20 दिन में कर रहा है, तो एक काम फिर 10 दिन में कर रहा आदा काम, आदा काउं तो इसका आदा कर दो वो कहें तीन बटा पांच काम तो इसका तीन बटा पांच कर दो जो भी question की language हो, उस according आप उत्तर बताने का मामला तयार रखें फिर यह पूरा काम पचास में कर दिया तो आदा काम में क्या बता देता आदा काम इसका पचास का आदा कर देता तो यहां कितना लिख देता, पचीस लिख देता ऐसा ही करते करते उस ही मामला वो ही है बस इसको थोड़ा सा मैकप कर दिया उसके कि अब परसंटेज में दे दिया जो पहले बिन्नों में मसला था, तो यहां 30% भाग को बारा दिनों में कम्पलीट कर पाता है वो, तो इसका मतलब 30% का मतलब क्या हुआ 100 में से 30, percentage होता है कि total 100 में से कितना पार्ट है उसे percentage कहते हैं तो मैं यह कर रहा हो था कि 100 में से 30 है तो मैं 100 में से 30 को ऐसे लिखता हूँ 100 में से 30 नमर आते तो एसे लिख पाया कि नहीं master आधार 100 होता है percentage का या फिर मैं इसको क्या कैसकता हूं 10 में से 3, 3 बटा 10 भी तो call कर सकता हूं यसे 10 में से 3 काम 12 दिन में तो मुझे ऐसे feeling आरही है कि 3 काम 12 दिन में 身 compar editing तो यहां לפy कितने ने और हो तो लडा होगा हएगा चीर में और दस कितिने में होजड़ा जारीस के से चालीस में हो रहा है और परिक्सिय वाला काले यह कि एक स्हार काम पूरा काम पूरा काम 40 में हो रहा है मैं आप से एक कहूं कि 13 सकाम कितने दिनों में पूरा हुँ आトो helemaal 28 दिन में पूरा काम 40 में वद तो सेश कतने में होगा 28 गर्चस्थ या पूरा काम पूछ ले कहे कि 40 दिन में फिर कहे उसका चो पैर 4 7 4 इसा चो था इका मतलब होता है 4 मैंसे 1 ग eux Αंतल इसका चोथा ही काम कितनाा था 전ica अलोधा तो फिर आप उसे कैते कि सर्फ भार डस में से 7 काम सेख वा था तो एक काम कितने हो रहा है चार में तो 7 काम हो अठाई इसमें ऐसे कुछ चोटे-चोटे प्रसंस आपने देख लिए कि ऐसे आ जाए तो इसको सीधा याट में से पांच तो ये पांच ओग वीस एक चार में होगा तो आठ पूरा काम पूछ रहा है तो बत्तिस ये अपन कल वाले क्लास में पढ़ चुके हैं कि भई कैसे कैसे सौल करते हैं पांच में से एक-दस दिन में तो आप कहेंगे सर एक-दस दिन में और पांच कितने में होगा पचास में उसने सेस पूछा है तो सेस कितना बच गया था चार जब एक कंप्लीट हो गया था तो पांच में से चार ही तो ये 40 में तो तन्वी उसको 40 दिन में करती होगी पहला option कहे रहा है कि 40 दिन में खतम होगी दूसरा 40% 40 दिन में होता है तो 100% 100 दिन में होता है तो ये प्रेम उसे 100 दिन में खतम करता होगा और स्वाति के बारे में एक ती आई का मतलब होता है 3 में से 1 तो 1.13 में करती है तो 3 39 days में करती होगी ये गुंछ 40 दिन में करती है अब आप ये कह सकते हैं कि सबसे fast किसने complete करा इसको स्वातिन है अब तो ये चोटी बातें हैं मतलब ये pen paper वाली बातें हैं नहीं किसी ने का होता कि 12 दिनों में एक काम को पांच भाग को पूरा करता है बारा दिनों में कितना करता है पांच में से तीन बारा दिन में करता है तो तीन का मतलब बारा हो रहा है तो एक का मतलब कितना हो गया चार और पांच का मतलब कितना हो गया बीस अब देखो पूरा काम नहीं करवाया उसने कितना करवाया है अब 20 का 3 बटा 4 सोचो तो मैं 20 का 3 बटा 4 सोच था तो आप कहते हैं सर्फ 20 का 3 बटा 4 तो 15 होता है कर सकते हैं कि नहीं यह चोट चोटी बाते हैं बता सकते हैं ऐसे चोट चोटे परसंद पूछे जाते रहे हैं परिक्स्याओं में वो आसान मसले हैं ऐसे बता चुका था मैं वोई बात है जो फिसली थी पहले अपन बात कर चुके हैं इनकी फिर सबसे इंपोर्टेंट बात करी है बढ़ने ये तो ऐसे मौनलो की कारिया में सांसे आती रहींगी उस आदमी को यदि किसी आदमी को ये वाला कंसेर्ट आता है तो उसकी सांस तो नहीं समझें इसमें क्या बात करी थी कल वाले क्लास में कि यदि किसी प्रसन में अकेले अकेले आदमी दे रखे हो वो विल कर काम करने आते हो दो दो आते हो तीन तीन आते हो किसी भी करम में आते हो लेकिन एकल एकल वर का विवरन या मिक्स वाला विवरन दे रखा हो वहा समय गुना समता always क्या होता है equal समय को समता से गुना कर दें तो सारे पूर्सनों की समय गुना समता क्या होती है बराबर उस आदमी को सुत्र लगाने की आउशकता नहीं पड़ती फिर अब उसके बारे मैंने ऐसे कहा था कि कुछ पूर्सनों में वो डायरेक्ट आपको समता बखेगा कुछ में आपको लगानी पड़ीगी कल मैंने ये भी कहा था कि क्योकि ऐसा नंमर आपको सोचना है जिससे इन दोनों को गुना करने से दोनों क्या हो जाएं equal हो जाएं रोसकता है ये जयादा भी हो कि यह चता हूं तो मैं क्या कर रहूं तो मैं क्या कर सकता हूं 32 बारा बना सकता हूं तो यह इसका वियत करमानुपाती होता है गणिद के नांक करने से सब को लोगे इनको घुना करें तो इन को टारोगे तो सालसरां का गुना ऒखे लोगे देखो और लेकिन आपको विननों में सोचना है आप को मैं सबस्ते हों स्यों किसी किसी कश्system होता डिलेक्ट बता था कि नहीं फिर में तो ऐसे कल कई सारी बातें करिया पढ़ने चोटी बातें और में आप सीख गए थे कि वह इस प्रकार से आ गई यह तो ऐसे मालों चुनमुन से प्रसन है यदि समय और समता का ज्यान किसी लड़के लड़की को है तो यह बिलकुल आस किन-किन की दे रखी है यह ए बी की अरे दोनों की दे रखी है की नहीं और समता की डिटेल दे रखी है फस्ट में गती स्पीड दक्सता कारिय को सलता यह तमाम चीज़े क्या होती है समता से लेटेड होती है ए दुगनी गती से काम करता है किस से बी से तो बी को सले को एक मा निए इसको दो सम्ता मानिए टीनों की सम्ता दोनों की सम्ता कितनी हो जाएगी टीन और मैंने कहा इनका गुनन फल बराबर होगा बगैर लिखेई करते हैं अब तो ऐसे आजाता संदीप से दुगना कुसल है कौन परदीप और संदीप दो जने हैं efficiency और time का Ratio मैं सोस था तो संदीप से दोगना कुसल है संदीप एक है तो ये डबल है एक साथ काम करें तो 28 दिन में पूरा करते हैं दोनों कितने में करते हैं गूनान फाल इन सब के बराबर होगा कि नहीं तो इसका मैं निकालों तो क्या कर सकता हूँ यहां मैंने का था कि संथीप निकालो तो संथीप गुणा एक होगा वो किसके बराबर होगा ड़ी एक सथराना नभबे में से च्छे कम हो जायगा यह 4 और यहां दूआट चोई भी बता सकते थे एक एक सेकिंड की बात है यदि समध्दार आदमी पेपर में बैठा है तो परदीप अकेला कितने में कर देता तो कितने में कर देता 42 में कर देता फिर कहीं भी ऐसे कैशे भी लिग देन लेंग वेज़ों को छोटव चोटी बात करी तो पूरा काम निकाल लेंगे जिसे इसका पूरा चार आया था फिर हमने उसको आदा किया था कितना दो किया था ऐसे पहले से गती गान उपाद दे दिया तो पहले वाले की चार हो गई दूसरे वाले की तीन गती हो गई दोनों की मिलाने से कितनी हो गई साथ और दोनों मिलकर कितने में करते थे 24 में कुदाई करते थे तो चोई संते जो होगा वोई यहां तिग्गे में होगा तो मैंने कहाता है इनको ऐसे गुणा नहीं करें कि चोई संते इस ते इन से काटें 8 बार तो 8 तो 7 तो यहां तो कितना आता चपपन और यह 4 काटेगा 6 बार तो 7 ची कितना आएगा 22 ऐसे हम इसको डाइरेक्ट सोचने हैं सीखे थे कि आपको लगू तम भी नहीं लेना पड़े और भी चीजे नहीं करनी पड़े कई बार टीचर्स लोगे बताते हैं इनका ऐसे कर लो ऐसे कर लो यह ले लो और वो ले लो एक की कार्य समता बी की कार्य समता से डबल है एक की कार्य समता बी की कार्य समता से डबल होती तो क्या होता अरे और बी हैं और दोनों हो सकते हैं अम आप से कहूं कि एक टाइम का मामला है एक एफिसेंसी का मामला है कार्य समता B से डबल है B से डबल का मतलब B सला एक काम करता होगा जब तक ये दो कर देता होगा और दोनों काम करते होंगे तो तीन समता से करते होंगे फिर क्या कह रहा है A एक दिन में 8 गंटे काम करता है जबकि B एक दिन में 12 गंटे काम करता है यदि एक किसी काम को बारा दिन में कर देता है बताओ बारा दिन वाला रोजाना कितने गंटे काम करता है आठ यहां बारा गुणा आठ करेगा और इधर वाला कितना करेगा बारा गुणा कुछ ना कुछ करेगा लेकिन मैंने यह कहा था कि इन दोन्नों का गुणनफल तो इक काबूतर का मान अरे बारा जैसे इसका बारा गुणा आठ गुणा दो ये बराबर होगा इसका गुणनफल इसके बराबर होगा उसके बराबर होगा यदी उतर होता तो उसका भी होता लेकिन अधर वाला तो देह नहीं रखा था तो यहां क्या वह ताब बताओ बारा गुण संता का ग्यान नहीं है तो फिर लपड़ा करेगा क्योंकि आज स1 बहुत ज़ादा इसी तरीके के साथ टेस्ट करता है ऐसी चीजे कर लिए थी हमने कि 50% दिखो इसका मतरब 1 को 100 मानेंगे 1 को 1.5 सो मानेंगे एक के समता को 100 मानेंगे दूसरी को 125 मानेंगे काटेंगे तो 4.95 आएगा मिला विला कि इनको काम करवा देंगे ऐसी तमाम चीजें आप कल वाली क्लास में देख चुके हैं ये वाली चीजें कैसे सॉल करते ही ने ये सब कर चुके हैं आप ये हो चुके हैं ऐसे हो कहीं भे ये भी वोई बात है जिसको समता का ग्यान है वो इसे आसानी से कर सकता है देखो देखें करके बदाओ मुझे क्या हो रहा है A B से 3.5 गुणा तेज काम करता है 3.5 गुणा तेज काम करता है A B और A B Time and Efficiency दोनों में लगाता तो क्या करता यह A B से 3.5 गुणा तेजी से काम करता है A B से यह एक है तो यह साधी 3 का देखना साधी 3 होता है 7द दो इसको मैं 7 बठा 2 लिए यद्यान देना क्या लिक रहा हूं मैं अलिए 7 बठा 2 गया गीए और सारल करों तो इन दोनों को 2 से गुणा पेज़ों तो यह तो कटी जाएगा उसको दो ये दो काम करता है तो यह कितना अब गह रहा है बी से पैंतालीस दिन कम लेता है एक इसी कारिय को करने में बी से पैंतालीस दिन कम लेता है वहाँ एक इसी कारिय को करने में बी से पैंतालीस दिन क्या लेता है कम अब यह किसका अनुपात है भई यह तो चीह नहीं है अपने को ये किसका अनुपात है गती का या समता का तो इसे समय में कनवर्ट करना बताया था मैंने इसको दोर साथ कर लो ये आती सेकिंड की बात है ये कोई समता जानता है उसके लिए अब मुझे बताओ ये कितना कम ले रहा है भई कितना कम ले रहा है पांच कम तो पांच कम को वो कितना कहता है पांच कम को 45 कहता है तो एक बराबर क्या हो गया नो तो एक दो बराबर तो 18 है और 7 बराबर क्या होगा ये तो 18 है और 7 नाम ये 63 है समझ गयोंगे 18 संटे और 63 दुआ इक वलोते हैं अभी इतनी चोटी बात थी पूछा क्या है उसी कार्य करने में लगने वाले दिनों की संख्या बताईए यदि वो दोनों साथ आते तो आप मुझे बताईए दोनों साथ आते तो नो ता कि नहीं यह पर आप देखो मैं पहें नहीं लगा था नो डायरेक्ट या तो यहां काड़ दो बार काटोगे तो सा बचेगा पूरी दुनिया को पता है कि यह आने वाला है बगेर पेहनी है वह गणना आपको पेहन फ्री करने आए तब ही आ सकती है जब आप उनको थोड़े से सली के से देखें तो फिर आप कैसे भी लिखा हुआ हो अब यह ऐसे मान लोग कहें को यह टप कंडिशन लगती है कोई जो सम्ताम ता जानते हैं उनको चोटी कंडिशन लगती है परसंट पांस से दस सेकिंड काई है जादा कोई नास्ते जाएगा वो बीसमें कर देगा और क्या है इसमें गणना का है गणना का है इना कोई लग उतम लेना है ना और कुछ करना है वो तो आप ले देते है लेने की जड़त भी नहीं होती है तो भी ले लेते हैं या टीचर्स लोग लिवा देते हैं कि लेओ लगो तम लेओ अधरा दड़ लेते जाओ ये कर दो और वो गड़ कैसे प्रसन हम कर चुके हैं कल यह भी वही बात हैं देखो क्या कह रहा है यह एक A है, एक B है, एक C भी है भई, A B के साथ है एक बार, एक बार B C के साथ में है तीनों भी चीएं, A C भी हो सकता है कई पर, या तीनों भी हो सकते हैं, ऐसे पार्टेसन हो सकते हैं कि नहीं, कल भी मैंने बताया थे कि कुछ ऐसे पार्टेसन हो सकते हैं बताईए क्या कह रहा है A, B, 10 दिन में कर सकते हैं यह टाइम का मामला यहाँ 10 लिख दीजिए B and C कित्ते में कर देता है 15 में कर देता है और A, C से दुगना अच्छा कामगार है A है वो C से क्या है दुगना तो बताईए यह टाइम का मसला है यह efficiency का यह मतलब एक सा काम करता है तो यह double करता होगा इस बीच वाले की समता मैं सोच नहीं पा रहा हूँ लेकिन यहाँ देखो मैं थोड़ा सा ऐसे कर सकता हूँ 10 और 15 क्या रहे होंगे 30 पर बराबर रहे होंगे तो इनको मैं 10 तिया 30 और 15 दुआ 30 इस देखे देखो यह सोच सकता था या मैंने थोड़ी देर पहले बताया इनका अनुपात काटोगे इनको काटोगे तो दो अनुपात तीन आएगा दो और तीन कैसे बराबर हो तेक उननफल में वो डारेक्ट सोच सकता है बगेर किसी मस रहे है चलिए अब आप मुझे बताईए ए बी की समता कितनी है भई तीन और अकेले की समता कितनी है तो यह बी साला कितनी समता लगाता होगा एक अब मैं कहूं कि बी सी की समता दो है दिख रही है इसमें क्या ही करना था आपको और आप बताईए कोई के एसी की समता बताओ तो एसी की समता कितनी हो जाती है एसी की एसी की तो तीन हो जाती है और कोई कहता तीनों की बताओ तो चार हो जाती है पर इक से अवला क्या चाहता था भी अकेले का ही चीए था हो यह इतने ताम जाम करने नहीं थे तो मैंने प्र तीस एकम तीस बंदरा दूआ थीस दस्तिया थीस चार के पाड़े में तीस बता है था कल तीस बटे चार से गुणा गटने से थीस बन जाता है और क्या ही करोगे उसे साड़े साथ दिन दिख गया ऐसी बाते कल तक अपन खूब करके गये हैं कल सारे क्लास में यह पूपाया की यह समय गुणा समतार यह कर दो और वो कर दो और ऐसे गर दोर वैसे गल वोई बात है सेम पिसले वाली ही ऐसे कुछ चीज़ें आपने कर ले थे पी एक काम को पूरा करने में क्यूं से दोगना या र से तिगना अधिक समय लेता है कल मैंने ऐसे बताया था कि यह सला यह दियान रखना कई बार समय कानुपाद देता है कई बार समता का समय हो तो समय के सामने करें एक पी है एक क्यू है एक क्या है आर है एक साथ काम करें तो एक साथ का मतलब होता है पी क्यू आर एक ही जगा आजाएं आपको यह बता दिया गया है कि एक टाइम का रेश्यो और एक एफिसेंसी का रेश्यो लगाएं आप देखें उससे लिए द очी ए gå आप में समता सोच पाउंगा तो क्यूए अम किला आराम से बता पाउंगा प्रसना आपसे कह रहा था कि काम को पुरा करने में क्यूं से दोगना क्यूंसेट बें यह से तो डबल और इस से कितना रिपल मैंने का आता है कैसा नम्मर सोचो यह दो के पाड़े में भी आता है तीन के में मतलब सब्सक्राइब सब्सक्राइब करने सब्सक्राइब करने से यह समझ गया कैसे बनाया इनका गुणनफल करके मैंने बना दिया अब इसको मिटा दो उपर वाले को तुमिटा नहीं है अनुपात किसका चीह अपने को सम्ता और आप मुझे बताईए तीन नू यदी मिल जाएं तो यहा कितना ओजाता बारा तो यहां बार दुआ कितना हो गया सोईस हो गया तो अब यहां भी तो चोईसी बनना चीह inner कीव का चीह तो छ्चोगा चोईस क्यूब अकेला उसे कितने दिनों में समाप्त कर देता क्यूं अकेला छे दिनों में समाप्त कर देता यदी किसी को समताव और समय का घ्यान होता तो प्रसन आ जाता चाहे उसको गनित कम ही आती उत्ता चानिक क्यों नहीं कि आउशकता नहीं तो गनित का बहुत तगड़ा चानिक क्यो दोन को मास्टर लोग अलग-अलग सब का तरीका अलग-अलग होता है किसी को क्या किसी को क्या वो उसे साफ से ऐसे कुछ चीजें अपन कर चुके हैं पहले साइद यहां तक आ गए थे दोनों मैं कल की क्लास से यही बार-बार कह रहा हूं कि समय और समता को टार्गेट रखेंगे तो प्रसंद ज्यादा से ज्यादा पांस साथ सेकेंड लेगा आपकी आप मुझे बताइए ये तीन और ये कितना है छे गंटे में कर सकती है अनुपात इनका नहीं लगाना है है इसको दो माल लो इसको क्या मालो कि आमैने अनुपात से बताया इतना चोंट नहीं तो क्या एक्या पीकिसी मन में मैं से यह तो कि यहां 6,1,6 बन रहा है, इसको गुणा करने से 6,1,6, इसको गुणा करने से 6,3,2,6, तो यहां भी 6 ही बनेगा, तब उपर क्या आना चीह था, उत्पर ही लगा दे अब यहां लिखने गा time waste मत कर, इत्ती चोटी बात को क्या करेगा, नहीं दिखा क्या करा, अब ये, अनुपाद दो गया तो इधर दो अनुपाद तीन देखे देखो साथ पर राबर कुछ करना ही नहीं पड़ा मुझे सम्ता कैसे सोच रहा हूं उस पर करना जो आदमी ऐसे लगा-लगा के बैठें वह भी करना कि ऐसे थुनों के पर से हो जाओ तो कि एसे लाओ घर्दन को इसे सीधे बैठ के हाँ पर जब पढ़ने का मन नहीं गरे तो गर्दन को आसे लाया कर आज आखे लाकर आसे लागे आसे लाने से तो ओ जाएगा तो लाए घ्र लाना तूर जाएगी नहीं चक्कर आएंगे कान में द्रव्य भरा रहता है अंदर एक तो वह आपको ऐसे माले खड़े हो गया से लागे देग ना थोड़ी देर बैटने क्या हो शकता हो रहेंगी चाहे कितने भी बलिस्ट आदमी हो आप तुरंस चक्कर आएंगे और नीचे बैट देखेंगे आप जोर सही लागे देख लेना घर पर ऐसे गरदन को लेप्ट राइट अपन डाउन ऐसा है ऐसा ही लाओ कित्ती भी फास्ट जित्ता भी हो जब भी टाइम हो उदासी आ रही हो तब हिलाएं जीब को लगाएं उपर और पिर जगालने तुरंसे दुबारा र निकाल ले बार आजाए चीर एक किसी में डूबम एक टेरे पास बीर हो तो बीर में डूबको ले पाणी है पानी में में डूबले उडेख आखि़ए तो पात में में काल ले हैं कोई संब बोले भी मंहीं बताओं गया आप dan Yeah आप पूरा पूरा चींव नीकिते आपता नहीं आप बिसको कोई पर टेंगी पाते हैं कि जिसको समयर सम्ट पाती बहुंद इसको देखके मां सकता है इसके जांपटी बहुए यह एए टी है इह बना अब तक नहीं तो नहीं दिखरा क्या चैसे आएगा च्टी अटरा नो दुआ कितना रख़ा पर यह इतने चोटे आगड़ों पर लग पर समतार लगाना आता है उसके लिए तो आग एक आसा फरह एजी और को वो लागाना नहीं हाई आ कि तुसी को हुआ कि अद बार वाड़ वास्टि स्थावतों कहरें अरब नहीं लगाना यह तुम तकान देमार है अजया हुआ अब अम तुंब बस की बात ही नहीं रहे तो भाल आगे अभ फैर तुछरी है फिर तो मर्कट पेर इए ₰ हम आपकर करो इमाला ये आइसा और रजिया एक काम को दिस दिस आइसा रजिया दोनों अब ये 50 अब सुन ना मेरी बास को सुन कई कई लोगों को 50 को फिचेतर को बराबर करना नहीं आएगा समता सोचने доने यहीं में कह रहा हूं यससे सोचना इन को पर क्षिक जब्भार करो बशाने मुझे एक से कड्य है एक इन को बराबरकर मुझे एक शेकिंदी मेहं एक को तीन से गुणा कर लो और किसी को फिर भी मजदूरी करने की आदत पड़ी गई कि मैं तो करूइंगा साम मेरे तो रोटी नहीं जरती है मजदूरी नहीं करता हूं तब तक बिलकुल थोड़ी बहुत डॉला डाली जरूरी है शरीर के लिए यह इसका गुननफल बराबर होगा इसके गुननफल के सब्सक्राइब करें यह सारे दिन को सिधा निगार लाँ नहीं तो कैसे सुनी हो रही है यह यह क्या मैत की किलास में सुनना बैटने की आउशकता नहीं है बैटे को नहीं भी आई तो पहले कौन सी आ रही थी आपको आदमी दो पांच करोड रुपे तेर बरबाद हो गया सुन और अताथ करके बाहर लेगे एंपरबाद ओंगा रही काईको न लेकिन पहले पकीर था आभी पकीर इस हूँ ओन वह लोग से गुछ आ गया वो बैनिविट है कि अ स्वामिन भी नहीं यो तो कंश्यात जिमा अ बैस地 यू ते रे तो कंश्यात जिमां को यह का नयन्हें बद़rologh, ये जर रहीम है, वह ज़िनस सल रहा हूँ तभी, जिम कडी बने गाटू, अरे द्द दादा, मैं ये बनाने में हूँ, और तू ये बनने में है. तेरा प्रियास ये है, मेरा प्रियास ये है. जिम कडी बनेगा तू वे सोर क्या करेगा? दुनिया जिमाओ तान दो A, B, C A, B, C कितने भी हो, चार जने हो चाहे से उसमें क्या ही हो रहा है ये 40 में, ये 10 में, ये 8 में तो 40 पर ही ब्राबर हो जाएंगे 40 एकम 40 48, 48, 48 दिख गया होगा, ये लगाना आता है ये लगाना आ गया, इनको गुणा करने से बराबर ये इनका अनुपाद भी लगा के कर सकते हैं क्या ही अनुपाद लगा होगे, ये छोटे आंकड़ों में 40, 50, चोटे आंकड़े आते हैं इन में ज्यादा बड़े आदा हैं, तो काट लेना, अभी मैंने काटा था कि नहीं, 50 को और भी चेतर को देखना मैं गंड़ना कैसे कर रहा हूँ, उस पे गोर करना अब देखना कि कई सारे लोग तो इतने बदमास है नए खिलाड़ी के लिए, भै मेरी प्रक्टिस मेरा, आपकी प्रक्टिस में दिन रात का फरक है, टाइम और एफिसेंसी समय कितना दे रखा है, 6R, 4R, 12R फिर समता सोच सकता हूँ अनुपात छोटे नमबर हैं तो डाइरेक्ट सोचे हैं, बड़े नमबर हैं तो कुछ काट पीट के भी सोच सकते हैं आप चलो भई, ये 12 पे बराबर तो 6, 2, 12, 4, 3, 12, 12, 1, 12, 3 मिलेंगे तो समता को जोड़ दो, समय को नहीं जोड़ना है, समता को जोड़ दो तो आप कहेंगे सर, 2 को, 3 को और 1 को हम जोड रहे होंगे, तो यहाँ 6 प्राप्ट कर रहे होंगे चलिए दो, अब आप कहेंगे कि इस 6 को गुणा करें, कि से, कि 12, 1, 12 के बराबर हो जाए, 4, 3, 2, 12 होगा, सब जगे पे अब लिखे करने के ज़रत नहीं है, वाब 12 कैसे बनेगा, ओप्सन कोई देख लो, 6 से बनेगा, 2 से गुणा करने से 12 दिख गया है, यह बिल्कुल आसान सा काम है, कर सकते हैं, इतने छोटे आंकड़े तो डाइरेक्टी हो जाने चीए, चलो भई देखो क्या कह रहा है, फटाक से बताओ, क्या हो रहा है इसमें, एक राम है, एक हरी हैं, दोनों मिल जाएं, तो कितने दिन में, अब यहाँ पांच है, यहाँ छे हैं, मैंने एफिसेंसी, इसको चेहर पांच ही सोच लो, 11, 6, 5, 30, यह 30 बटा 11, एक सेकंड, दो सेकंड का बात है, इसमें सारा दिन लगाओगे, गया, 11 के पाड़े में 30 नहीं आता, मैंने कल का आता, 6, 5, 30 होता है, तो 11 के पाड़े में 30 नहीं आता, तो मैंने का आता, 11 को किस से गुना करें, कि 30 बन जाए, तो यहाँ 11 बटा कितना लेलू में, यहां 11, xe 30, xe 31, तो 11 xe 30 बनाना घया होगा आप 11 xe 30 कैसे बनाते 11 xe 32 तो पूरी दुनिया बनाना जानती है 12 xe 30 भी पूरी दुनिया बनाना जानती है कई कियां को दिक्कते आती है कि 11 xe 30 เสे shtl करे to 11 kja 30 xe shtl करे 30 xeсть 2 xe tsted shtl करे कोई हैं कि ये दैसे कि नहीं कर सुचने आनी चीए ये तीसरी चोथी क्लास में इस सोचने आने थी लेकिन देर करें आते आते यहां यह लगा देंगे चलो भाई या मैं थोड़ी स्पीड से बताऊंगा क्योंकि अब इनमें सभी में एक जैसी बाते हैं तो आप अपने ध्यान को पूरा कॉंसेंट्रेट करें कि मास्टर क्या कहना चाता है दोनों मिलकर कितने में करेंगे तो मैं दोनों के लिए कहता अब टाइम एफिसेंसी एक तो क्या है छे, एक है आठ छे, आठ, आठ या चोईस तो छे चोगा चोईस, आठ या चोईस साथ, चोईस बटा साथ, चोईस बटा साथ आंसर समझ गरें साथ के पारे में चोईस के से आएगा गाजास पर घ्चि समझ में अरे सब से कि ऐसा आगा पर एक्स हमें है तीन हो सकते हैं है कितने में करेंगे इक दस में करता है एक पंद्रा में करता है एक 25 में करता है देखो अधि आपको लगता है कि ये थोड़े बड़े हैं तो मैं 5 से कार दूँ ये 2 में, ये 3 में ये 5 में, 15, 30 पे बराबर हो जाएंगे 30 पे, 30, 30 बन सकते हैं तो इसको, 2 को 30 बनाओं तो 15 से 1.500 पे बराबर होंगे और ये 10 में, और ये पचीचीगी 1.500, 15, 10, 25 रचे कितना हो जाता 31, मुझे आप ये बताईए कितीनों मिलेंगे, तो 1.500 कैसे बनेगा ये 1.500 बटा कितना हो जाएगा 31, बताओ कौन सा आता 1.500 में 1.300 का भाग देता तो क्या बनता, 31 का पढ़ा बोलना बताया हो आए मेरा 31 का पढ़ा, 30 के आसपास चलता है 30, 30 का पढ़ा बोलो, तो 30, 60, 90, 1.500 से तो जाता चलाएगा, कितनी बार बुलेगा 4 बार तो पूरा बुलेगा, 4 बार पूरा बुलेगा, 1.200 तक बुलेगा 26 बटा, 31 बच जाएगा 4 सही 26 बटा, 31 कही ना कहीं विकल्प में मौजूद रहा होगा भिग्या होगा क्या कर रहा हूँ मैं और कैसे सोल कर रहा हूँ उसको ध्यान से देखिए क्या कह रहा है समय, गुना, सम्ता सब की बराबर होगी इस बात को अपने जहन में उतार लें समय को सम्ता से गुना कर दें तो बराबर होती है समय से सम्ता बनाई जा सकती है सम्ता से समय कानुपात बनाया जा सकता है वो अपन बनाना सीख चुके हैं, कुछ सीख रहे हैं 6 गंटे में अनिता 8 गंटे में मन्जू पांच गंटे में वे अकेले-अकेले काम करते हैं तो कुछ ऐसा होते हैं एक साथ काम करेंगे तो कैसे एक तो है मानिका एक है अनीता एक है मन्जू मन्जू को मैंने एमन मान लिया है ये 6 आर लेती है ये 8 आर लेती है ये 5 आर लेती है फिर कह रहा है तीन नों एक साथ आजएं तो क्या ही रहा होगा आप 6 पच्छ नहीं आ रहा तो मैं भार तो मैंने युब हम गर दिया किसी को कुछी नहीं सूज कि तरीग बताया था वहां तो मैंने एक तरीवा च्यार बढवर कैसे खरते हैं कुछी नहीं आ रहा आप को कि मालो मुझे गढ़ना हीओ यारी साब में तो वैसे ही हम मुझे बताई तीन मार यह media कर था गपिक जाएगा नहीं तो यह 5 बीस आ जाएगा रहे यहांत टा भीशाथ आता यहां कितना असवा पंद रारता और 8 या 24 सा था 120 पर बराबर हो गए अरे यार यार ये क्या लफ़ड़ा है बिग्या केसे करा मैंने 39 को मैं एक साथ मिला दूँ तो 20 और 20 40 50 50 49 59 69 उनसट हो गया अब 160 बनाना एक 120 बनाना है देखो यहां 120 बनाए कि नहीं 120 में 69 का बाग दे दो 120 बटा 69 कर दो आंसर आ जाएगा 162 होता है 118 60 से कम है 60 से कम है तो डबल करेंगे तो 120 से दो कम तो दो बार तो पुरा जाएगा और दो बचेगा नीचे कितना बचेगा 69 बचेगा यह रहा दो सही दो बटा 69 आंसर होता समझ गया हूंगे data कैसे भी थे मैंने तरह तरह से गंड़ना ये बदल के दिखा दी है आपको परसंतों सारे एक जैसे ये नहीं भी करवाता तो आप करी लेते इसको तो लेकिन मैं गंड़नाओं का वो कर रहा हूं कि गंड़ना कई बार क्या होता है टीचर बहुत आसान गंड़ना लेकि दिखाता है आपको पर गंड़ना कैसे भी आए उनको आप कैसे डाइरेक्ट कैसे करेंगे एक्जाम में चले आगे तेखो देखें A, B, C और फिर पूछ रहा है तीनो A का काम कितने में हो रहा है ग्यारा बीस पच्पन तीनो का चीए उसको तीनो का चीए तो आप ये कह दीजे सर इनका अनुपात लगा लेंगे हम आप देखो कईयों का अनुपात लगाना नहीं आये तो मैंने अभी थोड़ा सा एक तरीका बताया था कैसे लगाएंगे इसको क्या मानेंगे बीस गुणा पच्पन ये बीस गुणा पच्पन हो जाता ये कितना हो जाता ग्यारा गुणा पच्पन हो जाता और पच्पन है तो ग्यारा गुणा बीस हो जाता और इनको काट लें, आप किसे काट लें, पांस से चार बार, पांस से ग्यारा बार, पांस से चार बार, यहां तो पच्पन सो के बस्ताव, और भी कट रहा है, ग्यारा से, ग्यारा से, ग्यारा एकम ग्यारा, ग्यारा एकम ग्यारा, ग्यारा पंजे पच्पन, यहां तो बचे भी नहीं करा और इनका डाइरेक्ट अनुपात लगा लिया बराबर करना आ गया कि नहीं कैसे करते हैं इनको बराबर यदि मैं इन तीनों को जोड़ता तो समता जोड़ती तो पंदरा जोड़ेंगे तो यहां कितना हो जाएगा 35 अब देखो अब 35 के पारे में आपको देखो सिब्सट です सब्सक्राइब अब मैं इससे आपांश आठा तो सरक गार्ता तो उपर तो उता जीडो बार कारता है process let 145 कितनी बार साथ बार साही के कितनी बार से और सांद Nós चैजेगो इसरी दस तक आपड़ हो गया है तो हांही अडित की चानिया चाहीश एगत्ध भाट जन सब्सक्राइब करना करेंगे थोड़ा बहुत आसाथ कहीं लाते हो कि नहीं टाम सिटो करें लात है कि यह बंदी कर देए हैं कोई बात नहीं है तो ज्यादा बढ़िया है अगर पैन पेपर वाले मैथमेटिसियन बनोगे तो ऐसे मान लोगे पूछेंगे लोग आसपास वाले कम से कम यह तो पूछेंगे कहां से सीकी वेल गॉल गॉल कुछ-कुछा सर रहता है घर काई लोग आके भी वो करते हैं बहुत सारे लोग सकल से नहीं नाम से पैचानते हैं बाहर लाइब्रेरियों में और कहीं पर यह भी मेरे लिए तो अच्छी बात है काई बार मैं ओपि से सकल जानता है का फिर पता नहीं रहता है एा जो सामने आये थे ऊच्छी चार और फूच रहे है कि असा बीसी कोचिंब करनी है साप और मैथमेटिक्स वही बढ़ाता है क्या मैंने का तो छ जानता है क्या अन्हीं आंता है यह कुछ ऐसे हैं कुछ बाद में साइध यह दो नों भी आए थे यह बेटे हैं और नहीं भी कि नाम सुना है मैंने का यार सुन तो रखें हैं कि अधर को मैं तो चाहता हूं कि गालिया निकाले सला हूँ उपर वाला कम उठाता है मैंत कम आश्रू मरता तभी तो कम है अधर निकालते हैं आसम मालोग पर वाला भी देखता है कि शाले कुछ नीचे भी पढ़ा रहे हैं तो यह चक्कर में हो रहे था है नहीं दस वी तक आपको तोड़ा ज्याबा कड़वा मास्टर लगा होगा तो मैत वाला ही लगा होगा कि यह सब्सक्राइब बनाते ता है यह करने के लिए कहता है फिर ओमर के लिए भी दिक्कते रहती कि अपन टीप के कर लाते हैं वो तो खट देए हो जाता है अब उसमें समझ्चा तो फिर टाइम से जांच नहीं हो पाता है और ज्यादा तर देखती हैं कि सारी महत वाले मास्टर वो ही है हम रिस्परी टाइब की कि वाइब आते ही है से मान लों डर्से सिखाते हैं मैंने ऐसे महसूस कराए कि दसवी तक मास्टर बढ़ से में सिखाता है कि वैसे नहीं आ रही 17 पाड़ा याद नहीं हो रहा डंडाला रहे एक लखन का सा सूथ दे बस फिर आने लग गया फिर 17 पाड़ा याद नहीं वहाँ यह तो डर्शे कराया सला प्यार से खाहां करा इसको तो याद करें करें करता ऑगा याद अब एक घृत आप रोड़त यह बात है फेले जैसी यह तीन दिन में या यहुद तो रहारा पर बराबर करें तो बारा ब् यह समझ गयोंगे कि समय घुना सम्ता सब की बराबर होती है यह कंसेप्ट आपको आता है तो आपको कम एफ़र्ट लगाना पड़ेगा जिनको आज तक समय नहीं आता था उनको भी समयकारिय मजदुर्य आने की सुरूब आतो जाएगी और यह नहीं आता है तो फोड़े से प को ऐसे कम पर हब जाए है त इस एक काम को और आइए नरे वहां आइम याइए है कि यहां से ज़िए खर रहा हो जो फुसु समय फोटार है यहां फैस्ट च्श्लों सो टो क्वा Maras करने लग गया है वाँ S किसी कारिय को 50 दिनों में पुरा कर सकता है T उसे 40 दिनों में पुरा कर सकता है और M उसे 30 दिनों में पुरा कर सकता है S अब ताके सभी दिन काम करता है थोड़ा सा ध्यान देना अब है तो उतना ही आसान लेकिन देखो ऐसे मेरे पास में T है और कौन है M S 50 दिन में वर्क को फिनिस कर सकता है ये 40 में और ये कितने में 30 में अब देखो मैं इन कानुपात बनाता तो 4, 3, 5 ही आता 5, 20 तिया 60 पर बराबर होते तो इसको तो 12 से गुना कर लो 12, 50, 60 पर बराबर हो जाएंगे एक-एक डे-वाई-डे हो गया यहां चीए उसको क्या समसला सब्ता में ये तो दिनों के हिसाब से सोचना हो गया पर इकसा वाले ने थोड़ी लेंग्वेज को अपडेट करी मोडरेट तरकिया से पूछा कि ऐस तो सब्ता के सभी दिन आता है ये कितने दिन आता है भई सब्ता के साथ दिन आता है तो इसने कितनी सम्ता लगाई होगी चोरासी रह साथ दिन आया होगा एक दिन में बाला लगाता है सम्ता फिर टी केवल सो मार बुद्वार और सुक्रवार ये कितनी लगाया होगा तीन दिन ये 45 लगाया होगा और M कितनी लगाया होगा सनिवार और रहिवार ये तो 2 समझ पायोंगे ये क्या करना चारा था प्रसन इजी था लेकिन उसने थोड़ी से इसमें परिवर्तन किया था अब क्या जाता है आप देखो बार सताम 84 यहां से नोट कर लिया ना 15 ती 45, 84, 45 इनको जोड़ लूँगा 40, 40 रर 40 असीर, असीर, असीर असी, 160 और नोर, 169 तीनों सब्ता के हिसाब से, तीनों का सब्ता के हिसाब से सोच दिया है, मैंने 169 और टोटल कितना बनाना था? 600 रर टोटल कितना बनाना था? 600 बनाना था इसको देखे, देखो, कितने सब्ता में बना देगा लगभग कितने सब्ता लग जाएंगे 69 का इसाब से, इसको 600, 600 सोचू तो 15, 60 होता है तो 169 का कितने एक में आ जाएगा? ठीक 3 में तो नहीं आएगा 3 से तो ठीक, 3 में तो नहीं आएगा 4 में ज़्यादा हो जाएगा 3 में थोड़ा कम हो जाएगा, तो कौन सा उत्तरा था? 3 से 4 के बीच देखे, देखे, बिल्कुल आसान था, वैसे आईडिया ही लगाना था इसमें आपको एग्जेक्ट फिगर नहीं बताना था और एग्जेक्ट बताना हो तो आपको 600 बटा क्या कर देणा था? यह नहीं देखा अब देखे लेना, आप क्या दिखाओ अरे, 117 का फाड़ा बोलना हो तम मैंने बला था 170 का बोला कलो, 170 से कम है यह नहीं है गया, तो 17 ती क्या उन, 510 एक आसपास बनता, 510 एक तो 3 से तो ज्यादा बनता और 4 से कम बनता, 17,64 वो तो 600 से ज्यादा चला जाता, 4 सबता तो पूरे तो 3 से 4 वीक के बीच में यह इस कारिये को पूरा समाप्त कर सकते हैं यदि यह 3 एक साथ आते, तो अब भासा का द्यान रखना, बातें वो ही होंगी A परती दिन 5 गंटे काम करके, एक काम को 8 दिन में कर सकता है B परती दिन 6 गंटे काम करके, उसी काम को 10 दिन में पूरा कर सकता है यदि वे दोनों मिलकर परती दिन आठ गंटे काम करें तो इस काम को किते दिन में पुरा करतेंगे सेम वो ही बाते हैं और चलिए एक A है, एक B है, एक A भी है परसने टाइम मैंने कहा था दे एंड आवर दे दे दिन और गंटे दोनों दे दे तो आप क्या करते हैं, उनको गुणा कर लेते हैं यहां 5 गुणा क्या लिख दो, 8 दे एंड आवर दे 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 दो दोनों को मल्टिप्लाई कर लें यह क्या करता है, 6 गुणा कितना हो गया 10, और दोनों मिलते हैं तो 8 गुणा कितना, यहां का बुतर यहां बताया है कि 8 गंट काम करेंगे रोजाना इतना यह यहां कुछ मान लिया मैंने कि वहां कुछ डेज पता नहीं क्या रहा हूंगे अभी मेरे को इन दोनों का अनुपात लगाना है कि नहीं समता का अब देखो यह 60 है यह 40 है या तो आप 40-60 से कर लो या मैंने थोड़ द नहीं गरी है ना कुछ सोचे हैं उन्हें कोई काम अब अब मुझे पताओ दोनूं मिल जाएंगे तो पांच अप पूरी दुनिया अप पैन की जरूति नहीं है क्यों नहीं है इसको और इसको देखो देखो दोनों की पोटों को देखो इन दोनों की पोटों आठीद रहा आटी दर्भी आपां से पस्पांस इंग आप मान तीन रहा होगा है लिख्कया के लो कि वह आप लो इस और भी मान लो कि मैंत बजुरी करूगा ये लो आला कि समगा मज्दूर बनेगा यह कि पांस से पांस ऐसे पुराइ यह तो मजे ले-ले ज़े पूरे यह यह अभी तर बरह थी न कूकि एए तरे थेंड क्तोड फोडिस के वह एक पुतर बरह परती वहां से लगा थे तो पूरा मॉक्ष मेल ने टकी एक शोडरिन टू कि वह याँ से ने कर दो कहा है काम विकर आता चास में वाली नीदा रही है फिर जाट जाट ओहाँ क्या जाट अटो क्या लिया गरो पड़ोशी को तो कुछ भी दिरे से अगा पीर क्यों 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 किसको दिख रहे है यह साथ गंटे रोजाना और किते दिन यह साथ गंटे रोजाना आड दिन दोनों चार गंटे परते दिन कितने दिन तो यहां कब उतर माल लेता हूं अब देखो इन दोनों की समता सोचना भई समता सोचने के लिए आपको क्या करना है अब देखो सातर साथ तो कटी गया चार आट को कटेंगे यहां तीन आएगा वहां चार आएगा तो इसको सले को चार से गुणा कर दो इसको तीन से यहां क्या साथ आप मुझे कुछी करने की जरुत नहीं है नहीं है अब मुझे आप यह बताओ इस फोट और इस फोट को को कोई देखना जानता है और कल से मैं पॉपारा आहूं कि टाइम गुणा एफिचेन सी सारों की बराबर हो तीरा कहीं से चार्ट ले ना इसको चार्ट ले इसको चार्ट ले इसको चार्ट ले जरuff च्पूराएं कर दक क्रें चाहरा लोगा इन पुरों को कुणा कर ले मैं इक करते हैं उन्हें तरेंत gra ecos तमें रीट्रा आथी यह लो और प्रोरे अपकू सरी तो लगए कबूतर ब्राबर चेयन के लिए आ लिया आ रहे ये concept सीटे की नहीं की time और efficiency पता करनी है आपको efficiency का तो अनुपात दक्सता का तो समता का तो अनुपात अनुपात कैसे लगाते हैं वो मैंने बता दिया कैसे करते हैं अनुपात कैसे जज करोगे आप और इनका गुनन फला मेंसा बराबर होता है देखो देखे कि क्या कहे रहा है यह तो बेवकूब बनाने के लिए 1100-1107 दे दीमालो या 22 बनाता वाइस सो बनवाता तो वो डबल कर देते उसको जो time dive डबल लग जाता और क्या होता उसमें तो यह 1100 तो मसला ही नहीं था दो नों का वैसे निकार देते यह 9 में करता है यह कितने में browse 11 11 इ Schul ही बन रही है सारो में तो वह कोई मसला है नहीं तो 13 007 यह 17 %. हो जाता है तो आप कौनसा बता देंगे यह बताद All इस सोचना आगया होगा अपकी कैसे सोच रहे है उसको और जिसाब आ गया कि ने वस्तेरे को आ गया सबको आ गया हम हम अपने दोनों की तु बुध्धि कम जोर है धिए अप्रेगौ मेरे को आ यार सबको आ आ आ कि वाकितु साहरिता आजाता जाब दिले के बैटे हुए है जालो देखें क्या कह रहा है कि ए साथ कुर्शियों को प्रेंट करता है जब कि बी एक गंटे में यह तो वैसे यह तो बच्चों की बात है तुसरी तीसरी क्लास में आता है यह तो अरे एक गंटे में ए जो काम करता है वो समता ही होती है एक गंटे में एक दिन में काम किया गया क्या होती है समता कल भी बोला था मैंने चलो तो एक A है एक B है और दोनों अब आप मुझे बताए इसकी समता एक गंटे में कितनी है साथ कुर्शियां पेंट करने के इसकी चार कुर्शियां इसकी ग्यारा हो गई तो बताओ पच्पन कुर्शियां करने में कितनी हो जाएंगे पांस गंटे में पच्पन कर देंगे दोनों मिलके नहीं दिखाएंगे पच्पन बढ़ाना है इनकी समय गुना समता पच्पन हो जानी छी पंदी कि या तो बहें ही दीखे थी यह तरवा की जरती कुंची तुन मता सही रखके एक गंटे कम भी पल देंगे तो उतना ही याद होगा और परिक्सा याद होने वाले पॉर्षन से पास करी जाएगी आप आट गंटे दस गंटे पढ़ रहे हैं उससे पास नहीं करी जाएगी आपने मैस पढ़ी उसमें से किते सबालों का तरीका आपको है उससे पर एक्साल निप्टेगी इस से नहीं निप्टेगी कि मैं तो एक जार गंठे उसके साथ ही बिता के गया हूँ नए उसमें से याद कितना है कि डाइजेस्ट कितना हुआ है पाचन पाकी तो वे से निकड़ेगा खाणा भी खाओ उपाचन वाले इलाके पे ध्यान दें कुछ चीजें डाइरेक्टी प्रॉसेस होके आ जाती है तो वो इतनी कारगर नहीं है शलो साहब निकाड़ो देखे क्या कह रहा है तीन मिन्ट में आठ पेज टाइप करता है वो पांच मिन्ट में तीन पेज टाइप करता है एक साथ मिल कर वे 15 मिनट तक कितने पेज टाइप कर सकते हैं ये बता दो आप मुझे तीन मिनट में आट करता होगा तो एक मिनट में आट बटा तीन करता होगा ये तो और वो तीन बटा कितना करता होगा पांच दोनों मिल भी जाएं तो एक मिनट में कितना करतेंगे ये तो चालीस प्लस नो बटा पंद्रा ये ये बार 9 चास बटे कितना हो जाएगा 15 रा मिनटों हो गया है तो 16 से कुना कर दें ने किया जो रहा क्या तायton कर देगा 11 में ओण चयानी में 7 ना कर लो क्या हुँ हो रहा है उस है ठीक है अरह यह तो बच्चों कि ए एक एक नियम के सवाल है तो सोटी पांची-छाटी में आते थे कि तीन-दो पितने में पांच इतने में तो दर्जन कितने में ऐसे पिर भी कई बार बच्चे आखे करते हैं सर ये अरे मैं को तब मैं करता हूं मैं को इसको भी बोर्ड पे चटा दिया करें बाई किसी को तु चलो बाई किसी कि आई जाएंगे बाई देखे पानी मनोज और स्वाति एक कोई से पानी निकाल कर एक टंकी में बर रहे हैं मनोज चार मिनट में पांच लिटर पानी डालता है जबकि ये पांच मिनट में चार लिटर पानी डालते हैं एक साथ मिलके 205 लिटर पानी डलवाना है तो ये तो 5 बटा 4 से डालते होंगे एक का और ये 4 बटे 5 से दिख गया होगा लिटर में मिनिट का भाग लगाऊंगा एफिसेंसी बनेगी दोनों को 25 और 16 41 बटे 20 अब देखो 41 बटे 1 में तो उसको टोटल कितना बरवाना है एतना तो इसमें कितने का बाग देदो 41 बटे 20 का ही देदो एक ताले से पांच बार चला जाएगा बीस पंजे सो आजाएगा सो मिनट अरे इसको सो से गुना करने से नहीं बन जाएगा क्या बीतो करा था था थोड़ी देर 15 में जैसे एक ताली पंजे 205 लिटर पर जाएगा कि नहीं यह मिनट का कामए एक एक मिनट वोग है कि नहीं से घंसे लिए पढू करें के चार मिनट में कितन लेटर पांच लेटर एक इक मिनटमे मेगना बरे गए तो Capital Baby 5-4 बैग नहीं और won एसे ये सवाथी इस किसम था क्या होती पांच में बढने यहार तो यह चार बटा क्या थी फांच इन दोनों का नों नुपाय लगाते तो इसे गणान करते तो यहां कितना बनता तो यह सिस्कों कितना उल्टा के उल्टा पर चला जाए गाउन यूंको सो मिनिट लग जाएंगी दोनों को बंढे में दिग्डे दोनों परसंद कैसे थे? सिंगल सिंगल उसमें थे ये A और B मिलकर एक काम को 6 दिन में पुरा कर सकते हैं B अकेला उस काम को 9 दिन में पुरा कर सकता है कितने दिन में? B अकेला उसको कितने दिन में कर सकता है? A अकेला अब आप मुझे यह बताइए ए आ गया बी आ गया यार दो नो आ गए दोनो करते हैं छे में एक करता है नो में वी का ची दो सेकंड की बात है नो दू आठारा और चेटी अठारा नहीं दिखाए तो अब दोनो आपको अब अरहे एक हो गई गी नहीं दोनों की सम्ता तीन है इसकी सम्ता दो है तो यह सला एक लगाता होगा कि नहीं सम्ता अब क्या ही करना था इसमें तो यह लो अठराए का में चाहिए कोई साही देदे परसन को क्या सही बतल के देदे जैट संग पीछे वाड़ी कुर्शी को आगे इसको अलो ना इसको इसको तर नीचे आपके वैड़ा आएसे बिल्कुल और क्या इस्टेंड और वो इसको इसके नीचे पड़े ना तुम लाया था उन दोनों को जो इंट कराते है अधर यह एक दिन का दस रूप चार्स तो बनता है पैसे देगा तो बड़े गेडिमान थोड़ी लगाओ देगा लगाओ क्या हो रहा है अब यह पैनों की मेरे साफ से इन में क्या ही जरूत है एक एक बी है एक एक बी है एक बी काणिस का तो तो उंग ले इसको तो वैसे ही इस कंसेंप्स समझ गया होँगे समय कुना समता को इक्वल करना होता है जो इसको इक्वल करना जानता है वो जट सही कर देगा छोट-छोट चीज़यों को तो टाइम and efficiency के मसले को आप सुल जा सकते हैं परसन में ज्यादा तर में समय या समता के जुगार दिये हुए होंगे आपको और वो दिये हुए होंगे उनको आप एड़ेस्ट कर देंगे तो परसन हो जाएगा नहीं करें तो अगला पल दें फिर और क्या ही है तरीका देव और गोयल साथ मिलकर किसी काम को चोदा दिन में पूरा कर सकते हैं देव हैं गोयल हैं दोनु दोनु कितने में करें चोदा में ये कितने में करा देव सत्ता है इसमें करा आप देखो इनको पराबर करना नहीं आए अब ये कट भी नहीं रहे कट नहीं रहे तो मैं नहीं बताए इसको तो 14 मान लो और इसको क्या मान लो 27 हुआ अब राबर 30 सेकंड का काम है वो तो रोने दोने वालों के लिए सारा दिन भी लग जाए अब मुझे आप ये बताओ ये कितना किया होगा और तेरा का भाग इन दोनों के गुननफल में देना था कि नहीं मुझे इन दोनों के गुननफल में इसका गुननफल होगा उतना ही तो इसका होगा अब देखो मैं गणना कर रहा हूं उसे देखना 27 गुणा 14 में किसका बाग दे दो 13 में बस ये मिरा ँसर आएगा इसको देख लो अभी एक कट पातो है नहीं तो गुणा करता मैं इसको 14 सन्थे क्टना होता है 14 सन्थे जया जाएगा 8 हो जाएगा पिर 9 हो जाएगा 28 और 9 कितना हो जाएगा 37 तो यहां से बाग देंगे तेर दुआ कितना होता है जब बीस होता है फिर ग्यारा बचेगा 118 और निम्मे होता है तेरा नाम 117 होता है और एक बटा 139 रहे तो पहले ही बार गाल रहा था वैसे लगा देते एक पहले में आ गया था तो अप्शन की तरह पांखे रहा करो आख संच की तरह दाओ का रखा करो और आम से कई आघ्षक्रा मैं लिए लगाओ लुगाओ कि टेसे न् हे रजह की एक राजू है एक रसे टेंप कि राजत को रटी मान लेता हूं राज्ज़ार माईंले में डोघ्री तो खम घरते गया अबिगा को आ अकेला किसी काम को आर दिन में, B अकेला इसी काम को बारा दिन में, C किसाई तासे उन्होंने इसे चार दिन में निप्टा दिया, A, B, C, तीनों, तीनों काम करें तब तो चार दिन लगे, अकेला करता था आठ में, B करता था बारा में, बारा आठ, चार को 24 पे ब्राबर कलो, तो इसने कितना किया होगा एक कराओगा तभीत चैनल अगाओ और चोई से कम चोईष बस और क्या ही करो गया है हुआ कर दोगे अब? नहीं करोगे? हाँ. चलो. एक काम को दस दिनों में पूरा कर सकता है. कौन? A. सुनना भई. B का पता नहीं है. A. B. ये तो करता है दस दिनों में. वो नों करते हैं. पांच बटा दो में. पांच बटा दो है. लखन से. देखो लखन से. कई मुझ फार्द होगे बिन्नों में आजाए तो कैसे करें बिन्नों में आजाए तो पहले से ज़्यादाइजी हो गया question वो तो बढ़ागु तमखुतम लेते हो तब गंठ हो जाता है बिन्नों में आजाता है तब अब इधर देखना इनको मैं बराबर करना छाता हूं सभको क्या करना चाता हूं बराबर आप मुझे बताना यहां को ना करों यहां को ना करों तो बराबर लेकroveं कि इस कई बक्षाओं के दो नीचे दिखता है जिन अब तो कर देते कि नहीं तो यह नीचे वाला कोई दिक्कत नहीं करता है यह नीचे दू भी आ जाता तो अभी भी मैं 10 बनाता तो इदर 10 बनाता तो 4 से गुणा कर देता यह 2 तो कटी जाता तो 2 से गुणा कर देता इस नीचे वाले की टेंसिन में तरिया करो पहले उपर वालों को देखा करो कि उपर वाले बराबर कैसे हुए यह देखा करो आप बस अब तो कर दो उसको अब आप मुझे बताओ यह एक हो गया यह चार हो गया तो यह तीन हो गया तो यहां कितना लेना चाहूं मैं 10 बटा 3 आंसर नहीं दिखा कैसे अब सब को पता है कि मैं दो से गुना करता तो पांच ही बंठा लेकन चार से कर लो तो तो इसका जाबता हुए जाए गार डास मुर्ण ने में धिका यह नीचे भी आ जयाए तो क्या ही करते है आप चले दो एक भानू है, एक रमेज है, एक भानू रमेज मिलकर काम किया गया, पर रोहित को मैividad ना यह यह रोहित है, यह रोहित है, आप अपने लखल नोगे अनुसाथ लिखलेंगे, आपने जान जाएं, संथता है यह कि यह और है ऐसी और उसकता है एक और रहाइट या हो सकते हैं या यह सकते हैं यह आंधिन यह दो पाले नो तो कितने दिन लगाता है दस दिन यह तो बारा दिन narrative अब रोहित के बारे में सुनना भानो और रमेश दुआरा एक साथ मिलकर काम करने में भानो और रमेश दुआरा एक साथ काम करने में लिए गए समय रोहित के समय के बराबर है इसका मतलब क्या है ये मानलो सबाद दो काम अकेला करता है ना तो ये दोनों मिलकर दो काम करते होंगे ये आदा एफिसेंट होगा अरे कोई मानलो तीन जणे हैं इन तीन जणों मेंसे ये दो जणे इस अकेले के बराबर काम करते हैं और सकता है कि कि आपके फॉरा लगा इस टो दोड़ों के बराबरタ एकशना समेल रहा हो तो क्या कर सकते हैं इस का कर इस का समय कर इस वह बनौगा तो तुमत ओगा लग दोसरा इट्न होगा अब देखो क्या कह रहा है वो दमेस अप इन दोनों की सम्ता निकालू में इन दोनों की सम्ता तो देखेळे अब कर दोनों ने मिलकर जितना समय लिया उतनाई से लिया इसकी समता कितने हो गई 11 अब दोनों ने मिलकर जतना समय लिया उतना अकेली ने लिया तो यह द्याराह होना चीन था कि और कुछ ओना चीन था तो देखा जो कि हम क्या चाहता है ओ ? अब रमेघ और रोहित एक साथ मिल जाएं ये दोनों मिलें तो कितने में उपर हो रोईत कितने में हो जाएंगे शोला में और इसको 60 बनाएंगे तो यहां कितना आना चीए 60 बते 16, 60 बते 16 कौन सा है इन में से चार से काटो इसको 15 बते 4, 4 तिया 12 और 3 पंदरा नहीं दिख रहा क्या कौन सा है रहे कुंदी क्योंकि साठ बटे-सुलॉरा नीचे वाला डिवीजर नीचे आता यह है नीचे वाला तुझे सुलॉ lagi दूंल इस उदर कटें उसको काड सकते हैं साइड वाला नहीं कटेगा फिर यही बगेर काटे बाग दे लिया तो कुछ रोग बगेर काटे भाग देते हैं कि क्या सरम 60 का 60 में 16 का बाभ डायरेक्ट दे सकते थे और मेरे को तो पता नहीं आता है कि नहीं आता है इस टेप्स देख लेना क्या क्या है वी और ची जगे थोड़ा नजदीक लिख देता हूं इनको और दो में आए कि वी स्काइव में करते हैं थैसने बीएंड सी किते में करते हैं थैसे आप कर रहेंगे सर्यहे सब्सक्रण और यह और यह इस में बिल्पूल आए एथा दिक अ अभिवाण हाँ अभी नाम तुमें जानता हुए यूड अधो जिसयँ केंट उपीर किसी केस्मार कोई सोनी वाला गांग्ैंग्वाला यह यह गए पर नाम तो मेरे तो याद ही कम रहते हैं मैट जान मरत पूछने के कुछ दिन सब्सकेट अपि क्या अ मेत ने राउप टैडर्ड है दखर मेर् वहार ने और प्यांगे जालती कर्षेवरेश्क ठीकर तौटे करते हैं यह थैड़िए कर डिंधाद है त्माळे सबीक आपि देते हैं भुआ हों कि व दो गाथ अजए पाथ हए देडे डेड दो रहिस डब लोगए का इक ही जास काल मान वार रहन रहर मान आप अरव आपको अपन का आप यह ताव्क नहीं कि अग्रम अगर कर दिया कर आप मान तो के वह लिए एक डूंडो देरी पार करते जा तान के ठीके के गाल रहे हैं कि बदाव भाई क्या कह रहा है कि देखो एबी कि सुनना है खुब सारे लोग लिखता हूं मैं इसमें अभी सारे कोई समय नहीं पता नहीं कौन सी चीज भूसते वो यह ए है भी है सी है ए भी हो सकता है बी सी हो सकता है सी ए हो सकता है तीनों हो सकते हैं कि परसंनने कहा A B मसला आर दिन में B बारा दिन में ABC छे में आठ बाराद चोईस पर बराबर उते हैं तो यादी हो गया होगा तो सलकान चोईस पर बराबर आठारा यह चुनुमन्नों तो डायरेक्ट यादर कुछ जा तेजा फिर मार्दू बस्चा तेही के चुक्चापी अब देखो यदि यह तीन जणे है मेरे पास इन में से इन दो को ठादू तो एक का सा उत्या तो जाता है तो इन में देखो एक बचेगा तो एक इतना बचेगा दो चार में से दो यह है चार में से एक है तो यह से इकए तो यह चीतर हो जाएगा mine और 24 बनाना ओत तो आठी चोईकश यहां आठी चोईश यहां आठी है चोईश इसमें कौन सार उने दोंडेने की बात है 28 बनाना हो तो हजार में बनाना नहीं क्योंकि आकड़े इतनी आते हैं इसमें चाड़े इस पचाश ठारा ज्यादा करें तुको यह सीनब पे तका जाए और क्या है पॉन पॉन सौ आठाट सौ आया कि तर इसमें को अधा लगा दू उत्तर हुआ डबलू चार दिन में भी और सी तीन दिन में डबलू सी तो दिन में एक डबलू है एक बी है एक सी है एक बी सी एक जगे है एक बार डबलू सी एक जगे है और डबलू कितने में कर रहा है चार में बी सी कर रहा है तीन में यह दो में बारा पे परापर कर लो चार तीया बारा 4-3-12 6-2-12 4 में से देखो यह W अठा दो 6 में से W तीन अठा होगे तो C कितना हो जाएगा C 3 हो जाएगा फिर 4 में से 3 अठा होगे तो यह 1 हो जाएगा समझ गये हैं मैंने कैसे जस्ट किया देख लेना देखी रहा होगा तो 12 में यह B कितना आ जाता बारा एकम बारा ये पूछे तो ये कितना आजा था चार सबका कुनन फर बराबर मेरे साब से समझे होंगे तरकीब जो आपको बताई है उस तरकीब आपको लगाना आता है तो फिर आप इजी तरीके से इसे सोच सकते हैं और बागि भी कई सारे होते हैं, कैसे भी सोच रहे हैं, तो आसान टोपिक होता है यह तो प्रीश्रे वाला भी आसान ही था 10-70 पुड़ निकालेंगे तो आसान ही है, जैसे मेधबड बताए वैसे इस्तियार करेंगे तो आसान है, वरना कईयों को ये भी माभारती लगते हैं कि अपने लिए तो ये भी वैसे ही है गर जाके देखा करो उसको पन्ये को चाटा करो कहीं के पास तो पन्ना मिल गया है कहीं थो 200 रुपे खर्च करेंगे तो उनके तो फाहिदा हो गया होगा कुछ इतना फायता तो तो नहीं हुआ हो गया क्या ही होगी तो इस दोस जैते हैं तो को दूने में लग जाते हैं 500 पर को और कर दुनिया में ऐसे कोई बारगाल आप अब मिलांक बारए लो बर्म भानप तक रहा है। प्रवार निकल गोगो नहीं लाग दो आप पांच करोड दीस करोड के लिए तो फिर भी निकल गया होगा कोई इतना नहीं भी वह मानलों आपने 200 रुपे की किताब खरी दी और फाइदा भी नहीं करी पहली बात तो दो सब्सक्राइब करेंगी और नहीं भी करी तो भाइसा और में तो रहेंगे आप अन्य निकलेंगा यह को इतनी बटी रिस्क नहीं है कि वैं तो भाहन सके लिए कि है इस पुटि ठीट करेवकर तो इसमें कौन सा अब नमस्की बना है आपको कि सो दोसर रुपे वैसे भी चाहे बिडी गूट का यूटी पालर उनमें खर्च कर देते हो आप एक दो दो दिन तो तो नहीं जानता भाई बताया है तो सुब नात यह सबसे पहले काज के सामने जाता है अब ऐसे देख मना तो मैं भी ऐसे ही करता रहता हूँ ये किसी काम को चार दिन में B.C. U से तीन दिन में A.C. U से दो दिन में और यारे तो वो ही सवाल है पिछले वाड़ा ये 12 पे ब्राबर करेंगे तो ये 3 हो गया ये 4 हो गया ये 6 हो गया वो पिछला ही है ये तो पिछला ही है वैसे वो डबलूर और सीर वो ही बदरे वे हैं चलो फिर भी करी लेते हैं हम इतने दूर आ गये हैं तो AC 6 है ये 3 है तो C को 3 मान लीजिए फिर ये 4 में से 3 ये है तो ये 1 मान लीजिए फिर 12 पर बराबर उने वाड़ा है 12 एक कमबर और क्या ही करें अ चलो बहुए पतादो फटावटीन एक-दो बातों को फिर ये प्रेंडि करें क्लास को बस अब दन्यवाद यह करेंगे और क्या करेंगे एक A है एक B है एक C है एक A B हो सकता है BC हो सकता है, CA हो सकता है ABC 3 हो, इतने सारे लोग हो सकते हैं इनमें से कुछ भी पूछा जा सकता है, कुछ भी दिया जा सकता है क्या दिया, this this and this 24 पे बरावर होंगे, 8 तिया 24, 12 दॉइश 24 चोईश, अब आप मुझे बताइए AB का मान 3 है, ABC का मान 4 है तो आप कहेंगे, सर वो C बच गया, वो 1 बच गया अब C का मान 1 है, BC का मान 2 है तो आप कहेंगे, सर, BB साला कितना बच गया 1 की बच गया, फिर AB 3 है और B 1 है, तो ये 2 बच गया देखो तो इससे, आराम से दिख रहे हैं और CHEA सबका multiple choice बना रहे होते हैं तो इसका answer सही निकालते हैं एक AC है एक BC है ABC साथ में है और AB साथ में चीए मज़े A B C A B B C C A A B C एक जगे ABC एक जगे तो कितना है 8 BC कितना है 12 ये कितना है 20 सब्सक्राइब करेंगे तो ये तो दस बार पांच वाले को तीस के करेंगे चाहिवा एक सो बीस होगे नहीं हां और आट वाले को करेंगे तेज तो ये 15 एक सो बीस अब आप मुझे बताईए 15 में से ये तो दस है BC दस है 15 ABC है तो C कितना आ गया 5 C के नीचे तो पांच लिख दो C तो मेरे पास 5 आ गया पिर A B ची है मुझे तो देखो A B कैसे आएगा इसमें से 15 में से ये 6 गठादू में मान लो इसमें से 6 गठादू यहां देख लो देखो तो कितना इगा 18गराइगा समय से 5-8 लो ड्वा INTBक कुछे कि यहां से थादू तो 2-8 अधन आजाए गया 5 अरब नवाल गया यह 5 खो और अब मुझे बताओ इसमें बिकितना जाएंगा चällen पो यह नट ना गया 2020 कि अधर देखू क्या हो रहा है कि बीजी बारा में करता था इस इबीज में करता था और एबीसी आठ में करता था एक इस बीज वे ब्राबर करें तो इतीनों का तो कितना हो गया फंदरान टेक्सोबीस एक 220 ये B C को आठाया मैंने तो ये A कितना आता ये यह नहीं लिखा ये 5 आता फिर ये 5 में से देखो ये आठा आथा तो C कितना आता, A क अन्य एक आता और 3 का 15 में से चैना नो आता अरह B 9 आता की नहीं चलो B 9 आतार A5 आता तो ए B कितना आता, 14 तो 14 के पाड़े में तो आएगा नहीं 120 वटा क्या कर देना 14 120 वटा 14 120 वटा 14 कटेंगे तो 60 वटा 7 60 वटा 7 कौन सा आजाता एंसर आजाता दिग्या कैसे कर रहे हैं इनको यह थोड़े थोड़े देखने आने चीए यह कुछ वैसी बाते हैं यह लास्ट कर दें यह कर दें अभी अमित एक काम को 5 गंटे में करता है जीवन और पॉल एक अमित है एक जीवन है एक पॉल है जीवन को जी माना है इसको पी माना है जीवन और पॉल एक साथ आते हैं तो 4 गंटे लेते हैं अमित और पॉल आते हैं अमित और पॉल एक साथ आएंगे तो 3 घंटे लेते हैं अकेले जीवन काम करने में लगभग कितने घंटे लेगा पीनो और अमित अमित अकेला कितना लेता है 5 घंटे 5,4,3 को 5,20 तिया 60 पर बराबर कर लो तो ये तो 12,50 60 ये 15 चोग 60 20 ती यह 60 अब देखिये आप मुझे बताइए अमित अगेला 12 में करता है और अमित और पॉल 20 में करते हैं तो 12 में से 20 तो ये पॉल कितना बचेगा 8 अब देखो पॉल को मैं 8 मानूं तो ये कितना 7 इस 15 से देख लो रहा कोई से भी देख लो अब कह रहा है कि अकेले जीवन को काम करना पड़े अकेले जीवन को काम करना पड़े तो कौन सा है जीवन ये साथ वाला तो बताओ यहां साथ बन रहा है कि नहीं साथ तो यहां साथ कैसे बनेगा साथ बटा कितने से बनेगा साथ से तो साथ में साथ का भाग देंगे तो आटो साथ तो कितना आएगा चपन तो यहां देखो लगबग कितने गंटे लगेंगे अकेले जीवन को काम पूर नांकित पूरा-पूरा इमान ग्यात करना है तो पूरा-पूरा कितने गंटे लगेंगे आठ गंटे लगेंगे पूरे दिग्या क्या करते चलो तो बाकी चीजें तो अपन next class में पढ़ेंगे समयकारिय मजदूरी पढ़ रहे थे आप और समयकारिय मजदूरी में सबसे पहले तो आपने चोटी-चोटी चीजें देखी थी starting में समयकारिय मजदूरी में आपको क्या क्या आना चीजें तो समयकारिय मजदूरी में हमने ऐसे देखा था कि आपको एक तो सम्ता का ग्यान होना चीजें सबसे पहले और किसका होना चीजें समयका इन दोनों में से सम्ता का तो अनुपात लगाना आना चीए कि इसके अनुपात लगाने आने चीए टाइम वाइम वो देता है या इसका भी अनुपात बना सकते हैं और समय गुणा समता आपस में क्या होती है इक्वल जादा तर अब तक का सार यही था कि आपको समय गुणा समता का कंसेप्ट आना चीए दो हो दो से ज़्यादा हो या कितने भी हो समय गुणा समता आलवेज क्या होती है इक्वल होती है फिर मैंने इसके साथ आप दो चोटी चोटी बात और बताई थी आपको कि मानलो किसी ने मुझे ऐसे गाऊ था कि एकेला किसी काम को 25 दिन में करता है पूरे काम को पचीस दिन में करता है तो इस बात से आप क्या समझे इस से आप ये समझते हैं कि सर ये पहले दिन कितना काम करेगा पचीस में से एक काम करेगा यानि पचीस काम होता तो पचीस में से एक काम कर रहा होता और इसे एक बटा पचीस कॉल करते हैं आप या फिर यह व्यकति चला गया कि यह कुछ बाते बॉचती हैं कि यह कितना काम कर गया और कितना यह सेच छोड़ गया तो मैं ये कह सकता हूँ कि 25 में से 13 तो कर गया होगा ये तो complete कर गया होगा और incomplete इससा कितना छोड़ गया होगा 25 में से 12 से सोड़ गया होगा 25 में से 12 को मैं 12 बटा 25 कहता हूँ ऐसे कुछ गनित बताई थी कि गनित को ऐसे कुछ read करना आना चीए फिर हमने थोड़ी थोड़ी गणी तैसे देखी तहीं कि कहीं पे आपको ऐसे भी दे दे कि यदे दो बटा पांच काम को बीस दिन में पूरा करता है तो इसे मैंने पढ़ना बताया था कि ऐसी चीजों को बगएर पहन पढ़ना आना चीए पैन से नहीं इसका मतलब है पांच में से दो काम बीस दिन में करता है तो मुझे ऐसा फील हो रहा है कि दो काम बीस दिन में हो रहा है तो दो काम यदि बीस दिन में हो रहा है तो सला ये पूरा काम को इंगित करता है तो 5 कितने में होगा तो को यदि मैं 20 कहता हूँ तो 1 को मैं 10 कहता हूँगा और 5 को मैं 50 कहता हूँगा तो complete work है वो A 50 में करता होगा वो कहे कि आदा काम तो फिर आदा काम आदे दिनों में होता है चोथाई काम चोथाई दिनों में होता है वो कोई मसला नहीं है कि वो आदा पूछे चोथाई पूछे तीयाई पूछे एक पंचमास पूछे तो यह कह रहा है आदा काम तो आप कहेंगे सर पचास का एकजेक्ट आदा कर दीजिए पचेस वो यहाँ आदा नहीं कहके एक बटा पंच काम कहता तो मैं इसका एक बटा 5 कर देता है एकजेक्ट तो दस आजाता वो ऐसी बाते हमने देख ली थी फिर मैंने कहा था कि यह बटे में ना लिखके हैं कि 30 बटा 100 और मैं इसे 10 में से 3 भी कह सकता हूं, 100 में से 30 में 300 में 300 में कह सकता हूं, यह कोई मसला नहीं है कि यह कहीं 1000 में से 300 खावा जाए रहा आप मुखा पर अभी भी यह वोई बात है, गणित में एक ईक चीज के बहुत सारे रूप होते हैं और इतने रूप होते हैं कि आप खुद थक थक्या मरी जाएंगे लेकिन उसका इंड नहीं आएगा अब आप मुझे यह बताईए कि बस में से तीन काम कितने में हो रहा है तो मुझे ऐसी फिलिंग आ रही है कि नहीं कि 15 12 में हो रहा है तो सला夫 एक काम चंहें हो रहा होगा और 10 काम 40 में हो रहा होगा मैं فəttak सेやन 40 लिख देतं पिर मैं यह कहता है कि उसका 4 काम और 10 काम Exact इसमें आगे बढ़ते बढ़ते एक सबसे important बात आई दी, क्या आई दी, एक ऐसे आई दी कि यदे ये वाली चीज, इस पूरे chapter की सबसे important बात, वो बातें तो क्या थी कि परसंद समझने के लिए आनी चीएं, ये बात तो परसंद को solve करने के लिए आनी चीएं, इसली class में कि इस चोटी सी बात की वज़े से अपने direct जांपर मार दी कि नी, लेकिन आपको ये पता होना चीए कि दो या दो से अधिक व्यक्ती किसी काम को कर रहे हों, तो उनकी समता और समय को अलग-अलग judge करें, जिनकी समता दे रखी है या परसंद में जितने tools दे रखे हैं, उनक समता कार्य को सलता, B की समय और B की समता को गुणा करें, C का समय और C की समता को गुणा करें, ऐसे ही A, B, C की, या even A या B, कोई दो लोग हो सकते हैं, तीन लोग हो सकते हैं, कितने भी हो, समय गुणा समता सब की क्या होगी, equal होगी, इस concept के माद्यम से आपने बहुत सारे सवाल देख लिए कोई भी ऐसे चोटे सवाल आपको देता कहता कि भाई P Q से दुगनी तेजी से काम करता है ऐसे कह देता तो P और Q और P Q और मैं कहता समय और Efficency दुगनी गती से काम करता है P देन ये 2 से काम करता है तो ये 1 कि स्पीड से काम करता होगा ये इनकी दखस दा तो दोनों मिलकर कितने से करते होंगे फिर कारिये की डिटेल है Q सवतंतर रूप से 36 में करता ये साला 36 में तो हम जानते हैं समय गुणा सम था तो 36 एकम 36 तो यहां भी 36 बनना चीए बारतिया 36 या आँ भी 36 बनना चीए ठार दुआ 36 कुछ आंकड़े डाइरेक्ट हों तो मैंने कहा था डाइरेक्टी फाइंड करें छोटे आंकड़ों को और कुछ आप लिखे फाइंड करना चाते हैं तो लिखे करें गणना वणना का ग्यान वगएरा हम देख चुके हैं क्यों एक काम को कितने में कर सकता है बारा में तो यहां का गुननफल क्या हो गया बारा यहां का गुननफल बारा बारा एकम बारा तो चार तिया बारा तीन चोग बारा कोई पुछे पी कितने दिनों में कर देगा तो ये पूरा काम चार दिनों में कर देगा लेकिन उसने कहा आदा काम थोड़ी देर पहले ही मैंने बका कि exact आदा कर दीजिए पूरे काम का तो चार का आदा कर देता तो क्या उत्तर आ जाता दो आ जाता ऐसे खूब सारे सवाल देख लिए इसमें हो सकता है दुगना तिगना हो हो सकता है इसमें कोई परतीसत वरतीसत के आकड़े हो मैंने कुछ ऐसे भी आकड़े बताए कि मान लो ऐसे कह दे कि 50% अधिक दक्स है या कुसल है तो मैं क्या कर रहा होता 100 एक जणा 100 समता लगाता तो ऐसे है ये ऐसे तो एक को तो मैं कितना किलो समता का मानता 100 का परसंटेज का मतलब है 100 पर तो दूसरे को मैं कितना मान रहा होता 1.500 आप कहते सर इनकी efficiency का ratio 2 is 2 3 होता ये दक्सता का अनुपात हो गया और ये दोनू मिल जाते तो दक्सता का अनुपात 5 हो जाता और according to question ए अकेला उसे कितने में करता है 18 में तो ए वाली चीज के नीचे में क्या लिख देता 18 ही लिख देता मान लो तो ये 18 दूआ कितना हो जाता 36 तो ये 12 तिया कितना हो जाता 36 और 5 के पाड़े में 36 नहीं आता है तो 36 बटा 5 36 बटा 5 को 5 से गुना करने से 36 आता है ऐसा हम सीख चुके हैं गड़ना में कि आपको क्या क्या डिफिकल्टी आ सकती हैं गड़ना में बस अब मेरे को तो सिर्फ B का बताना था तो मैं डाइरेक्टी बता दे था बारतिया 36 ऐसे करते करते खूब सारे questions देखे आपने फिर ये सम्ता उम्ता के अलावा भी हमने कुछ बातें ऐसी करी थी जिन में मानलो आपको डाइरेक्टी ऐसे दे दे कि एक जणा 9 में करता है दूसरा 12 गंठे में करता है दोनों मिलकर कितने गंठे में कर देंगे तो ये 9 हो ये 12 हो तो सम्ता का अनुपात लगाना बताया था मैंने कैसे लगाते हैं इनका गुणनफल इक वलोना चीए या इनके अनुपात से भी सोच सकते हैं मैंने कहा था इसकोर इसको काटेंगे तो 3-4 आएगा तो ये टाइम का रेश्यो 3-4 आएगा तो 4-3 सम्ता का आएगा ऐसे करकरा के वो सभी में एक सेम साही कंसेट अपने यूज करा है और उसको आपने समझा है या घर जाके 10-20 मिनट जैसे मैं रिवाइज कर रहा हूं वैसे आप घर जाके रिवाइज कर रहे हैं तो निस से तोर से हड़ का फाइदा होगा वरना बीमार तो आप पहले से भी हैं चालो ये कैसे रिस्पॉंड नहीं कर रहा तैसे पढ़ते पढ़ते कुछ 50-60 परसनों तक आ गए साहीद आप और यहां तक आ गए थे साहीद आप यहां पहुंच गए थे अब थोड़े लखन से देख लें इनको यहां पहुंच गए थे सन्नी और पावला मिलकर केसी काम को 12 दिन में पुरा कर सकते हैं या 12 गंटे में पुरा कर सकते हैं पावला उस काम को अकेला 18 गंटे में पूरा कर सकता है एक अन्य वेक्ति है जेन वो इस काम को अकेला पूरे गंडे में 45 गंटे लेता है एक सन्नी है एक पावला है एक जेन है तीन कनी डेट है तो तीनों को अलग अलग लिख लो एक तो एक सन्नी को और पावला को एक जगे लिख लो हो सकता है सन्नी और जैन को भी एक जगे करना पड़ जाए चीए कि नहीं सन्नी और जैन और हो सकता है पावला और जैन एक जगे इतने लिखने नहीं थे लें तो ये परसंद 10 सेकिंड से भी कम समय में हो जाएगा अब आप ये कह रहे हो किसा पावला अकेला कितने में कर सकता है अठारा तो पी के नीचे अठारा गन ठेलिक दें टीके सामने जो टाइम की जानकारी हो टीके सामने डिनोट करेंगे एफिसेंसी यानि समता का मामला ह वो एके सामने डिनोट करेंगे फिर कह रहा है जैन अकेला भी कितने में करता है ये 45 में अकेला करता है फिर मैं काऊंँ ये दोनों मिल जाते हैं कोर्ण सैन और सैनी और सनी और पावला अब आप मुझे बताई इनकी समता जज़ कर सकते हैं कि नहीं अपर समता का एक सिंपल इन से का अटता तो यह कितना आता नो यह 15 और चार 15 चोग 60 फिर 60 में नो का भाग नहीं जाता कि इन से गाटूंगा चहीं आएगा किसको दिखाए नो ने रेको आपको सही दिख रहा था यह कोई बात नहीं मांश्र तो भी लखने हैं आपके वैसे भी दिख गया चेत में हो हम मुझे बताओ 15 6 60 पे बराबर हो जाएंगे कि नहीं 6 को 60 बनाएं तो दाए 60 6 दाए 60 अठरा दाए 180 जेसे 15 को 60 बनाएंगे 4 पेंटाली चोग 180 हो जाएगा मैंने यह बता दिया है फिछली क्लास में यह सब को बराबर कैसे कर रहा हूँ और 15 चोग 60 या 15 गुणा बारा 180 सबका गुणनफल कितना बन रहा है 180 बन रहा है अब आप मुझे इतना बता दें कि देखो सन्नी और पावला की टोटल एफिसेंसी कितनी है 15 दो जणों की समता 15 है उसमें से पावला की 10 है तो मैं यह नहीं बता सकता यह 5 यह कैसे बता करा पूरी दुनिया को दिख रहा है कि यह दोनों मिलकर 20 में कर देंगे आगे तो कुछ करना ही नहीं है आपको यह समता एड़ेस्मेंट करना सिका दिया है मैंने कैसे करते हैं वह आप कर पा रहे हैं तो फिर सवालों को थोड़ा आसान तरीके से आप देख सकते हैं कितना इफ पूसारों को देख सकें इससे भी नहीं देख सकते हैं टाइप टू टाइप अल्लफ्हर कैसे देख सकते हैं उनको अब इस पिछले सवाल में फिर कोई और काम हो रहा होगा और इसमें फिर कुछ और हो रहा होगा फिर लपड़े होते रहेंगे अब तक आप सोच लेंगे कि आली अपने कुतमेत फिर आप भी तो जल्दी ऐसे मान जाते हो कि बस हो लिए नहाल पुरंट चलिए देखो देखेंगे क्या कह रहा है और कॉपी ते मैंरे साथ ध्यान रहे है जिनके पास नौट्स होते है वो चाह से एक रूल ला सकते हैं रूल पेंसिल रहे法 मतला रूल ही कहते हैं पर उसको वा अंग्रेजयों के वो लाद़ पैंसिल कहते हैं कोई क्या कहते हैं को उससे वो नौट्स के उपर भी चला सकते हैं उसको एक खट आखट जो भी दो तीन आकड़े लिखने होते हैं नाम उनके उनको चिपकाते हैं बस भी क्यू दो नों परसन यह चारा है कि भाई कि टने में चौरा सी दोनों मिल जाते हैं तो इककी समय इन को मैं काटने उना दो इसको चार सोगा करता है और इसको किस से ? एक सेर यह कितना आजाता stret पीन आ जाता और कितना ती patience प्र mentor ओ सकता है फिर ? अठ हाई ती हो सकता है, यहां आठ हाई सा जाता है कि नहीं, लेकिन अठाइस वाठाईस नहीं, पूचरा वो पी का पूचता तो यह नहीं पूचरा, देखो यह तौ आसानी काम था, परसन की language को पढ़िएगा, वो क्या चाता है, वो पढ़िए, यदी पी रोजाना दिन में कितना काम करने लग जाए डबल काम करने लग जाए पहले कितने किलो समता का है ये एक किलो समता वाला आदमी दो किलो समता से काम करने लग जाए तो कितने में करे ये लगभग ये पूछ रहा है तो आप तो नया लगाओ वही नया नया लगाओ लखन पी के लखन तो को बनाना तो कितना है perform लिखे बनायों को यह न लिख लेइंक लिख लेते रहे तो निया वाला PQ लिखे टो हम दो था तो तो मैंड पीड़ हो और फींए लिखा लिखा है कि अब भी माइन लो सारे अपने एक साहती है कम है थाने वाले तो फिर तोड़ा साल अगलग कर दें सेप्रेड तो बच्चों गोई से पता रहे था कि या चल रहा है इसको में चूरा सी बनाऊंगा कि नी तो पाँच के पाड़े में चोरा सी नी आता तो चोरा सी बटे के आएगा पाँच शोडा दिन तो 17 पापिच्च्च यासी लगभक कितने दिन में नहीं दिखा सत्रा दिन में कैसे रासी होता तो सोड़ा ता यहां नोट करो यहां एप रॉक्स दिख रहा है लगभग है कि दिख गयोंगे तो कली दिख गये थे तो देख लेते तो मतलब भासा तो पढ़नी आनी चीए आपको कुछ मैं बता देता हूं 150 पर एक A है मेरे पास एक B है एक C है एक A B मिलकर है एक B C मिलकर है एक C मिलकर है या तीन नोट यह दिख पा रहे हैं ऐसे कुछ हो सकते हैं इसमें अलग-अलग अपने पास में A B का मसला 18 दिन का तो मैं टाइम और एफिसेंसी समय और दख्सता चाटूंगा समय और दख्सता समय है यह 18 यह कितना है 24 और यह कितना है 34 इनकी समता का अनुपात अनुपात लगाना बताया तहां मैंने तीन जणों का है तो डाइरेक्ट लगा दो कैसे यह तो इनको अनुपात लगा लो उसको गुना कर लो यह 18 चति दूआ में तर बैंतर पे बराबर हो जाएंगे किसी को ऐसे लगता है कि मैंतर पे बराबर तो अठारा चोग मैंतर चोई तिया बैतर छती दुआ मैंतर कुछ को तो ऐसे लग जाएगा कि सर ऐसे कर सकते हैं इसको हो सकता है कुछ लोग ऐसे करें कि सर आम इसको काट लेते हैं अलग से काटना लेकिन यहां मत कांड ना क्योंकि समय तो पूरा चीह है आपको यहां दो इसको 6 से काटा 3 बार 6 से काटा 4 बार 6 से काटा 6 बार तो यह 12 पर बराबर हो जाएंगे तो यह 4 तीया 12 यह 3 जोग 12 दो समझ गे नीचे वाला अनुपात कैसे सो सकते हैं और अन्य तरकीब से ऐसा लग जोड़ा है था कि तीन जड़ों को कैसे एक वाला नुपात में करते हैं अब सुनों यदि में इन तीनों को जोड़ दूँ तीन चार तीन साथ सातर दो नो यहां नो जोड़ दूँ तो यह ABC का डबल ओ गया अरे डबल ओ गया अगी नहीं एबी सी का डबल डबल जुड़ आता मुझे आदा लिख दिया सुनना इव तीन फिर कितने में करेंगे तो यह बहुत बढ़ रहा है यहां यहां भी बहुत बन रहा है यहां ही बाता चल जाएगा कि कौनए से सेब्तर बनेगा हो सकता इक लिए स को च्टी वह इस गुणा दो लिखे इसका गुण न फलिक आन नो बता दो ली खेर फिर एबीजी का मसला निकालना था एबीजी कमान कैसे आएगा कि दोसे दो कर जाएगा कर जाएगा तो से दो करता है नीचे वाला उपर वाले से कर जाता है इधर इधर बराबर के इधर उदर होता तो कर जाता सुद्र जाओ तुम सुद्र जाओ मास्टर के मनने से पहले ही सुद्र जाओ तुम की वह वाता में त्यान ही कर लिए यह नो काटा कित्ती बार चार बार चार दो आठ सोला आ जाता है कि नहीं है भी सी कमा चलो ही दर सुनो कुछ बच्चों के थोड़ा अलग तलग हो जाता है यह से बटे में आता ही क्योंकि उन अनुपात होता है ना अनुपात ही दर सुनना दो अनुपात एक होता है उसको आप चार और दो भी लिख सकते हैं इसको डबल कर सकते हैं सेम संक्या से गुणा या भाग कर सकते हैं परतेक पत को यदि किसी को ऐसे लगता हो कि इसमें मेरे सूट नहीं हो रहा तो इसको डब दबल हो गया तो हादा करेंगे उसको अभीगे अब तो मेरे जिसाब से आपको कुछ करने की आउशक्था बची नहीं यहा नो गया यहां चार हो गया यह आठ लेकिन अब बेंटर नहीं होगा अब किसका उगया अठारा अटे इसको करेंगे रूदन नो गुणा कुछ करेंगे तो नो इसको काटेगा दो बार तो आर दूरा कितना आता आब एबीसिYour BBC का समय कैसे निकालोगे कुछ गड़े होते हैं वो इसको 140 रह से और बना लेते हैं तो कितना आ जा था यहाँ 16, समझे कैसे आया 16 इसको डबल कर लें आपको ऐसे लग रहा है आदा नहीं हो रहा तो और एक बात सुनो मानलो परिक्ष्या वाला तीनों का ना पूछ के क्या पूछ देता, A पूछ देता B पूछ देता या C पूछ देता तो आप मुझे यह बताएए तीनों का मामला 9 किलो है कि नी तीन जनों को 9 मिलता है इनमें से 2 को हटा दू में 8 को हटा दू तो बोलो इसको 1 मिल रहा है कि नी यदि इसको 1 मिल रहा है तो B और C कोछ है मिल रहा है कि नी इसको एक मिल रहा है तो इस साले को पांच मिल रहा है इन दोनों को आठ मिल रहा है इसको पांच मिल रहा है तो इसको तीन मिल रहा है यह समझ पाए हूंगे मैं क्या समझाना चाता हूँ अब मुझे ऐसे कहें कि यहां क्या आएगा तो यहां तो अठारा अंटे के बराबर करेंगे तो एक सो चमालीस आएगा यहां क्या आएगा तो एक सो चमालीस बटा कितना आएगा पांच आएगा इसके पाड़े में आता ही नहीं है ये तीन से काटेंगे तो 6 बार 8 चीगे अर्टालेस समझ पाये होंगे कोई सा भी निकाल सकते हैं जरूरी ये नहीं है कि तीनों काई पूछे जरूरी ये है कि इसमें से कोई सा भी पॉर्सन पूछे चल गया पता ये दो दो के में कैसे जज़ करना है अब आप इस पॉर्सन को देख सकते हैं तो सोनल और अर्जुन मिलकर एक काम को सताउन दिन में कर सकते हैं एक सोनल है एक अर्जुन है एक रोहन है फिर कह रहा है सोनल के साथ अर्जुन हो अरजुन के साथ रोहन हो रोहन के साथ सोनल हो और तिनो यही रहा पिछले जैसाई कोशन है मैं समय और efficiency समता का idea लगाऊंगा तो यह परसंद बहुत इजी तरीके से हो जाएगा पहले तो समय की detail क्या है सोनल और अरजुन 57 यहां मैं 57 डेज लिख देता यहां 38 लिख देता same next यहां भी 38 ही लिख देता मैं और मैं समता सोचता समता सोचना बता दिया है मैंने फिस्वी क्लास से नहीं भी पता है आज ही आए हैं तो भी थोड़ी थोड़ा गोर से देखें इस चीज को कि क्या कर रहा है टीचर आपको एक ऐसा नम्मर सोचना पड़ता है जो इनके तीनों का multiple equal कर दे और इनका अनुपात सोचना पड़ता है तो देखो यह तीनों किसी चीज से कट रहे हैं उन्नी से गुन्नी 37 गुन्नी 38 और गुन्नी 32 यह बहुत इजी था राकॉशन नहीं दिखा अब आप मुझे बताओ यह 6 पर बराबर हो सकते हैं इसे 2 मान लो इसे 3 मान लो इसे 3 इससे इसी क्वाशन हो नहीं सकता भई इससे इसी क्वाशन को नहीं सकता दिख गया होगा अब अब बढ़ाओ आपको लेसे मैसे फलाना दिखाना उनसे निकालते हो तो इसमें इसका पॉंच कुना टाइम लगता आपको अब आप मुझे बताओ तीन नो का जोड़ेंगे तो तीन और तीन चेहर दो आठ लेकिन आप कहेंगे करके वह जोड़ी रख दे मतरव कि समझे वह चार कैसे लाया अब देखो यह मुझे चीह नहीं लेकिन मैं निकालूंगा साब क्यों निकालूंगा अभी अभी मैं नया नया हूं तो सारी चीजे जानना जरू रही है यह ऐसे दो है और तीन और चार है तो मुझे बताओ यह आर दो है कि नहीं अब यह दो है इन में से यह तीन है तो एक कितना हो गया एक हो गया और यह भी कितना हो गया एक हो गया नहीं दिखा और अब मुझे बताओ यहां सत्तावन दुआ है तो यहां भी सत्तावनी यहां एक कम तो 57 का डॉबल आएगा 572 एक सो कितना होता है 114 उता बताया शता 172 यह भी कितना है गादी यह तो पूच नहीं रहा पूच नहीं रहा लेकन मैं एक सेक्ट में निकाल सकता हूं इसको वैसे इसकी जरूत नहीं थी, मुझे तो वो 4 की जरूत थी बताओ ये 4 इसको कितनी बार काटेगा गुनीस बार, फिर गुनीस पार काटेगा की नहीं या किसी एक जणे को गुणा करके बराबर कर लें आप कहेंगे सर, 38 गुणा 3 बराबर 4 गुणा 3 नो तो मैं 4 से काट रहा हूँगा उसको, तो 4 से काटूँगा तो ये 4 नीचे आजएगा फिनो में से 4 नीचे आएगा तो ये 19 बार कटेगा, ये 2 बार 57 का अदा करेंगे, तो 56 का अदा तो 28 होता है और 57 का 28.5 हो जाता, मेरे इसाब से निकाल सकते थे और एक-दो कलासों से बैठे हो, तब तो मेरे इसाब से कोई दिक्कत सली के की है ही नहीं सारी बातें बोल चुका हूँ मैं, सिर्फ अब तो सवाल दिखा रहा हूँगी, सवालों को कैसे गहेंगे सवालों में, डाटा बदलता रहेगा, हर बार देख रहे हैं, कुछ ना सवालों में, कुछ ना कुछ पार्ट बदल रहा है, कोई बासा बदल रही है, कभी दो का देता है, कभी तेन का, कभी एक का, कभी सारों का देखो देखें क्या कह रहा है इसमें क्या चाहरा है हो एक A है, एक B है, एक C है C कहा है, A, C, E है, B नहीं है C है, E है, A के साथ में C, C के साथ में E और A के साथ में E, या तिनो तिनो का इपूछ रखा है बताओ, एक जणे के नीचे क्या लिख दो 120, A, C के नीचे तो C के नीचे कितना लिख दो, 80 और इसके नीचे कितना लिख दो, 160 आप देखो जिसको सम्ता सोच नहीं आती है सम्ता, वो इस परसन को डाइरेक्ट ही कर देगा सम्ता कैसे, सम्ता का अनुपात लगाना है यहां, 4 को 3 से, 16, 38, 40 अब 3 का निकाले, 6, 4, 10, 3, यहां क्या होगा? 13, लेकिन 13 तीनों का नहीं है यहां, 13 का कितना करना पड़ेगा? आदा, लेकिन मैंने 13 का आदा थोड़ा 8 पटा रहता है 13 के आदे से भी जा सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है, 13 के आदे से भी कोई बच्चा यहां भी करना चाहता है, तो यह सही कर ले वो क्या कहेगा? कि सर, इसके बराबर होगा यह होगा कि नहीं? कोई से एक जणे के बराबर कर लें 160 गुना 3 के बराबर क्या कर लें? 13 बटे, 2 गुना 3 अब 2 तो उपर आएगा, काट मंद्र नहीं उपर आएगा और 13 नीचे आएगा, तो इसको गुना कर दो, तो 160 को कितने से गुना कर दें? 3 और 2 से गुना कर दें, और नीचे 13, अब कट तो रहा नहीं गुना ही करेंगे, तो यह चिक गा, 960, 960 में कितने का भाग देता? 13 का, एक तो यह, यह मैंने का आता कि इनका बटवारा करना होता है, इसको डबल-डबल कर लिया करो, जिससे यहां 13 रह जाएगा, यहां 6 हो जाएगा, यहां 12 डबल भी कर सकते हैं, वहाप पूची, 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 चले, चले यह दो बटवाई क्या कह रहा है, अट से निकार दे, एबी पांस दिनों में, बी-सी-आड दिनों में, सी-सोडा दिनों में, समय गयात किजिए, जिसमें तीनो मिलकर किते में कर देंगे तो देखो वो कह रहा था A B एक जगे है B C एक जगे है C एक जगे है तीनो डायरेक्ट कर देता हूँ मैं तो इसको ये 5 में कर रहा है ये कितने में कर रहा है 8 में ये कितने में कर रहा है 16 में अब देखो यह तो 16 पे बराबर हो जाएंगे लिए 16 पंजेटा सी हसी पे बराबर कर लो इसको सोला मान लो इसको 10 मान लो इसको 16 पंजेटी सो जाता यह 31 बता कितना आता 31 बड़ा 2 समझ गए 3 में 6 जणे हो गए थे तो आदा करेंगे उसको या फिर इसको 32 लिख लो इसको 20 लिख लो इसको 10 लिख लो और इसको 31 लिख लो फिर अब मुझे पता है किसी एक जणे के बराबर कर दो गुणा में इसके बराबर कर दो तो 16 गुणा 5 गुणा 2 बटा 31 बराबर 3 बस 160 में किसका भाग जाएगा 31 का पाड़ा बोलना बताया हो है सबको 30 का पाड़ा होता है 30 के पाड़े के आसपास 30 का पाड़ा बोलते चलो 3 का पाड़ा आता है वैसे और एक एक जादा करते जाओ दुग्गे में 2 जादा कर दो तिग्गे में 3 जादा कर दो 4 जादा कर दो तो 1500 तक जाएंगे वहाँ 160 में किसका भाग देंगे अपन 35 होता है 500 साइड में लटकेगा इसके 17 आ रहा है या आएगा नहीं इसके 14 है और कितना बचेगा फिर 1500 पच्पन होगा पांच बटा 31 बचेगा देख लो पांच बटा 31 आद में ये बचेगा बी ओप्सन देख लिया काई कंडूरे चैन अड़ी का चाहिए तो अड़ी का निकाल सका जाप हाँ ये अकेलो चाहिए तो इमासू इब इगठा हो जना सी आओ लो भी सी गठा हो जना बांकी समता समता ये रिक एक सेकिंड में बांको आंसर आई बस आप परसन में टारगेट रखेंगे टाइम और समता में से क्या दिया है उसको डाल और बाकी जो समता लगानिया उसको लगाओ खट से निकालो कई बार बच्चे क्या करते हैं उनका पता नहीं क्या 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 ही करने लग जाते हैं तो फिर उनको रूडी जाती है पूरी जिंदगी काम नहीं आता है कार्य के दो परसन भी नहीं आते हैं पूरा तो मालो मेरे को भी नहीं आता मैं बैसे गोले देता हूं गणित मेरे को भी नहीं आती है पूरी और पूरी आती क्या है वो डोड जितनीक आती है चैप्टर चाल दो करा था तब उसके नीचे एक न्यूटन का कोट लिखा हुआ था कि अपन जानते हैं वो बूंद के बराबर है और नहीं जानते हैं वो मासागर के बराबर है वह तो नहीं लेकिन बूंदी नहीं जान रहे है उसकी दुख तो इस बात का है लगाओ देखें क्या हो रहा है अब की बार B अकेला चीए सहा B अकेला निकाल सकता हूँ तो क्या हो गया A B B C C A 3 खटागट खटागट लिख दो ये 12 में ये 8 में और ये 6 में 24 पे बराबर होते हैं खूब करें कलिकरें 12 दूआ चोईस, 8 तिया चोईस, 6 चोगा चोईस एक उननफल बराबर होते हैं खट से ही 100 दो, 3 नो का 7 और 3, 9, 9 का आदा करेंगे क्योंकि 2 दो के हो तो आदा करने से आएगा एक एक क्यों होते तो जोडने से आजाता, आदा नहीं करना पड़ता अम मेरे थोड़ी जमीन नहीं गया मैं यहान नो लिखाओ, क्या करूँ? तो इसको डवल करूँ आ ? लिंहान यह दो क्या कर लिखाओ, इसको डवल करूँ आ है, इसको अफ़ादा दो का आपन larまだ थोड़ी ओटा तो इतना ही निकार ना बार चोग गर्पारीस तो अउर्तारी से कम एड़तारीस。 एक सेंड में कर देगा फिर दो देखो देखो मैंने क्या करा, इक गँग गया होगा, बी कैसे फाइन करा, मालो ए पूस्ता, ए पूस्ता तो मैं बी सी को घठा था कीनी, 9 में से 6 गट आता तो ये कितना आता तीन तो ये 48 कैसे बनता शोला थी 48 मुझे सी पूसता तो 4 गट आता उसमें तो ये 5 ये 48 बटा 5 आता 48 बटा 5 लिख देता उसको मैं और 5 के पाड़े में 48 नहीं आता तो 48 बटा 5 लिख दो और क्या ही करोगे हाँ ही आगया अब तो ऐसे लगने लने घ Against Beta 2 बराफ रजाया है तो आने लगे है कि ओर देखो अब ईबी चिए बी बीच इसी और लेर् ओ अबीची इसी दो यह आपको बटाएंगे तो जाके तीनों का आएगा अब आप मुझे बताओ इसको गठाने में थोड़ा रहेगा कि नहीं देखो इस तेरह को साड़ी छे भी लिख सकते हैं कई आदमी है से लेकिन यह थोड़ा मस्ला पॉइंटो मेर ऐसे आपको डर लगता है कम गणितान आपको रिकमेंड करूंगा इनका डबली कर लें उसको तेरह बटादो को इसको डबल करेंगे बारा आठ चैनल यहां तेरह हो गया तो देखो आप दिख गया होगा वह तेरह बटादो के कैसे अठादिया मैंने अब लगा दें इसका एडिया क्योंकि साला साथ पर बराबर से हमें यदि आप समयकारिय को जानते हैं तो और लपड़ा दफड़ाई जानते हैं तो इस सिट अप नहीं हो सकता फिर कई बार ऐसे हो जाता है कि परसनी मूंड में देने को बगता है अन्नोर बोलता है और फिर देखते ही हुआ हुआ के भी गया होगा क्या कर रहा है तो मैं तो जब भी इनको सॉल करता हूं तो ऐसे देखता हूँ कि बहए इनके सम्ता अमतार इनका एड़ेस्मेंट कर ले और देख ले देखिए क्या कह रहा है एकेला इस काम को कितने में तर देगा एकेला एकेला मुझे एकेला चीहे अब पूरे नहीं लिखूँगा मैं जितने चीहें वो यह लिखूँगा एसी दे रखा है और एबीसी तिनो इतने ही चीह है, मुझे तो A B किते में दे रखा है, 10 में, 1, 12 में, 6 में, ये 60 पे बराबर होते हैं, 60 पे, 12, 10, 6, 60 पे होते हैं, तो इसको 60 कैसे बनाओ के, 12, 50, 11, 60, 16, 16, 25, 21, 21 का आदा करना पड़ेगा, इसको 12 कर देता हूं, इसको 12 कर देता हूं, इसको 12 कर देता हूं, इसको 10 कर देता हूं, इसको 20 कर देता हूं, इसको 12 कर देता हूं, इसको 12 कर देता हूं, इसको 20 कर देता हूं, इसका डबल होगा, 120 बटा 11 इसको गुणा करने से 120 तभी आएगा जब 120 बटा 11 और ये उत्तर लगा देते आप तो मेरे इस आप से हो जाता दिग गये होंगे कैसे कर रहा हूं मैं उन सवालों को इस से कम गंड़ना में कैसे भी नहीं कर सकते आप चाहिसा आप कितने भी तोपची से पढ़के आया हों चाहिसे कितनी भी टक्टेस करी हो आपने इस तीग गंड़ना आप जानते हैं तो आसान से आसान फेज में वो सोलो जाएंगे मज़्धुरी हमेशा संथा में बठती है इस चीज को द्याएं मज़्धुरी किसके अकोर्डिंग बढ़ती है संता के जो काम करने वाले हैं उनके लिखनों के साबस्दूरी दी जाती है कोई काम करने सब्सक्राइब समय कि चपेट में आके आप मजदूर भी बन जाएं तो कुछ दिन मजदूरी करें वहां ध्यान दें observation करें चीजों को सीखें ठेकेदार बन जाएं थोड़ी दिनों में इकटा कर लेगा पांस साथ लोगों को ठेकेदार कई मजदूर बनते हैं और मजदूर ही रिटाइड होते हैं कई मजदूरी से सुरुवात करते हैं और ठेकेदारी से रिटाइड होते हैं उनमें फर्क होता है कई आप में से भी कांस्टेबल की तयारी कर रहे हैं कांस्टेबल बनके एक है बस गंगा ना लिए और कांस्टेबल से ही रिटाइड हो जाएंगे और कई सारे ऐसे हैं जो बनेंगे तो कांस्टेबल कई कई रेटाईट हो सकते हैं कोई इजी ऑई जी से भी हो सकते हैं ऐसे हो सकते हैं कं मोटे हैं वह लेकिन कई लगते ग्रूप लगिसी में है रेटाईट फेर ड्र मोम अई वह के से हो प्रक्रेंव ऑड़ेले से अचे महिंड Sum पहले को आई से थी वह तो पुरी हुई नहीं अभी एक बार से में से मिना गाया बैए चीता अच्छा शॉसाथ सो बच्छे थे उसमें तो मैंने इसे हाथ करवाया क्या आप मैं सक्कितने लोगों ने बच्छ पन में सोचा कि मैं डॉक्टर बनुगार तुम बन गई कि मैं सो सोचा एक भी आदमी ने आथ नहीं उठाया किसा बिलकुल मैंने ऐसा सोचा और वह काम मैं अब कर रहा हूं नहीं समझ रहे हैं जैसे आपने चोटे-चोटे रहे थे हैं तब इस रहता है कि मैं तो चिलगाटी उड़ाओंगा बढ़ा और अब उसे उड़ा रहे हैं और कु अगलाना बढ़ां अगार फलाणा इंबन गया ऐसे मतरफ को रहता है कि शुर्व में बंदूप कर रहता है कि मान तो गैंग्स्टर बनुगा फिर धूंगे आप आप तो वो तो किसी के साथ हो नहीं रहा, अब तो क्या होना है, वो मजबुई वाला हो रहा है, तो उसमें तो कुछ भी कर लें, फिर क्या ही हो रहा है, भी जो उपसंद था, वो नहीं मिला, तो फिर जो मर्जी आए, जो मिले, फिर क्या ही फरक पड़ता है, कि और गाओ देखें क्या हो रहा है एक एक बी है ये 21 दिनों तक मजदूरी देगा या 28 देखो अभी इसको लगो तमगो तम नहीं लेना है मैं अशे तरण सोचता है साथ से कटता है तीन बार ये चार बार अलग से कटें लेकिन इसे अलग से कटें तो ये चार लिख दो यहा सबस्क पाइस तो यह तो यह。 तो परकोता है तो यहां रहे होंगे तो कई बारे से लगता है तो यह कुछ तो कैसे लगनों किया है सम्मे अलग लग परकोता है मेरे में तो भी लखन पवेदा है नहीं है रोज ममी कहती है कि मैं मर जाओंगी जना ते रुकाई वेलो आल ते रमाएं लखना आया है कुछ रोज कहती है एक बार तो कम से कम चोईस गंठे में लगाव देखें ए बी और ए बी सुनना ए दस दिन में काम को निपेड़ सकता है ये पंदरा में दस ती आतीस पंदरा दू आतीस ये दो और तीन कैसे सोचे हैं हो आप जाने हम मैं सोच रहा हूँ दोनों मिल जाएं तो कितनी पांच आप देखो हैं मजदूरी बटेगी तो किस में बटेगी पांच की अनुसार बटेगी तो बताओ पांच वाले को मजदूरी दोनों को टोटल मिली है उस कारिया के लिए कुल मजदूरी तो कुल समता कितनी है पांच तो मैं पांच में ब सब्सक्राइब दो 500 पाहिसां इस दो साड़ेशास ओ और 9639 707 शक्राइब है नियुक्राइब मज़त्य उस रखनाना जमाल नहीं को आए तो इसको 40 qreza Dessa देते फिर फिर जो रेजा डीन आ गया इसे कर सकता है ये दो दिन गाम कर गया अलग अलग भी तो कर सकते हैं तो कि और सुर्अंग पर अर इसी करना शीक कि ए तो कड़े थोड़ी अप ओती जाएगी थोड़ी थोड़ी बदरेंगी सुरेश और ससी एक काम को एक एस मान लेता हूँ एक ससी को ये से मान लेता हूँ ये 11 डेज में खतम करता है ऐसे दिख रहे हैं ये तो अपने को किस में करता है दोनों ने मिलकर पूरे काम के दोनों ने टोटल काम के तो समता में बटेंगे ये रुपे समता में बाटेंगे अपने तो आप कहेंगे सर 11, 17, 17 गुना 11 ही हो गया आप इनु कटते तो है नहीं दोनों मिलेंगे तो 17, 11 कितना होता है 17, 10, 17 एक और जोड़ दो सीधा ही जोड़ दो वो लो ये टोर्तल मजदूरी है वो 28 इस बराबर 6500 है किनी आथधाइ उनके इससे बताओ मजदूरी का बटवारा करवा ले ता है आपसे मजदूरी काई में बांटी जाएगी समता के अनुपातों में बांटी जाएगी ये दिहां रखें दोनों बराबर आठे थे तो सीधा बटेगा वो सकता है ये दो दिन जादा आए ये कम आए तो फिर उसी साब से बांटेंगे बांट दोगे मजदुरी उस दुरी चलो तो बांटे जाओ भाई फिर उसको ऐसे पूस्तिया एक A है एक B है और दोनों ने मिलकर 77 रुपे की मजदुरी टोटल काम के लिए है C भी है गया C भी है तो C और मान दो इसके पास B, C, तीनों कर दो क्या ही हो रहा है उसमें ये 16 में, ये 20 में, ये 24 में समता लगा हो वई देखो 16, 20 नहीं जाना तो काटो इसको चार से काटा, 4 भार, 4 से काटा, 5 भार, 4 से काटा, 6 भार, 60 हो जाएगा, 6,5, 30, 60 पेगा 15, 60, इसे पंदरा मानो 12, 50, 60 और 10 बार 240 पेगा उजाएगी टीनों को जोडें, तो कितना हो जाएगा 27, 30 हो जाएगा 37, 30 हो जाएगा, 37 आपको यहां लगाएंगे उदासी आएगी काई को वैसे भी मुझे पता है कि वैं मैं कई बार यह जानता हूं कि तुम नोकरी नहीं भी लगे माल लो जाएगा कि लेगा लास तो मतो हूँ नहीं लगीं क्या हुरा है बढ़ते रहो हस र्गार वैसे बागैर सीरियूस हो और रखो कि अब सेदेगी रखो तो क्यों तुम्हें सारे गरवाले टीचर सब यह कह रहे हैं सीरियोस जाओ मर जाओ नींचेंग को त्या हो तुम मैं का नींचेंग को चाहँ करी करीं तो बाहित Fifa कि नींद भी लेवो हसो भी रोभी खेलो भी ले मेर से और जिंदा रहो अब मुझे बताओ इस मजदूरी को काई में बाटोगे 37 में सुनना इधर सुनना कई कई बच्चे हैं वो मेरी बातों को कम सुनते हैं 37 777 होता है 7 गुणा 111 मैंने बहुत बार ये कह दिया कि 37 कहीं पर दिखे तो ये अवश्य सोचना कि 111 को 3 बार काटता है यदि इसको मैं 777 डिनोट करता हूँ तो एक बराबर किता होगा एक केस मैंने डायरेक्ट भाग दे लिया है आप इस बात को जानते हैं तो अब आप मुझे बताए एक बराबर एक केस तो सी के मूंड में कितना फोड होगे 210 किसका चीए उसका ही निकालना बी का चीए तो 42 रुपए और दे दो इसको इसको इसका दाए इतना होता है तो दो रुपए दो बार 42 और दे दो उसको तो 210 रुपए और 42 कितना होता या गुणा कर दो 21 गुणा बारा एक कांग के एक ही जगे बाहर गाल रहा है जहां दो समता के अनुपात में बाटेंगे आप उसे यह तो खूब सारा बाटना सीखते हैं अपन अनुपात में खूब सीखेंगे सीखा भी है सीखेंगे और जैसे भी इनको तो जिनको एक कम बाटना आए वो अनुपात को मेरे से लखन से सीखे दिख गया चला तो फिर इनको बाटो आप इनको बाटें आप गुनिस सो रुपए के मजदूरी को A और B में बाटना था दोनों में प्रें बाटना भीалист इसको कितना रुपया मिलना है 20 डी ने चे हैंट लगा दिया पिर और एक बड़ाबर क्या हो जाता पचास एक बड़ाबर पचास होता हो तो बताओ एक ओ कितनी रासी है तो पचास-पचास के बीस नोट वाँ आपके पास तो हजार रुपए हो जाते हैं फिर तो एक एरासी चीए तो मैं कुछ नहीं करता बीस को पचास से गुणा करता है गुणा मेरे से करवाओगे कि इतना कल्डा गुणा भी महीं करूँ क्या तुमारे लिए उत्तर ही लगा दे ना तो मजदूरी बनोगे वनना यह हाँ तो तो टेकादार ही है समझ गए मजदूरी कैसे बाठते हैं अब परसनों में क्या भी लिखा हुआ आ सकता है वो देख ले ना लेंग्वेज को टेस्स करना आपको आना ही छी पुछ मैं भी कोशिड करता हुं कि तरह-तरह कि है《इसे अगया अप देंव और यह मैं नहीं बताऊंगा यह मैं नहीं बताऊंग cable आप इसले दो चार गां टेपर आया उसमें यह चार में से 3 काम 15 में, 3 15 में, 1 5 में, 4 20 में, 1 के नीचे 20 लिखना है direct, without using pen paper भी 5 पटा चाह, 5 पटा चाह समझतो, 5 पटा चाह में से 5 25 में, 1 5 में, 2 के नीचे 30 अब यह बस अपन नहीं आती थी तो परसंद था 10 से किन का, ज्यादा ही लग गई 10 तो अरे यार, इसको भी, मैं ही करूँगा कि 60 पर ब्राबर होते हैं, 20-30, काट के भी करें तो 2 और 3, यहाँ 5 आ जाएगा, 12-50-60 हो जाता, पूरी दुनिया जारती है अरे सबका गुननफल 60 बनता तो 5 वाले का भी 12-50-60 नहीं बनता क्या, बनता हो आरा हम से नहीं दिखा, यह पहले पढ़ाना चाल लू करा, उस दिन बकाता में सबसे पहली बात यही बकी थी, कि यह 20 कैसे आता है और कल भी पढ़ाना चाल लू करा, लास्ट कलास में तभी यही बकी थी, और आज भी बकी थी, कि आप इसको देखते ही पहचान जाएं तीन बटा चार नहीं कहते हैं, इसको चार में से तीन कहते हैं, तीन बटा चार पढ़ोगे तो लफड़ा हो जाया चलो अब मेरे हिसाब से यहाँ कोई भी दिक्कत नहीं होनी चीए आपको बच्चों किसी बाते हैं यह परसंदों फिर बच्चों किसी बाते हैं दो में से एक काम पांच में तो पूरा काम दस में फिर बी का देखो पांच में से तीन काम नो में 3-9 में तो 1-3 में 5-15 में C में 3 में से 2-8 में 2-8 में 1-4 में 3-12 में 3ों को 60 पे बराबर कर लो 15-60, 12-50, 10-15, 15 3ों मिल जाएंगे, 3ों मिल जाएंगे तो 15-60, 4 में हो जाएगा यह रहा इस पॉट्टो को देख लो गुणा भी करने की जर्थ नहीं है उन दोरों में कुछ मैंच हो रहा है गुणन फल बराबर होगा सबका यदि सबका गुणन फल बराबर होगा तो मैं देख के बता सकता हूं इतनी चोटी बातों को तो कि आ गई कि अधर निवाद की फिलिंग इसे जाननी लगए हो पांच में से एक बारा में तो पी बारा पंजे साट में क्यों एक में आठ आठ चीगे 48 पी और क्यों दोनों मिलकर इससे कितने में कर देंगे आप देखो आपको ऐसे लगए मैं 60 और 48 को सही से नहीं जाना था तो फिर आपको क्या करना होगा इनको काटना होगा 12,50,60,24,40 12 से काट दिया इसको 4 मानते इसको 5 मानते इसको 9 मानते इसको 8 में से नहीं चला के कारता, तीन से समद दिवीजिबल था 20 रा,88 में 3 का भाग देता, अन्य को 8 में 3 का वाग नहीं देंगा, Testing कंसको नहीं दिख रहा, lanes 2 18 में 3 का भाग नहीं देऊंगा, चलो सी में नहीं देना आता है, 60 में तो देना आता है आपको, और फिर 20 में देना आता है, 60 में तो 20 बार, और 20 में 6 बार तो पूरा जाता है, और दोर बचता है, लखन से देलो तुम, लखन से, ओप्सन नहीं दिख रहे हैं कहयों को, कहयों को नहीं दिख रहे हैं, एक बात थोड़ी थोड़ी ओर द्यान रखा करो आप परिक्षाओं में खेर वो सही नहीं है बोलना भी सही नहीं है लेकिन फिर भी मैं बोलूंगा जबी भी ऐसे option आएं ऐसे मिस्सर भिन में जबी भी तो इसको side वाले से गुणा करके इसको गुणा करेंगे तो इकाई अंक 0 बनने वाले को पराइटी दें कभी माइनस मार्किंग भी होर आपको परसंद नहीं आरा हो तो क्या गणना करेंगे जैसे इसको गुणा करा च्यार तीया बारा तीन बने दो बनेगा एक अई पर और दो कितना च्यार बनेगा इकाई अंक कितला से यह 25 25 और 4 गुण अंटीस में नो बनेगा यह पांदुआ 10 सारे को गुणा नहीं करना दस और 4 कितना 14 का चारी बनता यह चैति अठारा दो बीश इसमें जीरो बनता है इक आई अंक पे जीरो बने उपर गुणा करते समय यह दिकरी माइनस मार्किंग नहीं हो आपको लगा के याना हो की भगते बगते इन 4 में से कोन सा लगाँ अब की बात है वैसे यूज नहीं करें वैसे नहीं करें वह वह व आजयाय है इनको पंड़ पांच हो इनको बहुत आसान चीजहें है वे में से प्राण फॉब और सधता हौन उंब नौन थो गरशे प्रक्रें अ दस का क्या करो आदा काम आदे दिनों में करते हैं ये कि तेक सम्झाओं मैं कई उने दस लगा दिया सुद्रों सुद्रों ये भी दिख गए हुगे तो आसानी ये जैसे कल पड़ा था वो ही काम है बस इसमें बासा बदल दी बासा को पढ़ना बताई दिया आपको कि गनित को कैसे पढ़ते हैं जहां अभी एक बटा तीन दिखे उसको हमेशा क्या पढ़ना है तीन बटा एक पढ़ना है पूरी गनि go6 है करता है तो दो हमें करता हुगा अर्थ पार छोएपकी दोनोडों सुधर्टा हो टो यह को यह कट़र बटाए होंगे अर्थ में ऑल ặाच हमेसे 5 अब यह कि हाम हम्धीत में तो यह कितने में करता हो कुई है तो अच्छिस में अब यहां देखो कोई आप इन की बात ही निया जिसने समय सम तक पताए तो पेन के लागा किया लिखेगा लिक आकिर नाइस इसमें भी लगाते रहे जाया कि धर बाया किसे आ रहे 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 पलगा है इसे चीजों को भी कि दिन बाताओ क्या करे रहा अग्राइन का मतलब देगो आप कुंझ आप 155 में करा तो फिर पूरा काम नीचे वाले कंभानेगे तो चार दिनों में करा कि नहीं टीनों Library पिर अगले दो दिनों में 2 दिनों में दस में से तीन काम करा 10 में से 3 काम 2 दिन में करा सुनने 3 बराबर 2 आया तो एक बराबर 2 बटा 3 आया convenience 20 बटा 30 10 से गुणा करेंगे तो यह कितना लिख देते हैं B और C दोनों मिलकर करेंगे 20 बटा ये 20 बटा 3 के से लाया वो समझ लेना इदर क्योंकि ऐसे कोई जर्री नहीं है कि दोसे पूरा कटने वाला या जाए बगेर कटने वाला भी तो आ सकता है बगेर कटने वाला है तो नीचे बाग दे लेंगो तो एका जाएगा फिर जितना है उससे गुणा करते हैं सीधा ही हम मैंने काता है इनकी समता सोचने के लिए इस तीन को भूल जाओ बीस को और चार को बराबर करो बीस पर हो जाएंगे तो इसको तो पांच ओक बीस और इसको तीन से कुना कर लो यह तीन कर जाएगा देखो बीस बटा तीन को बीस कैसे बनाते हैं तीन से कुना करके बीस आप आप चलो देख लेना कुछ इनके सर लिख रहना उसमें लिख भी रखे हैं उसमें फिर सो लॉट्स तो वेसे किसी को देते नहीं है हम कमी देते हैं यहां तो देख लेए कि वेज़े से मैं पढ़ाता हूँ वो सोलिशन में हूँ कि बताओ यह सब जानते हैं एक बटा पांच इनको क्या ही जन्व हमें एक में पांच 15 में एक इतने में कर देगा 15 में बी कितने में कर देगा च्यार में से कि अपांच आपको चक्कर कट आए फिर और यह सई पनाय यह में बहुत दो फबले पढ़ा दिन अब बतादी तिन अब सिस्टम में ही यह को जिन्ध के में आप एक बटा चार मत पड़ना चार में से एक पड़ना कि चलो तो कि यह बताएं आप A है वो 7 दिन में 100 में से 20 काम कर सकता है 1 बटा 5 काम कर सकता है तो A 35 में 35 डायरेक्ट देख लिया उसको मज़ा आ गया ऐसे मान लो परसन नहीं दिका 27 दिन में 27 दिन में 1 में से 4 काम करता है 100 में 25 है यह 100 में 25 को कहते हैं 1 बटा 4 तो 1 7 दिन में तो अठाइस में, ये समझ गया हूंगे आफ फिर एक साथ मिलकर काम करते तो साथ दिनों में कितना काम करते थे, अभी तो पहले एक साथ मिलेंगे तो साथ से काटो ये पांच बार, ये किते बार चार बार, आप कहेंगे सर ये चार, ये पांच दोनों मिलते तो क्या सवास नो भी साथ दिखने लग गया आज कल दे गया हम मुझे आप बताऊ वह से कहता तो पेंती चोक कर देते अठाई पंजी कर देते दोनों ऐसे कर देते कर देते कि नहीं लेकिन वो कह रहा है कि दोनों मिलकर कितने दिन साथ दिन और दोनों मिलकर साथ दिन तो साथ दिन में देखो पेंती एक सो चालीस काम होता रेक सो चालीस में से कितना काम कर देते साथ दिन में ये करता साथ दिन मिठा इस और ये कितना करता पेंतीस अठाईस और पेंतीस कितना हो जाता । । कुन्- से गुना करो ख्यारी सब्सक्राइब उन्मर हाँ छाए, तो ऐसे करके इसे किस्मीकन वर्ट होता है? परतीसद में. हमें इसे साथ से काट रहा होता, साथ निम्मे होता है, साथ दुग्गे होता है, बीस पंजे होता है, 45% वर्क होता, देखिए, परसन इजी है, लेकिन भासा देखिए इसमें, जिसको 20 पर 30 उनको पढ़ना नहीं आता, तो वो छोड़ के ही आता, अरे ये तो 35 रटा, इस कैसे आया है, ये तो समझ गया हूंगे, रोज समझाता हूं आती, 30% इतने में तो क्या से करोगे, ये तो छोट इसी बात है, ये आप नहीं जानते हैं, लखन से ही पढ़ रहे हैं, चले अगले पर, यादा निवाद करें, अब निवाद ही कर दो, जी बन्यवाद ही करेंगे, अब तक देखो, फरसन है आएसे हा रहे थे, जुन में A आ रहा था, B आ रहा था, कैसे भी आ रहे थे, जाने आने का काम कम हो रहा था, अब कुछ परसन ऐसे हाएंगे, जिन में क्या होका, जैसे A बग ग गया, पिर बार का आ रहा है, B की कोई हो तो रहे पिर कोई शी आ गया तर काई बार तीन वाहे उसमें से दोब गये को अल्टरनेट डेज में आए बारी कारी से आए जैसे ए ने शुरू करा इस परसन में क्या कह रहा है काम ए ने शुरू करा फिर एक दिन फिर बी दूसरे दिन भी आया फिर कौन आया ए आया फिर बी आया फिर आया फिर आया फिर आया बी आया ऐसे चल रहा है एक आंतरकरम में हो सकता है कि ए तो विचारा रोजन अब आगे क्या करेंगे उन कामों को प्रोसेसों को एंडल करेंगे कि यदि ऐसा कहीं पर आ जाए तो उसको कैसे करते हैं अभी तक तो यहां तक कारी बीजन करें आप देखें उसको और दीखें ज़रूर घर जाके आँखों से चाहिए से आप पैन से नहीं करें क्योंकि गण कोई आप से ऐसे कहता कि एक A है एक B है यह अकेला किसी काम को 20 दिन में करता है यह अकेला किसी काम को 20 दिन में करता है तो इस बात से आप क्या-क्या समझते हैं यह मैंने बताया कि कोई भी एक आदमी किसी भी काम को 20 दिन में खतम कर पा रहा है तो हमने ऐसे बढ़ा था कि first road, first day, यह कितना काम करेगा? 20 में से 1. और 20 में से 1 को मैंने लिखना बताया था कि इसे केते हैं 1 बटा 20 या 20 में से 1. फिर कोई कहें कि ये 2 दिन में कितना काम कर देगा? तो आप कहेंगे सर ये 20 में से 2 काम कर रहा होगा, 2 दिन तक मतलब? फिर तीन दिन तक वो कितना काम कर देगा 3 बटा 20 यह 20 में से 3 ऐसे यह सिल्शला चलता रहे तो 19 दिन में वो 20 में सब्ण इस काम कर देगा और 20 दिन में यह क्या कर देगा 20 में से 20 यानि 1 पुरा काम कर पूरा काम 30 दिन में करता है तो एक दिन में कितना करता तो मैं यह कहता कि यह एक दिन में करता एक बटा कितना तीस दो दिन में करता, दो बटा तीस, बारा दिन में करता, बारा बटा तीस, पंदरा दिन काम करके चला जाता, तो पंदरा बटा तीस कर जाता, पंदरा बटा तीस छोड़ जाता ये उननीस दिन काम करके चला जाता, तो क्या हो रखा होता? 19 दिन तक काम करके चला जाता ये B तो क्या होता 30 में से 19 तो ये कर जाता और 30 में से 11 ये छोड़ जाता ऐसे कुछ-कुछ आपको मालूम मुख जबानी रहना चीए बैंड पेपर से नहीं फिर मैंने दूसरी बात ये बताई थी कि मालो कहीं आपके पास पेपर में ऐसे लिखा हुआ हो कि ये है वो आता काम आदा या कोई हिस्सा ए तीन बटा पांच कारिये 18 दिन में करता है 18 दिन में पूरा करता है तीन बटा पांच तो तीन बटा पांच को कैसे पढ़ना बताया था पांच में से तीन पांच में से तीन काम, इसको आप ऐसे पढ़ेंगे कि सर पांच में से तीन काम, पांच में से तीन काम सला अठारा दिन में, तो तीन अठारा दिन में, तो एक कितने में, तो पूरा काम पांच मानें, नीचे वाले को पूरा मानें, तो पूरा चैपंजे तीस दिन में, ऐसे उसका हिस्सा भी लिखा हुआ वो तो मैंने पूरा बनाना बता दिया था महलो कई बार 3 बटा 5 की जगे वो लिख देता है 60% काम चोकाने के लिए आपको ऐसे भी डाटा दिये जा सकते हैं कि 60% काम 18 दिन में करता है तो आप कहेंगे सर परसेंट का मसला होता है 100 में से 60 काम 18 दिन में करता है मतलब 10 में से 6 काम 18 में करता है तो 10 बराबर 18 तो एक बराबर 3 और 10 बराबर कितना हो जाता 30 ये वो ही काम था लिखने के कई सारी तरकीवें हो सकती हैं उनका आप थोड़ा थोड़ा दियान रखें इसके बाद में मैंने आपको ऐसे समझाया कि एक सम्ता होती है और एक होती है क्या सम्य एक तो सम्य होता है और एक होती है efficiency सम्ता इसको T से लिख दें और इसको efficiency E से लिख दें मैंने कहा था सम्य दिया गया हो तो सम्य का अनुपात बनाना आना चीए कैसे इसका गुणनफल और इसका गुणनफल हमेशा क्या होता है बराबर सम्हें गुणा सम्था को कहीं भी गुणा करें चाहे से दो की चाहे से एक की चाहे से ए और बी की मिलकर चाहे ए बी सी की मिलकर सम्हें गुणा सम्था सब की क्या होती है बराबर होती है बराबर जैसे सब्सक्राइब तो तो ऑले योख कितने समथा हो जाएगी यहाँ भी तो इनका गुनन फली इसके पराबरी बनेगा 30 गुना दो के 20 गुना तीन के पराबर बनेगा यहां कितना लगाऊंगा ऐसे बहुत सारे सवाल कर लिया अपने 2, 3, K, मिलकर, अलग-अलग, किसे, खूभ सारे, अब तक यह हो रहा था, जितने भी सवाल मैंने बताए, ए सुरु में काम को सुरु करने आता था, तो काम को खत्म करने तक, साजेदार बना रहता था, खत्म करने तक वह लगातार, विरल बना रहता था, अंत तक, लेकिन कुछ परसन अब ऐसे आएंगे, जिन में क्या हो, कि काम को चालो तो ये भी ने किया, लेकिन बीच रस्ते में भी साथ छोड़ के चला गया, और फिर कौन बचा, एक कोई भी प्रोसेस हो सकता है, इसमें हजारों परकार से प्रोसेस हो सकता है, तो परसनों को तो अपन देख नहीं सकते हजारों को, सिर्फ एक कामन वे देख सकते हैं कि ऐसी तरकीबे हो तो क्या करें, जैसे ये जो परसन है अट ऐसी नम्मर वाला, इसमें आप थोड़ा द्यान से देखें, तो मुझे A और B के बारे में बताया गया है कि A किसी काम को चार दिन में कर पाता है, भी उस काम को कितने दिन में कर पाता है, आठ दिन में अकेले-अकेले कर सकते हैं, वे दोनु काम को सुरू कैसे करते हैं, एसे सुरू किया जाता है, फिर एक दिन छोड़ कर काम करते हैं, यानि एक दिन छोड़ कर काम करते हैं, यानि एक दिन आता है, एक दिन भी फिर दूसरे दिन कौण आया बी पहले दिने आया दूसरे दिन को या भी फिर टीर दिन पिर चोथे दिन फिर पोरा होने दकी यह सिल्सिलत चलेगा फरसन्ट यह थे कह रहा है बोडो इसको समझ वह क्या कैना चाहता है अब लेकिन हमें A और B कि समयर समता की कुछ डिटेल्स पता चल रहे हैं बोलो इनका टाइम बताओ ये कितने में और ये कितने में तो इनकी एफिचेंसी लगा सकता हूं मैं दो और एक ये समझा चुका हूं मैं कैसे इनको गुणा करने से बराबर आने चीहें या ये बड़े नम्मर हो तो इनको गासिलसला कौनी समंथा के साथ चलाना है यदि वह एक एता कि ये दोनों मिलकर तो दो नों मिलते तो तीन बड़ा की नहीं काम किसके बराबर और इनके गुणांफल के बराबर खाए चाह जाए से कैसे भी आए तो इनका गुणा कितना बण रहाए बोख पूरा काम 8-8 तो तो अब बताईए पहले रोज कितना काम होगा, तो अरे दो सम्ता लगी होगी कि नहीं, आट सम्ता का कोई काम है, उसमें से दो सम्ता पहले रोज कतम हो गई होगी, फिर उसके बाद अगले रोज कितनी सम्ता लगी होगी, फिर अगले दिन, फिर अगले दिन, फिर अगले दि हुआ पाइस्टा है चाहे हुआ काम करें हैं कैसे भी क्रेंद महालो ऐसे आ गया मेरे पास परसंड कि रभी कसी काम को 40 दिन सुधा उसी काम को सार दिन में कर सकती है यदि सुधा ने काम की शुरुआत की होती और उसके बाद वो बारी-बारी से एक-एक दिन काम करने आते तो काम कितने दिनों में पुरा हो रखा होता ऐसे कहता तुम्हें क्या करता एक तो रभी है एक कौन है सुधा दो ही कैनिडेट हैं आपके पास में फिर वो क्या कह रहा है रवी करता है 40 दिन में सुधा करती है इन दोनों की समता 104 समता मैं एक सेकिंड मैं सो सकता हूँ 40 और 60 120 पर बराबर होंगे 120 का मतरब दिग्गे और तुग्गे या मैंने का आता इनको अलग से काट लें 40 और 60 का अनुपात बनाएं तो पर बनाएंगे तो 20 दूआ तो को तीन के ब्राबर करना बताया था दो वाले को तो तीन से कुत नहीं करते हैं तीन वाले को दो से ऐसे इसमें क्या ही काटोगे 60 को 40 को भी ब्राबर नहीं करना आ तो मस्दूरी का काम करना परारम करो अधियंग मैं 40 गतर, 20 गतर, 10 गतर इनको तो कोई भी भी ब्राबर कर लेता है मतलब और मैंने बताया है ब्राबर करना उसके बाद गर रहा हुं मैं ये बात पहले से नहीं भी आता था तो मैंने कुछ परावर करके बताएं हैं आपको आप रोजाना आ रहे हैं और देख रहे हैं तो अब आप मुझे बताएं ये परसन क्या चाता है पहले दिन कौन आएगी सुदा यहां लखन से देख लेना शुरुआत किसने करी है तो आप कहेंगे सर सुदा पहले रोजाएगी फिर कौन आएगा रवी फिर सुदा फिर रवी फिर सुदा फिर रवी ये काम कब तक चलता रहेगा जब तक ये काम पूरा नहीं हो जाए अब आप मुझे बताएंगे ये काम पूरा कहा होगा, इनका गुननफल बराबर होगा कि नहीं इसके, तो इसका गुननफल कोई से का भी गुना कर दो, इसके बराबर होगा, 60 गुना दो कितना होता है, 120 इसके बराबर कर दो, कर दिया मैंने 120 इसके बराबर, और सुनो, सुद यह पहले रोज दो करियोगी फिर दूसरे रोज ये पिर ये इन दो तिन अब आप ये नोट करना कि ये रिपीट होना चला चलो जाए ना तब रुख जाएं तो आप ये देख लें कि रिपीट तो बार बार है से लिखते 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 120 तक तो जानी सकते थोड़ा तो पांच के पाड़े में 120 पढ़ता हो तो इदर देखो 5 गुना करेंगे 24 बार पड़ेगा 120 में 5 दाई तो पचास होता है फिर 20 बार करेंगे तब सो तायर 20 में 4 बार और जाता है तो चोई सोगा कि नी तो इसको मैं 24 गुना कर दूं तो ये कितना हो जाएगा 120 तो इदर आठ तक पूछना होता तो मैं 12 से कुना करता कि नहीं 12 पंजे सार ये दो दिन का काम हो गया मानलो परिक्सया में वह आप से ऐसे कहा होता सुनिएगा मेरी बात को द्यान से वह ऐसे कहता कि पहले दिन राम ये रवी आता है फिर चुटी रहती है चुटी का मतलब मैं 0 कह देता हूं अगले रोज सुदा आती है फिर चुटी रहती है फिर राम आता है फिर चुटी रहती है फिर सुदा आती है फिर चुटी रहती है ऐसे भी तो कह सकता है तो इसके पर आपर तो मैं क्या ही करता 120 करता लेकिन अब रीपीट क्या हो रहा है आप ऐसे कहते सर पहले रोज कांगा कितना तीन दूसरे दिनोगा जीडो इसरे दिन क्या वोगा दो फिर क्या deroga तो आप यह दिन का थेरी काम क्या हो रहा है अीइच वर एंप धूर tournaments इस बार में तो इस बार में तो east एओ इंगा देगा थानले cohortama 59 फॉर द्शू पढ़ रहा है की नहीं इस में पस यह वा content तो प्रोसेस को बदल बदल के देगां पे तुटी आ योगी यह पिचान वे दिन में भी क्या हो गया होगा 120 फिचान वे ओगा फिर यह आ जाने के बाद शुटी एगी नहीं वह पर चार चार दिन का सोच नहीं तो चौता पार्ट किसका है छुटी का है थोड़ी देर बात अ और दोच जोचिंगे लेकिन अभी इस में तो नहीं सोचना था है इसे चुटी कााम पूरा कम्प्लिस कोई छृटी नहीं थी सुटी का काम को पूरा करता है एकन तर दिनों का मतलब होता है एक चोड़ के एक डिन एक आए गया फिर भी आएगा एक उत्टरीन नेटार ऐ सबस्क्राइब तो यह पूरा काम है किती समता में होगा इसमें पूरे के बराबर ऐसे फिरह आएगा ईसे करेगा पिर इसका को यह रिपीट हो जाए वहीं पिर रुख जाए अब आप यह वह इसका पता है तो फिर थीन दो रिपीट ओक एनी तो दिन का काम रिपीट विदा इडिया लगादे ऐसा लिखता है नजदी की ए अरह दस तो यह लिक एट चला जाएंगे च्टा नमबरों तो लिख लिके भी जा सकते हैं लेकिन बटा नम्म तो लिक एलिक यह जाएं जैसे तीन दो 3 2 3 2 3 2 एष्ची सोग अयुको 23 2 3 5 15 15 20 30 कि ऐसी पाघनी कि यह पाराव कईए mm दिन के ढेघना कि जले एडिरीस तो प्राटरीम एसे काम को सोचना प्रारब करें सर दो दिनों का students two days left लगाई व लगाई वकितनी लघाई फंच लगवानी कितनी है उनके गणफ जितनी पीस तक्यों आप यह पांच पांच लगाते लगाते पचंपची इस पांच टीज होङए चैनल है डिन पी टार मतलब किया हो गया हम एक्वारा लूगतित ये एक प्र। तहीय क्या कर रहा हूं यह का लाख कर रहा हूं क bask उन् Muslims क्यूसर तक का रहा हूं है एक अभी एक वितुम है एक तो अभी हो तो मैं माले ताहूं बिन्दू को मैं भी सुख लेया ताहूं bezकट तरव टाइम दे रखा है यह चार गंठे में करता है यह कितने में करता है तो सम्ता बोलो एक से जानी से लग रही हो गया वह कॉई भी भी हो कितना भी बड़ा हो वह बारा पर जाके कर तमोज आएगा कि नहीं अबारा पर तमोज आएगा ये काम उनका गुनन फल ये तो चोट आई है वैसलिक कर देंगे तो क्या कर सकता हूँ पहले रोज कितना होगा तीन एक दो दिन में चार अगए लिए लग जाएंगे तो बताओ पांस तो बजी घए चाहिए गहां से लगेंगे आव जाएंगे सुब के यह उत्तर आ जाता यह तो रीजिनिंग की सी बात है यदि आप इसे समझ पाएं हो कि यह मसेला था है यह समथा लगानिया कैसे लगाट मेपाता है यह पता है की बराबर West High pencil आinea पार्फिंग करिनफ लगां वाधर होगा तरह्य वाइं तो दूंभार से भून केकम किसा सका करें और आ अज़से ओ गार ले पारिद Gesundheits, कि अग्र फिर शुटमात सवालों को फूर प्री प्री मैंने से वाला वास तरहां से रहें से वह से बहुत सीरियस ओने कि आवशक्ता है जीवन में अख्रीड लगने के लिए तो एक लिस नहीं है वाके माल लोग तुम्हें पर्दानमंत्री काई चुनावलन आओ किया प्रद कंडुकी किसी को लड़ाओ डानियों को गाउं को कहीं बढ़ना पर दर्शन कुछ ना कुछ बहुत सीरियस पने काम है वो तो अवर लगना है सरा ऐसे प्री मैंड से भी पढ़ता रहा तो लगी जाएगा रोज परता रहा तो समझ समझ के पढ़ता रहा उसको नौकरी मिले कि की है यह उसकी यह उप सकसे है नौकरी के लिए तो ऐसे मान लो कि लगातार पढ़ता रहा कम ज्यादा और प्री मैंड से समझ समझ के पढ़ता रहा समझ से कुछ भी पढ़ रहा है थोड़ी बहुत समझ से पढ़ता रहा रोज पढ़ता रहा वो लगेगा ज्यादा दिक कई बाहर मैं टेलो इस्विटलमबर्ती कराना पड़े या लाशी हो जाए हो सकता है दो तीन चीजें बूल जाए कोई हसना बूल जाए कोई रोणा बूल जाए कोई सुन नहीं हो जाए तो अला वो चीजें हैं यह ऐसे आगया अ मैं जा पैन पीपर उठालो थोड़ा थोड़े कोई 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 नाम लूंग के अक्सर लिखते रहो मेरे साथ साथ पहले तो परसन को पढ़ ले ना वो क्या रहे हैं एक टोपी है क्यू है आर है तो ये तो मुझे दिखी रहे हैं मैं तो कोई दिक्कती नहीं है पी क्यो a rt ye कि प cowboy कर देते हैं पचाहिब यह तोoking आ ओप पुरा काम का जा के पुरा होगा तीन सो पे पूरा होगा यह तो मैं सब्सक्र Inn भी से एक एक दिन काम करेंगे पहले रोज गरं आएगा पी पस डे पी आएगा, नेक्स डे केवल क्यों आएगा, अगले दिन आर आएगा, बारी बारी से करेंगे, फिर चोथे दिन वापस से पी आएगा, फिर क्यों आर ये सिलसिला 300 तक चलता रहेगा, ये सिलसिला 300 तक चलता रहेगा, आप क्या कहेंगे, यदि मुझे ये काम नजर आया कि यह 300 तक होगा तो पहले रोज कितना काम होगा बताओ दूसरे रोज तीन तीसरे रोज एक फिर उसके अगले रोज शे तीन एक यह सिलस्ला चलेगा कब तक है किने तक लेकिन मैंने कंथा थीना कर्मना सकते नहीं आपकी साहरों को लिखलें लिखना तो भूकी तो पहले से चुके हैं अब तक जो 80-90 question करें उनमें अब मैं direct लगाऊंगा वो सम्ता हुंता तो कि भाई वो कैसे लगाते हैं गणना वणना मैं उससे फेले बग चुका हूँ ऐसे आ गया 93 नम्मर का question एक इसी काम को 8 दिन में समाप्थ कर सकता है 20 काम को 12 दिन में समाप्थ कर सकता है यदि वो एक दिन छोड़ कर एक दिन काम करना प्रारम करें बारी बारी से और एक काम की सुरुआत करें तो काम कितने दिन में समाप्थ हो जाएगा एक A है एक B है यह 8 दिन में यह 12 में इनकी सम्ता सो चो सम्ता बताया था को ऑर 12 को ऐसे first अंबर से सγοना करते हैं यानुौकां पातु Lea कम चाहरा पूरा से सब्सक्राइब अब अरटाुके असे सब्सक्राब करते हुआँ काम को कैसे भी पूरा करवा वहा रहे कौरा पूरा हो गये वहागरे ​​ समय गुना समता का गुनान फल बराबर होगा उसके पहले रोज कौना आया था रहे दूसरे रोज भी तीसरे रोज ए फिर अगले रोज भी ये सिलसला चोईस तक चलता रहा तो पहले रोज कितनी समता लगी होगी तीन लगी होगी दूसरे दिन फिर तीन फिर दो अब मैं यह से सब्सक्राइब य है कर रहा हूं है मैं सब्सक्राइब कільки अदिनमें कितना काम विदी देन मेर हो आ ओप तर पाम वर तिसमें से पांच heck हुंत वहा फांच ही तो आ भाए तो ऊचे हाए सक hm iI आप तो सिक ही अपान मंधाक्न लेखा लगसे नवे दिन ए आएगा बीस को क्या करते हां तीन प्लस करते देगा तुस्वा इन लगेगा तो बताो ये तो आने नहीं नहीं ये सुन्ण हाँ पर नोगा अगला दसवा दिन लगत बता उसका पता पौई रूट राइख कौन सीरकों और दसवे दिन करता थ है ऑफ फी कोन आया था भी प्सका काम के ना था एक और पर था था तो दो में से पाम कहरे और दो में से इक को छह ना मुआ आता है कैसे से लिखता हूं मैं दो में से एक को लिखते हैं कितना काम करता हूं तो निचे लगा दो और चितना बumpy PR YouTube यूंढ़ नोसज ₂ इक बादा दूень को John संप्यरतियोंbbe करते आप दरिय्मिय पिछले पर सन मेरे इसमें क्या घ्रकतत में एक एक सड़ोपन पर इसको सह시고 क्या अच्छतों के मतरव इसमेरे नहीं है और तो एक दोनों दोई लटने की भी पुरसत नहीं है और वैसे भी और सी फूर्सत नहीं मिल रही तुलड़ना काहां थे रहे से और पिर मेरे कही गुछ से में तुमार भी धी यार मेंखतम हो गया फिर दस वारा देन करने पड़ें गर और गळा वाले गंट गाल देते रहे इसे तो लड़े भी भाई के डूकी दिलेंगे दो चार इसके मेरे तो डूक देते सा मैंभी सौछता है कि इसके दिंगेर या मर यह है A, B, और C तीन कैनिडेट हैं यह 30 दिन में, एक 40 दिन में, एक 50 दिन में यदि काम की शुरुवात ऐसे होती है वो बारी-बारी से एक एक दिन काम करते हैं तो काम कितने दिन में पुरा होगा तो मैं यह कहता है यह 30, यह 40, यह कितना पचास, 4, 5, 3 ही हो गए, 3, 4, 5, इनको काटेंगे तो ऐसे तो देख लो, 4, 3, 5, 20 दिना, 60 पे बराबर हो, मान लो तो 3 को 60 बनाएं तो कितने से गुना करें, 20 से 600 पे बराबर होंगे रहें, 0 तो काटी दी में इसको 60 बनाएं तो 15 चोग 60 और इसको बनाएं तो इस नहीं, 300 नहीं, 600 पे बराबर हो रहें इतने पे बराबर हो रहें, 600 पे तो यह सारा काम इनके गुननफल के बराबर कितना कर देते, 600 600 समझ भी है, मैंने कैसे सोचा, यह मैंने ऐसे कहा था दाइरेक्ट 600 नहीं, सोचो तो 30 को 30 को और 50 को काटो 3, 4, 5 हो गया, अनुफात, यह किसका अनुफात हो गया? टाइम का, तो मैं इनकी दक्सता का अनुफात कैसे लगाऊंगा? अनुफात कैसे, इन तीनों को बराबर करूँगा, तो 60 पे बराबर होंगे तो इसको 60 बनाऊंगा, तो 20 तीनों को बराबर होंगे तो इसको 60 बनाऊंगा, तो 20 तीया, 60 15 चोग 60 और 12 पंजे 60 तो दिग गया होगा यह नीचे वाली चीज कैसे, सोची मैंने चलो अब पहले रोज को और आएगा? यह दूसरे रोज, भी तीसरे रोज, सी, फिर ए, फिर बी, फिर सी, ऐसे पूरे दिन लिखे नहीं, विस यह 300 बेस देंगे इसको अब आप मुझे बताओ, पहले रोज काम कितना होगा? 20, दूसरे रोज, 15, फिर कितना होगा? टोटल कितना काम हो गया? टोटल तीन दिन में कितना काम होगा? तीन दिन में काम होगा? 20, और 10, 30, और 10, 40, और 5, और 7, और 47, 47 हो गया कि नहीं? यदि मुझे 600 काम कराना है, तो 47 को वहाँ पहुंचाना होगा, 600 से कम कम तक पहुंचाना होगा जैसे मैं इसका दाए भी करूँ, सुन ना गोर से, मैं इसका दाए भी करूँ, तो इसकी 10 स्थेप 30 दिन की होगी, तो इसका दाए 400 कितना होगा? सत्तर, दस दिन से तो जदा ही आएगा मतरव, और मैं करूँ, इसका और आगे पहुंचना चाहूँ, यह लगबख 500 के पास ही पहुंचा आया, तो सेंतालित ती आ तो जदा होगा, जदा होगा, क्या? सत्तर, पांचो कितना होगा, सत्र, फिर अगले तीन दिन का और जोड़ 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 you 10-12 बाइस तो कितना होता है का भालाई पहरा टाएस अर्फ तण दो इसमय पंस ने पनसों है-ठेथ मैं जो बहुत अफ्चाहरको किसा में नियुक्या बहुत ऐगा डाइस त्होब नहीं अब हिसाट तीकल भुलेगा लगा किपना वोज इस और angledos शॉताथ थींट इसको बारावहर्य टेरेटी वोलता ऐसे पचा सकता बारा बाराज टेप आपे अरु度 में चुर्णाम क्यस्ते आंट सीड़न्स नोगति कितना हो जा जा ठया जा है इस संद कर दिस इसे तो 30 दिन 20 और प्लस कर दो इसको तो 500 आप 11 दिन का 1000 ळ教 was रास्ट वाले दिनों में 11 दिन का सोचो तो 30 दिन 564 था उसमें कितना जोड़दो, 20 जोड़दो तो 500 कितना हो जाएगा 84 हो जाएगा फिर आप बताओ 38 दिन कौन आएगा 38 दिन 27 वे दिन अब कौन आएगा? बी, तो बी 15 ओर कर जाएगा? तो पंदरा करेगा, तो पान्सो कितना कर जाएगा? अ, नहीं बाड़ा था लेकिन दिन चिप गया? अगले दिन ओर आना पड़ेगा भी तो 38 दिन तो पूरे लगेंगे, क्या लगेंगे? तो 48 दिन फुश्य दिन फूरा नहीं लगाएगा कि क्रोड़ा हो GUYूं ली कि अपूजाय में है नाय किसाई में का struggleane यह पaráरा है सर्वोत हेलकर साइब यह परशन तो आसानी है लेकिन इस में लास्ट में जाके चोटी सभी सवाशनी है जहां तक पूरा हो जाए, वहां तक तो complete कराएंगे तिन तिन दोदो दिन की जो इस टेप्स हैं उसको फिर last में एक एक दिन जाएंगे उसमें की अर्थ से तीसवे दिन कितना आर्थ तीसवे दिन कितना, उस दिन कितना D option answer रहा हो था आगला देखा, देखें देखो देखें क्या कह रहा है अमन, राम और कफिल एक काम को 68 दिन, 51 दिन और 17 दिन में कर सकते हैं एक कर सकता है अमन, एक है राम और एक है कफिल एक करता है 68 में सुनना मेरी बातों को एक करता है 51 मेरी एक करता है अब देखो सम्ता लगाना समधार आदमी दो तीन सेकेंड में सम्ता लगा देगा मैंने अभी का इन तीनों का नुपात लगा लो आपको ऐसा लगे कि भाई ये बड़े हैं तो ये सत्रा चोक अडशा ये सत्रा एकम सत्रा बारा पर बराबर होंगे तो ये टाइम है तो प्रकार से काम करते हैं पहले दिन कौन काम करेगा अमन दूसरे दिन राम तीसरे दिन कपिल चोथे दिन अमन है अदा काम कम के दिन में करेंगे तो फूरे कर देंगे इस का को को है तो चलो पहले तौह पूरा कर दो सता हूं कि पहले दीना मनाता है पर लापाता है फिर पलाता है आगे यहीं काम दूबारा रिपीट थे भूगा त sovereign मैं डायग सोज़धा हूं मेरध से हुआ कि नंकितना काम हो गया भव गाऊ हमें टूदें में कितना काम हो गयाmaybe tomorrow छोड़ी सद्क सब्सक्रों अरकर गे एक सब्सक्राइब एक इतना काम करता है तो कहां तक पहुंचाएगा इसको एक सब्सक्राइब पूरा नहीं लगेगा क्योंकि यह 12 करेगा तो इसमें 12 जो औरने से तो ज़्यादा चला जाएगा तो अब 33 वा दिन पूरा नहीं लगेगा 32 के आगे लटका देना क्या लटका होगे और इसमें बढ़ा हो तो कितना बचा 204 में से कितना बचा साथ और ये साथ बटा बारा यदि पूरा कराता तो ये काम आता कि नहीं मेरे पास ये आंसर होता पूरा कराता तो और अब इसका 33-34 का लगबगा आता करेंगे तो 16-18 के आसपास से माम लाएगा अब मैं 102 तक दिखा रहा हूँ ये तो दिखाया है मैंने पूरा ये इसको मैं 102 तक ले जाता तो क्या करता यहां मैं 204 के बजाए आदा करवा था तो ये कहां ले जाता मैं इसे 102 के आसपास ले जाता तो आप कहते सर यहां 3 दिन का काम 19 हो गया था अन्नी पान कितना हो जाता à और नेवा पुचान वो जाता 5 यहा ता झोल देखने तरफ यह दो अच्माना आ था 34 सब्सक्राइब कर दो को ते तीस ओंतीस मान के पूरे के साब से ऐसे कुछ लगभभग में बताया था कि यह सब्सक्राइब हो गया तो यह सब्सक्राइब कौन सब्सक्राइब सब्सक्राइब करना मैं तो इस वाले में बारी बारी में और क्या क्या सच चुछ वासकता है है वैसे सोच ते रहें तो ये देखो क्या कह रहा है तुसर मेगा पुनम रिचा 4 है तुसर मेगा पुनम रिचा PMPR लिख लिया है मैंने उसको एक कितने दिन में करती है 10 में, दूसरी 12 में एक 15 में, 21 में, 18 में आपको 10 12 15 तो 60 पर बढबर हो जाते हैं सब्सक्ष में नहीं पर इसके अंदर एक नो एक्ष्ट आ रहा है तीन और है पूरे मिलकर कहां कितने काम फिवराबर होंगे 1802 तो यह 182 बारा देखो 15 दाई तो 1500 होता है 152 तीस यह 12 बार और यह कितने बार हो जाएगा 15 बार 18 15 12 और 10 आजएगा नीचे देख्या कैसे लगाया मैंने उसको अब आप मुझे बताओ बारी बारी से काम करेंगे और मेगा पहले दिन आएगी मेगा क्या आएगी पहले दिन मेगा शुरुआत करेगी उसके बाद पूनम आएगी यह करम लखन से देखना करम जरूरी नहीं है वो ही आए करम दूसरा भी आ सकता है इदर फिर पूनम के बाद में कौन आएगी फिर रिचाएगी और सोथे दिन विचारा तो सार का नम्मर आएगा अब तो यही रिपीट आएंगे फिर यही तब आप यह कहेंगे कि यार गोरुजी चार दिन का काम में दिख रहा है चार दिन में कितना काम कर दीए अठारा पंदरह इन सब को जोर्डों क्योंकि जूड़ेगा पहले रोज कितना काम हुआ घंठा खुणा चारओ अन्वा कोड़ा है पहले दिन कितना हुआ है यहा पंदरह पंद रहा करती है फिर दूसरे दिन कम आ और 210 कर वह उसर नीले diminu चिक फाल फारा मेरे मेरे अीजोट के बांद क्यों मुझे कर वाना कि लृड़ा करणा मुझे मुझे इक दिन जीन कर वाना है तो बताओ रेरीवे दिन फिन आएगा 9 टो सुर्फखे वात कि अब जित जहां तक गया वहां तक तो पूरा चार चार दिन का निस्सित गया ही फंद्रा जोड़ने से कितना हो जाएगा तो आप उत्तर क्या बता देंगे यह बता दें समझ यह चोटी बात है यह दिया आप दो तीन प्रसनों को लखन से देखें हैं तो अब में बासा है तो आप जाएग्ण में ऩाइग का देंगे तो फिलीं आ पड़ जाएगा तही है तो आप जाएगेगीट अज च holistic की अधिविग्ण परफ लाई एग्षोप यह कल तो तैनो आ इवाद यह थी अधियुट में आपसे है और दो आएगे प्टेकर दो है दो नह दो किसें पर आध आध बेर लास्ट में सब्सेगा मैं आध एक आध इंग देट इन पोरे बाचे गराद विए विज तोड़े जाना थार। इटी जल्दी पर नाइब पुरे पर सणों को आप एक पार सब्सक्राइब यह के से यह जोगा वहास मного बढ़ा ठाइन अप्सुन ना एर्भी एर्भी का सुन ना इधर नीच लिए तिक रहा होगा आपको वो डी ओप्सर ग्यारा दिन है यह दो नो कि तृप दे रहे सोड़ा बटा तीन में एक इतने में करता था आठ में इनकी सम्ता सोच रहा हूँ मैं अब देखो जिसको सम्ता आती है वो तो सेकेंडों में कर देता परसंगो वरना गूम था ही रहता ट्रीकी लगा रहता वो सारे दिन मैंने का आता कि इनको गुना करने से बराबर बने इस तीन की टेंशन मत लिया करो सोला की राट की लिया करो तीन की टेंशन लेने के तो लास्ट की बात है यह तीन दिखता है पहले बगते ही लोगों को सोला को राट को सोला पर ही बराबर करते हैं तो इधर देखो आर दूआ अब मैंने का था कि 16 बाटा तीन को सोड़ा बनाना ओ तो मैं इसे तीन से गुना करूंगा तो यहां थी नहीं आ जाता कि नहीं समझ गहे किती आसानी से सोच पहे अभी अब यहां दो समता लगाता है यह दो तीन लगाते हैं तो यह बीचारा एक लगाया होगा कि नहीं और य ये काम फिर निस होगा, वो कितने फिर फिर निस होगा, सोड़ा पे, सोड़ा पे खता हम होगा, अब क्या कह रहा है, A और B काम को पूरा करने में, बारी-बारी से एक एक दिन छोड़ के आते हैं, और B पहले दिन आएगा, पहले रोज को आएगा, B, तो मैं फर्स डे B को बलाऊंगा, सेकेंड डे A को, फिर अगेन B को, फिर A को, ये सिलसिला, सोला काम होने तक चलता रहेगा, फस डे A, B कितना काम करेगा पहले दिन, एक, दूसरे दिन, दो, एक, दो, तो आप कहेंगे सर, दो दिन का काम दिख रहा है, मुझे, दो दिनों का, दो दिनों में कितना काम हो रहा है, तीन, तो बताओ, 16-3 के पाड़े में, 16 तो आता नहीं है, 15 आता है, तो 15 तक तो ले जाओ, विचारे को, 15 पांची स्टेप हो गई, सर इतर की पाँचे स्टेप कित्ते दिन में हो जाएगा दस दिन में लेकिन अभी बैस दिन उत्तर नहीं गेवे बताना क्योंकि काम थोड़ा सा और बचा और क्या बचा और एक काम एक ठिर गाम करेगा तो पंदरह एक की जुड़ेगा तो इतना हो जाएगा 16 तो कौन से दिन काम पूरा हुआ 11 यदी सिरूओ आपक अग्या वा दिन लगता क्या नहीं फिर यहां तक का काम हुए टालेकिन दिन आप आप एक बटा दो आता फिर अब इसका उत्तर क्या हो जाएगा 11 डे जो देंगा डी ओप्षिन में देख लेना इधर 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 कहीं को दिखने ही रहा है यह आँ बाहर तो तुम दिवारों से देखते हूँ अगया बारी बारी वाले मेरे साथ से आसान परसन होते हैं थोड़ा सा दो पांच परसनों को देखिए कि आप पांध दस प्रसंदिका अधिया अब पकड़ गया हूं कि थोड़े थोड़े टावर कि अरा तर शर खेंव प्रणा अधिया गया है अधिया अधिया है यूइट इस पर्शेक्थी के लिए कुछ तप्स्थ अधियो इसकी वर भया बूत वाय पेडिवा इनन चेप अर्रा करा पाचे तो बेर के टेक बच्पाइब टोटें आप बोश्याना और सकायो जाइए उसके बाप टो कर वाले कि इसके पहले देवाब याव जाता है तो ताना साना गई ना कोई ना कोई ना कोई तो टिमाठी बात बरीड कोई कि अ कैंसे लिए भाव भाव अपक्तना साना रहता है यह तो का बारूत य होता है अगले भी अपने को अन्य मान लेते हैं यह ऊपने लिए हैं यह उसके बाद तो उदर वाले आदमी इसको अबना लेते हैं वहां तक तो नहीं मान ते ड़ियगत लगाव देव अपका थाम रखाय भीया वाइस तरीका वारा हो नुबर तक तो शाना रहे बाया है अगाई लोग है बहुत ज्यादा खूब दिखावा कर है उससे भी दो च्यार गुना दिखावा कर कि यह ले उनको भी पहुन करता रहे कि बड़ी पसंद करने आजा वहां मंगल चुत्र का डिजाइन देखने आजा एसे उनको ऐसे फिलिंग दिवाओ एसे कि वहां कि वहां हमारे तो दो कोई देख के डिले सके अडरे सक अटेशन अगे तिसने थे लटने हो गया रुट आए नियुट आए तो में लुर देखने विदर से आएगी फिर वह फिर बाद में लगिडा भी आऊंगे उससे अजल भी अ बी है और एक सी है यह दस में यह 15 में यह बारा में यह और भी बारी बारी आप देखो पहले तो यह साठ पर बराबर करना आ गया होगा यह साट बढ़ेंगे 10 सीगा साट अपनरा चोग साट और बारा पंजे साट यह संथा वोगा इनकी नीचे बाड़ी अब आपकेएंगे कि सरी यह काम सा लग कैसे भी पूरा हो जाके तो साट पर फूरा होगा अपकोर्डिंग्री चुरिशन टोजन है और बारी बारी भारी से आते हैं और पहले रोज फिर फ पिर दूसरे रोज फिर ए फिर बी फिर यो fand然后 to the body body if a character左右 boundary a body body say sponsored Tक आई है वो जैसे कई हुए से थ्यान कर लेना कई से लगा तो तुर ये दोनों तो पक जाते हैं और समिल थिर C सामिलो के C है यहां या वढ़ा है C, देखे परने में देखना क्या है, C है क्या, C होगा, C सा मिलो कर 6 काम को पूरा करता है, ऐसे ही है, तो C ने 6 काम को किते दिन में पूरा करा, तो बोलो 5 दिन के बाद C, C आएगा विचारा, रो जाना कोण आएगा, C, C आएगा 5 दिन के बाद, तो देखो 5 दिन में काम कितना 128 और बाइस आराट सबखेश पांस दिन में तो कितना काम हो गया अवे और भी इस कराना कंगा dopo उसके से भाट शेक्टार मुटाना खाम कों करने आएगा सी और सी पीछारा रोजना के पतव casting इतना गर्देश करता है कि नडिक छो फो सीचार बटा ये गाइब करता है, उसको तो नीची लगाएंगे, जो बच गया उसको उपर लगा के से सैसे बनादे, तो 6 से इसे जर बटा पांस दिन फर देग दिन कॉनkan हो तो फेहला एब निलकूल ऐसे कह रहा है यह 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 ए और भी परतेक दिन बारी-बारी से किते दिनों तक आया है पांच फांच दिन आ यह थोड़ा लिःकने में में polarized इन ही भोष। तो तो यह पॉंच प्र temat दिन आया है बीवी किया आया है यह अन नहीक एड़ीन के अन्हीर क्थ सिल्ष धर यह है और आर वहाला वैंण दर्णेल चलाया तो किता काम हो गया होगा अस तो यह दों कर गें एपैस कितना बचा तस बचा क्योंकि वैसे वाला वो था तो वह उत्तरा था शह सही कुछ तो वो तो आने रहा है यह से सैसे बता रखा है यहां तो यह से बास आगे साप से तो इसने सही नहीं लिखा भागी अब मुझे बता ओ 10 कार्य सेस बचा है इसको कौन करने आएगा यह तो पांच-पांच दिन आ गए दोनो लिखा यह 5 के इसाप से कितने दिन में कर देगा तो विचलत दो में ही कर देगा दसक तो C पहले दिन पांच रगले दिन तो C को कितने दिन और आना पड़ेगा दो दिन आना पड़ेगा यह ऐसे लिग रखाए पांच पांच वाला है इसमें बाकी तो इसे बारे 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 गए हिसाब से दो A और B परते एक दिन बारे बारे से पांच दिन तक आते हैं तो परते एक पांच पांच दिन आ रहा है ये इसे साब से कि पहला भी पांच दिन आ रहा है और दूसरा भी किते दिन आ रहा है पांच दिन तक तो उन्होंने कि हम से पांच के टकाम कर दिया पिटांस तो नहीं कर दिया कितना बचा दस बचांसा उस-पिजह आपस के लाउख लाव से दो दिन में हबत खतंब करतेर। कि इसस में समझ कि बास ही कि क्या को चाहरा रहा है यह से अभी स्त्रिपार रहीlicher यह दो तो तो एक तरुश कि अनुपाद में बिए बाद सब्सक्राइब और यह कैसे भी काम करें कितने पर जाके काम कतम होगा kanar आरहिए तो बाद में भी आ रहे हैं तस पुरुस तो इन पुरसों को सोचने जटनी है एक 6 उर्जा लगाते हैं आप जितनी एपिशेंश से चो को पहले दिन आएंगे दस फिमेल पर अगले दिन भारी वारी स Congressman इन अर knots पॉप्र अगले दिन अगले दिने ये काम इसे मेलर हुआ था वो सोख और एक काम कितना अंफ यह आप अठ आओ फ़ह पहले दिन दूसरे दिन फिर दो दिन का ही रिबीटा आएगा ऑगे रिपीट याएगा तो बस सको डिर्प्री सोस्ट गॉप कि आपके करता मैं दो दिन में कितना काम हो गया यह बताओ आप कि अंदरा हो गया एक इन कि अंदरा या कि एक इतना कर वाना है मुझे शब तो 155 त्रोप चल्डवी तूर्फ टेन के ओगई रदिन अ कितना काम हो जाएगा 35, फिर 7 वे दिन कौन आएंगी female आएंगी, 8, तो 7 वे दिन का काम सो चुबई, 7 डेज में 7 औरों के कितना हो जाएगा 52, क्या 8 वा दिन पूरा लगेगा क्या, नहीं, तो आप यह इंपे close करते हैं, माम लेको, कि 7 दिन तो पूरे लगेंगे सर्फ, 8 वे दिन किसका नम्मर आएगा मेलों का, तो मेल कितना काम करते हैं साथ, साथ में से बचा कितना है 52 हो गया, 56 करवाना है, कितना बचाओगा साथ सही, 4 बटा, 7 दिन आपका राइटा, तो यह गिने ऐसे, यह छोटी-छोटी बाते हैं, इनको सोचना आना चीए यह समय समता लगानी आती है, तो इनने सोच सकते हैं और बासा बता दीए, मैंने तरह-तरह से कैसे हो यह कुछ बारी-बारी के मामले है और रहे वापस क्या हो गया आउट हो, तरेपन, विलकुल साथ वे दिनो, तरेपन, में लाएं पहले, पहले, आउट मैं थाले, साथ तरेपन, इसको तीन करते हैं, सोरी तीन साथ वे दिनी, यह आट मैं लाई थी आट वाली आट तब छे तीनी गाम बचेगा, यह नहीं, यह बड़ा यह बड़ा पर यह कैसे पकड़ रहा है साथ साही देन बटा, साथ दिन अब यदि मान लो पहले दिन मेल आते, तो उत्तर बतलता की नहीं, इसमें यह भी रियान रखना, कुछ को जाँ पूरा पूरा पाड़ा बुलने में नहीं आ रहा है, आगे पीछे होने से उत्तर बतलेगा मतलब, यदि मेल पहले आते हैं, फी मेल बाद में आती हैं, तो उ पूरा नहीं आ रहा है, जैसे मान लोग यहां 15 होता और 60 बनता तो पूरा यहा था, उसमें तो पहले दिन कोई भी आता, दूसरे दिन कोई भी आता, अ的 Agree, बताऊ देopaरा, क्या कह रहा है, एक पूरो से काम को बारा देन बें कर देता है, ऐसे परसन मैंने उसमें पता यह मितंड अनुपात में लेकिन उसमें एक साथ काम था है इसमें तो बारी-बारी सहें ऐसे कह रहे हैं वह्त पूरी दुनिया को बता है कि 12 गुणा 5 करें या 10 गुणा चेक इनके या पूराब रबहरोगा आप परसन क्या कहता है उसको सुनिया आप तो पुरुसर तीन माइला आती है ये कितने पुरुसों का मामला है एक पुरुस का ये कितनी माइलाओं का मामला है एक माइला का लेकिन अब पहले रोज कितने पुरुस आते हैं पहले दिन काम पुरुस सालू करते हैं तो पहले दिन आएंगे दो मेल और यहां कितने मेल हैं एक मेल का मामला है तो पहले दिन पांच के बजाए आप कितना होगा दस यह बहुसा देखले ना आज कल बहुसा थोड़ी अलग से देने लग गया है कि आपकी किताब में नहीं लिखी हुए उससे अलग भी बहुसा हो सकती है तो उसको पढ़ेंगे तो वह नॉर्मली है परसन हिब कितना फी में नी फी में एक फी मेल का मतलब है यहां तेन का ही होता कि यहां परशन में कि जो फेल नहीं में कितना इंचा काम कितने दिनों में पूरा हो जाएगा यही सिलसला चले गाप दो दो दिन का तो बताओ दो दिन में कितना काम हो गया आप कहेंगे सर्थ 10 और 18-28 करवाना कितना था साथ तो अठाई दूआ चपन तक तो डाइरेक्टी करा दो चपन तक ऐसे लिखते लिखते भी चले जाते ऐसे भी तो लिखता तो अगले दिन दस फिर कितना होता अठाई रहा तो अठाई चपन हो गया यहां कितना काम बचा के वल चार इसको करने कोण आएंगे दो मेल आएंगे फिर तीन फी मेल आएंगे यहां दो मेल आएंगे तो दो मेल दस करेंगे तो दस बटा क्या होगा यह चार यहां दस बटा चार होगा दस में से चार अरे दस करते हैं उसमें से चार तो दो बटा अधन दो बाद दिकराउंगा कहीं वाइस बाद पांस नहीं इख्रागए यॉप्सन में गई लाश्व तक पहुंट आ यह अधाय रूपर गलती हाग खाल खेल को गे अधिके अ धिकर या तरह गो अध्य रोके अध्या तिखर इगर तो सपना वोल वैशक्रा न आरी उड़ा वह जो पेन खाने वालों इनको अध्या है अध्या यह है यहाँ है और यहाँ अध्याइट आखराद हाद के लिए फ्रम आखना शीख्ता उन से पेन पर में भी टिक एन कि जगे पैंग में जो ने डाल कि लाता हूं अजम तो दिक्कत रहती है याँ जए में चीज रहती हो यह जोगद दर्क आ रहता हूं इसे मुंक जोड़ाइं, मैं तो यह नहीं रखता हूं वैसे खाले रखता हूं कहीं को गिर जाए पड़ जाए और बहुर एसे पान पान को वैसे रखता हूं कहां है पान पान बनता है वैसे कि आव भूंग डिवांग डिए रहते हैं कि अगर देखो देखें लखने क्लिए लखन चाहिए आदमी मेरा अंदर उतने लखन है नहीं लिए पैन को अपन समाव सके हैं पैन के लिए तो प्रटक्शन चाहिए पैन फोगिव कोई पी तो ली जाता है पैन रखना तो बच्चों ने चुड़ा थिया जब भी पैन रखता था तो उदर से मांगते थे और कोई ले गया तो कई ये सोस्थे वह इसको देने की क्या ही चरूत है पहले दो चार साल शुरू आपके दो चार साल में क्या वह दाता किसने किताब मांगी मैंने देती तरु उसके पास है रोशन ले चार फिर मैं सोच लिया आणी जानी नहीं है भूल जा नहीं खड़ी दिले उपर दूसरा ले गया तीसरा ले गया आप सारी किताबों को ऐसे कर दिया पर मैंने रोग दिया उसको पर बाद में 900 नार्स वाले चक्र में आप तो क्या कर दिया पहले लोपे दे तूड लेगा मेरे पीचे पीचे शागव प्रास रूपलता हुए ऑनकी अधिए तो लाता हुए ने भी यह तो दो लाता हूँ जाए लेता हुए अधिर देता हूं अब अगला भी एक पाशाए की प्रभू आप तो सुनाई करो और पहले में बाहर आप रहता ह ले गया और गुर्जी दे देंगे मर रहे हैं क्या और क्या मेरा दो सब्सक्राइब अब इसको देखो आप क्या कर रहे है एक बर्जेन है और एक वल्लरीए वालरी माना है एक वर्जेन को भी माना है यह सलाइब 10 गंटे में दिवार को रेड कर सकता है यह तो लाल कर रहा है अब गोर से देगना यह लाल करता है और ये बारा गंटे में क्या करता है ये सफेद करता है दोनों के साथ पंगाई है कि ये सेम कलर नहीं करते हो सकता है पर इसमें दोनों ही लाल कलर करने वाले आए हो सकता है दोनों ही सफेद करने वाले आए हो सकता है ये दोनों अलग अलग आए फिर क्या कहा ये काम करने आए सुखत başऊ सर्च कारेंगे तो यह समत्हा से काम करेंगे यह पांच लेकी यह नाया यह 15 सभीद करेगा दिवार पूरी दिवार को रंकरवाना है तो बारा护 पंजा आटे साट या dice करेंगेने साथ बर अंडी करता है अब भर्षर सप्रते लाल यह जब तक वह दिवार पूरी लाल नहीं हो गई यो हब तक चलतलता हुआ तो मुझे बताओ यह बस है नाय सब्सक्राम करें लेकर लेका के लिए थिसक्ता है और यॉसके वे prepared लाल रही उस पर तो कितनी चोड़ता है एक लाल बस्ती है दो दिन में लाल का मतलब रेड यहां वो लाल नहीं है मोहन लाल रो सौन लाल रो लो दिन में एक रेड गलर हो गया और करवाना कितना है आठ तो पक यह से सोच रहांगे कि grey, привak서 किइंगा है और चौन से साथ समय बनाइस सबस्कार में फैल रहे है तो इसको थोड़ा पहले रोकना इसको थोड़ा क्या पन। पहले रोकना किताग पहले रोखना यह तो इनको जैसे साथ तो इसको पचपने हम आपस आपष्र रोकना कम स्ट अप्र रो यांम एक 1 नुई चैनल मैं झातर अई एक some नवा जिल आएगा 108 parar इनमें कितनी दीवार लाल हो जाएगी जोवन वेल इना मूल종 में बाइं यहाएक्ष. देन प्रसाद मेटस आ होन आएगा एक酸 ज quieren बरें टो अच्छें टो लाल करेगा तो फेले-ख नोट पहले रोकना घ्याप एक सोभी यह लगाद तरह से में यह थोड़ा पहले कितनाक पहले रहो कैंथ senza 5 या उसके एक पीछे रोखू लेंएया हो सकता हुएएशी थी पिरो रोक ले शोड़ा सापी से रोग लें इंसे तो ठोड़ा आगे नहीं इससे था इतना कम रोक के मतलब साट में से शे कब रोग लें या साथ कम रोग लें आरट कंब रोग लें जैसे देखो मैं थोड़ा सा लेकर समझाता हूं इसको अ कुछ बच्चों के हो सकता है यह तो पूरी दुनिया को समझ में आ रहा है कि दो दिन में एक लाल होगी रएक रेड़ होगी कि नहीं दिवार साथ करवानी ह मैं आपसे यह कहता कि इस दो चैप कर वाद वाद में शों की तो सबानों डिन साहरा हो तब चैप के बाद में एक सो पांच वा दिन आता उस दिन कोन आता यह जाक सी लाल दो यह 180 ने सब्सक्राइब करता है तो अपसि कितना ऊंग गया तरे पर नोगा वापसिअ तो बढ़ेगा तो बटेगी और या पर तो यह पूरा कितना करतेगा या नहीं प्रिस्वर दिन नहीं हो जाएगी है स्टेशथ 120 दिन नहीं लगेंगे कुए सब होज एसा कभ थोड़ा पहले मेता है जब काम नहीं तो Quick लगभना, कभला लेट एक जमी उब दalnya स्वेड़ा लग रहा हो तो फिर सोäg आ आ हो तो स propaganda यह एस नहीं किस भूला है है कि फच्छे écOOD आ इसले तो अगला देखे अ पताओ बैढ़े या कि एक दिन सोड़ कर काम करते हुए एक प्रुस एक मैला ने एक काम इन अ सब्सक्सक्रादा है हो तो और फ्रुस फहले दिन काम श्रू करता है वे एक दिन छोड़ कर काम करते हैं यदि मैला पहले दिन काम शुरू करें तो यही काम कितने दिन में हो जाता है 14.5 दिन में हो जाता है तो पुरुस अकेला इस काम को कितने दिन में पुरा करते हैं या आप बजाएं मुझे अब क्या करते हैं इसमें तो अलग अलग प्रोसेस दिया है तो नो एक दिन चोड़ कर काम करें तो एक पुरुस एक मैला काम को किते दिन में कर देते हैं 15 दिनों में कर देते हैं और पुरुस पहले दिन काम सुरू करें और एक दिन चोड़ के करें बुरूष ने पहले काम करा हो कि एक तो प्रोसेस दिया है कि चंहde दी दिन टोटल लगेंगे अजब पहले दूसरे दिए फिर ब्याइय फिर क्या अए ऐसे एक मितलब मैं करने तो किमेंस तो किलए हो को मई हो JA सभल दिन मेंक सब्सक्राइड करें से स चरह तो मेंταν 20 में कुल जा रहे ऐड़ा आए पहले रोज किया यह पिह यहिए बिया फिर यह आये ऐसा कर देने से कितने में थे स्बाटेताइड़ डिर सोदा है कि तो बता tomorrow सके करें मुझे खड़ा हो के क्या efficiency वाई लाप रोस की efficiency जदा है कोई नहीं ये काम को चालू करें पंदरा दिन लगते हैं फिर भी काम को चालू करें तो क्या लगते हैं तो ये A, B, A, B, A, B ऐसे गए होंगे तो चोदा दिन का काम तो बराबरी रहा होगा दो नहीं का यानि पंदरे दिन एक दिन में A आता है इधर तोर यहां उस आदे दिन को अणाता है B इसका एक दिन का काम उसके आदे दिन के काम के बराबर है नहीं दिखाए इससे मतलब क्या हुआ अरह जैसे मालो A, B, A, B, A, B आ रहे हैं तो पंदरा दिन का मतलब क्या हुआ अरह कुछ ग़िए आये को आपको इसको का विलक्त के देगे इस यह कना काने का मतलब क्या है पहले मेल आया कि इसका मतलब प्र्फिम्ल पिखी मेल मेल मेलिभी मेल सकते तने हैं कि फन्राइए य्.. दोटो तया उब वे बाल जाए है क्या इगा स्टैनां स्काइश्च, वे , मेल पन्राइब ऑन्राइग तो यहां फिमेल फिर आया दूसरे दिन मेल फिर को आई फिमेल फिर क्या आया मेल फिर क्या आया फिमेल फिर क्या आई मेल फिमेल मेल फिमेल मेल फिमेल ऐसे पूरा लिखना नहीं था पर एक्सामे वैसे आपको मैं तो सम्झाने के लिए लिख रहा हूं आपको लेकिन यहाँ वाले दिन पंदरवा दिन पूरा नहीं लगा 14 दिन तक तो देखो ओ पिल времени ऐसे ऐसे ओसे कितने दिन नगे हैं तो मैं आपसे कह सकता हूं तो काम तो दोनों में similar करना सकते हो कि नहीं यहाँ तो हाथा इदिन लगाए उसको जो इधर बताओ चोदह दिन तकाम से मों आँगा कि नहीं जितनी बार मेल आए उतनी बार वह उप्तर फिमेल आऊगा तो नहीं प्रोसेस हों में और यहां देखो मेल कित्ती बार आया होगा चौदा में साथ दिन फिमेल कित्ते दिन आई होगी साथ दिन और यहां मेल भी साथ दिन और तो यह काम तो सला पराबर है दोनों में यह काम तो बराबर है कि नहीं इस चीज से मुझे समता पता चल रही है कि नहीं दोनों की इस से लगांस असाफने बस être एक मेल यह इसको क्यों एक मेल बराफर काम कर रहा है किस के आधी फीमेल खेकर तो एक मेल दो काम कर रहा है तो मेल दो गॉर्सा फीमेल एक यांज इस रही आप यह कह सकते हैं कि सर्फ पंदरा दिन लगे हैं तो देवें देखो दो दना कि तनी थी समता लग रही थी तीन तीन लग रही थी तो वो साथ दिन मेल आएगा साथ दिन मेल एगा तो तो इसses फाला गा देगा टोदा और साथ दिन के आएगी डिमयल चुड़ार साथ कितना हो गया 21 और फिर एक दिन वापस अकॉन आएगा में लाएगा तो लागाएगा तो दो लगाएगा कितनी समता का काम है यह पुरा है समता का है इसका तो यह दिये दो नो कि शाड़ी चौदा गड़ेगा पहले दिन मैई लाव क्यिर द्यूद्टा ढूंट संस्क्राइब करेगा ये क्रेगा गरेगा तो करेगा एक गरेगा आइग दो एक दो एक ऐसे चलेगा ए Asia लेगा टॉटल पंद्रा दिन में कितनी सम्ता लगादें गे तेखे ए साथ वाराया होगा या आठ बार मान लो इसको तो ये तो आठ बार आया है और वो साथ बार आया है तो आठ बार आया है तो आठ बार सोड़ार साथ कितना हो जाता है टोटल समता कितनी हो जाती इस नीचे वाले में समता निकालोगे तो ये एक ये कितना करता है दो एक दो एक दो एक दो एक ऐसे चलेगा कितनी समता हो जाती इधर आदे दिन फीमेल की आदे दिन की समता कितनी होती है और फीमेल अगले दिन आती आदे दिन तो फीमेल कितने समता से काम कर रही है यहां कितने समता होती क्या मैला एक काम को 15 दिन में पुरो सोर मैला ने कर दिया एक दिन चोड़ के काम करते हैं मैला पहले दिन काम शुरू करती है यही काम 14.15 दिन में पुरा होता है पुरो सकेला इस काम को कित्ते दिन में करेगा 14 में से अब साथ दिन यह 14 होती और साथ 21 होती एक इस और मैला एक दिन आती मैं सम्ता बराबर आने चाहिए थी निए यह दो मैं से एक कर गई आते दिन में कर गई तो इसकी तो चार आने चीए परना देन मजे एक बार वो परना देन आते दिन में कर जाएगी यह पूरे में तो यह उल्टा कर दिया इसको यह पुरुस कितना आना चीए था कि आते हैं ईसको कि तो यह इसको यह थे तो यह तो यह उल्टा लिख दिया उसको फुरुस को लखिए तो यह थोड़ा कमा जाएगा तो देखो यह वाला तो में मिटा देता हूं एंसे परसंगों परीक्षा में इतना लिखना नहीं था वैसे क्या करना था वो सुनो आपको डायरेक्ट यही आइडिया लगाना था कि 15 दिन में पहले मेल आए फिर फी मेल आए तो 14 दिन तक तो यह सिल्सला लगातार जारी रहेगा जिसमें साथ दिन मेल आएगी और साथ दिन क्या आएगी ये मेल एक दिन एक्स्टा कौन आएगा मेल एक दिन ही तो एक्स्टा आएगा और साड़े चोदा दिन में काम पूरा हो रहा है काम पूरा हो कैसे हो रहा है फ़ह plaisघे मेल थिर मेल खोर इनका मतलब किया crab स्थमेल दिन नतर सक तो साथ दिन मेल आएगा साध दिन फेमेल आएगी और जाल की जा तेखियो कायई और साथ दिन फीमेल ये तो सेम था उतना लिखने की जरूती नहीं थी यहां का एक मेल है वो कितनी फीमेल आदी फीमेल जितना काम बराबर करके जाते हैं वो पचे हुए को इन दोनों नहीं तो करा है काम को तो जो एक मेल है वो आदी फीमेल के बराबर आदी फीमेल का मतलब उडियार काम करेंगा साथ और एक दिनोर आएगा तो अभाट कैसे लगाए अब जैसे मुझे संबता काम करेंगा तो तो कैसे करूँगा वो सुने तो टोल सम्ता में गेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगे आदा दो दिन का दो काम करती है तो आदा कितना करेगी एक तो देखे देखो इधर भी टोटल काम बाइसी होगा रिधर भी क्या होगा बाइसी अब आप से पूछे कि एक अकेला पुरुस कितने में करतेगा तो बाइस को एक केस आप से कितने दिन लग जाएंगे बाइस और वो यह पूछे कि माईला कितने में कर देती तो माईला को अकेली को 11 दिन लगते अकेली माईला आती तो रेट टोटल एफिसेंसी सोचना है कि नहीं कैसा सोची वो एक दिन का जो काम बच रहा था उससे सोच नहीं पड़ेगी वहाँ तक तो बराबर आ गए उसके बाद वाली सब्सक्राइब काज़ा देखो देखें सक्वक्त्राइब क्या हो रहा है यह प्रक्रίνवर इसमें थोड़ी अपर बारी बारी की परक्रे में करता है और भी कितने करता है 80 case 285 ह реी तिन वार यह 10 तो इधर कर लो इधर तीन समिझे दसां माने काट क्या उसको डिक पूरा काम किसी भी प्रकार से हो लेकिन आट तिया चोईस दो सो चालीस पर बराबर होगा कि दो सो चालीस सोच ना गया कैसे सोचा मैंने दो सो चालीस इसका कुनन फल भी दो दिन अकेले काम करता है ये तीसरे दिन अकेले काम करता है यह प्रक्रिया काम पूरा होने तक चलती रहती है जैस मैं वाड़ी सो रही है आप एसे गरतनी लादे कि नहीं सो रही मैं फिसरी दो तेन मिनिट से उब्जरव कर रहा हूँ फिर गरतनी लादे तोड़ी देर बाद कि भाई नहीं सो रहे अब आप मुझे बताओ दो दिन अकेले काम कौन करता है बी पहले दिन आया फिर दूसरे दिन भी बी आया तीसरे दिन अकेला काम करता है तीसरे दिन अकेला करता है फिर कौन करता है बी बी ये सिलसिला 240 तक चलता है आपकी बार करम को चलग बताया है उसने लेकिन औलक में भी क्या हूय हो गया? पहले दिन तीन करवादो, फिर तीन करवादो, फिर दस करवादो, तो आप कहेंगे थिन दिन का सिलसिला परकरार है, और वो कितना हो गया? क्या इस छोडा के पाड़े में, दो-सोचालीज बन जाएगा, तो देखो, तो लूइब तरह में थे प्रिक सोर प्रम ल्ड़े को सब्सक्राइब थी तरह इसको कितने शनीए प्रमी पर अन्योड़ों सब्सक्राम जिखनें। अध्याद वादी इसरा आड़ दिया चोई साथ रियता से गुना करो शुटरा सब्सक्राइब आसान गुनाया का इस वो लगना पंद्रा में मुपाद रहें कि सुर्णा पंद्रा बोथ कल्ड़ा गुना आगया रोसुटरीश हो गया किते दिन लगते पंद्रा पंद्रा तीन दिन की पंद्रा पंद्राइस टेप लगती तो कॉंसा उत्तरा आजया था या जात कर देदा न्यवाथ जादा पल्डी एगया पांसा सवाल कंपड़े वियर विसे एक सवाल पढ़ ने थे दो को कल पढ़ाते हैं कल मैं मर जाओं तो फिर तीन सवाल कंपड़े हुए रहे जाओ आप अब भी लेट हो रहे हैं बराबर कितना हो जाता करेगा statement आता यह कहारे यह कह रहा है एक कितने दिन में कर देगा तो हर दिना आता है लेकर वियो कितने दिन music अगले तीज़ा लना इंच तीर ले ये ले यह ले सब्सक्राइब उरत रहा एक नब एसाथ तो एक्रेटेशिव ये है साथ तो बारा पंजे साथ डाइरेक्टी बोल दे पाड़ा यह माइनस वाले हो तो थोड़ा पीछे रोकें लेकिन माइनस काम कोई करी नहीं रहा है यहां तो डाइरेक्टी साथ पहुंचा दें यहां पांस दिया कितना 15 दिन समझ पाएंगे यह तो छोटी बात है इसको कैसे सोचने है वो बारी-बारी की तरह ही सोचना आना चाहिए आपको यह बारी-बारी से ज्याद आसाने इसमें एक साथ ही सोचना है उस सारी चीजों को 16 में 16 22 में 16 22 को बढ़ाइब रूपहले तो 6 को काट और 8 बार बार और इसको दस बार 8 को गुणा करेंगे 10 गुणा 11 से यह 11 बराबर होगा 8 गुणा 10 के मैंने पताया था कुछ नहीं सोचने आए तो यह की तने नोगा ग्यारा गुना 8 से इनमें कुछ कट राए तो काटो तो से कट राय ये पांच बार यह तो से कट रहा है यह तो से नहा के सब्सक्राइब और 55 पनाएगा फोजा चम्रीज कितने पर गुणा पर बराबर होंगे गुणा कर लो इसमें बाई चोगट एसी आठ सो सी पे जाँ गुणा आसान हो इसको कर लिया अगरो इसको कर लो जाए इसको कर लो आसान गुणा है यह अब बताओ पहले रोज को अनाई नेहा मनोज दोनों हर दूसरे दिन कितना हो रहा है फच्पन फिर पक्षपन चालीस इनको करें गे तो असी एकसो तीस 139 139 में जोड़ेंगे तो 180 14 100 कितना हो रहा है 114 Kyoto 880 तक ले जाए तो देखो200 200 से ले जाएं आप लगबभग वहां पे 200 200 से ले जाएंगे तो लगबग चार बार में जाए आ गए सब्सक्राइब अब देखो मुझे काम कराना है 880 तो नवे दिन को नाएगी पूजाएगी तो नवे दिन आप नवे दिन वे पूजागा इसमें पच्पन और जोड़ दो पच्पन जोड़ेंगे तो यह 820 831 जाएगी 831 फिर इस दिन तो होना है तस दिन के लिए पूछ रह आएगे तो अब तो वां तर्टी नाइन करेंगे दिए तल करेंगे और बाकी बाते हैं अपन जन्यवाद करें आदमी हो दो हो दो से जादा हो कि ते भी व्यक्ति हो सकते हैं तो मुझे एक अकेला आदमी कही नजर आ यार उसे कहा कि ये किसी काम को 20 दिन में कर देता है तो इस बात से मैं क्या समझता हूँ कि ये एक दिन में कितना काम करता होगा 20 में से एक काम करता होगा ये 2 दिन तक कितना काम कर देता होगा ये 2 दिन तक 20 में से 2 काम कर देता होगा ऐसे मैं बता चुका हूँ और ये 19 दिन में कितना काम कर देता होगा 19 बटा 20 या 20 में से 19 कहता हूँ मैं इसे और ये बीस दिन में टोटल वर्क कित्ता कर देता होगा तो आप कहेंगे सर बीस में से बीस बीस में से बीस का मत्रव होता है बीस बटा बीस और इसका मत्रव होता है एक पूरा काम आदा काम ये आदे दिनों में कर देता है फिर किसी ने आपको कहा कि ये किसी काम को 15 दिन में कर देता है तो बाकी काम कैसे करता होगा ये तो मुझे ये पता है कि ये बाकी काम कैसे करता होगा ये बाकी काम कैसे कर देता होगा एक दिन में कितना काम करता होगा एक बटा 15, दो दिन में 2 बटा 15, ऐसे चलता रहा होगा, ये 6-7 दिन काम करके भी चला जाए, तो भी मैं बता सकता हूँ कि ये कितना काम करता, कितना छोड़ जाता यह अकेला बारा दिन में काम कर देता है फिर मैंने कुछ चीज़ें ऐसे बताई कि यह 3-0 मिलकर कितने में कर देंगे A, B कितने में कर देंगे B, C कितने में कर देंगे ऐसे मसरे हो सकते हैं कि A और B मिलकर B और C मिलकर या C और A मिलकर कितने में कर देते होंगे तो हमें ऐसे पर चुके हैं कि इनका टाइम और दक्सता दो चीजे निकार नहीं बताई मैंने समय गुणा सम्ता आलवेज इक्वल समय को सम्ता से गुणा किया जाए तो तमाम जितने भी टुकडे कर रखे हैं उनका गुणन फल अमेशा क्या आएगा बराबर आएगा तो देखें देखो 20 को काई से गुणा करें 15 एक तो बताएगा इनका कोई अनुपात निकले तो ठीक है वरना छोटे मोटे नमरों का तो अभी याद ही हो गया होगा कि 20, 15, 12 तो 60 पे बराबर होते हैं ये 60 पे होते हैं तो 20, 30, 60 15, 40, 60 12, 50, 60 अब मैं आपसे कहता कि ये जो इनकी कारिय सम्ता है या दक्सता है वो 3, 4 और 5 तो इनको में टोटल करता तो तीनों की कारिय सम्ता कितनी बन जाती 12 कोई कहता कि इनको गुणा करने से क्या बनेगा तो आप ये कहते सर इनको भी गुणा करने से 60 ही बनेगा 12 को कौन से नम्मर से गुणा किया जाए कि 60 बन जाए तो ये यहाँ दिख रही है फोटो यहाँ की फोटो को मैच करके ही बता सकते हैं क्योंकि मैंने ये कहा था कि कि A का समय गुणा A की समता Always equal B का टाइम गुणा B की Efficency Always equal C का टाइम गुणा C की Efficency Always equal A, B, C का टाइम and A, B, C की Efficency Always equal A, B का टाइम गुणा A, B की Efficency किसी के भी बराबर कर लीजिए समय गुणा समता सब की बराबर होती है किसी A की काम को यह अलग-Alग लोगों दुआरा करवाया जाए तो कई मान लोगों डॉबल काम करवाया जाए तो समय गुना समता का डॉबल हो जाएगा और क्या ही होगा उसमे जो हमने ऐसे करा कि मान लोगों कहता कि A, B का बताईए तो आप कहते शर A 3 समता लगाता है, 4 लगाता है दोनों मिल जाते तो कितनी समता लगती यहां का कुणनफल भी 12, 50, 60 जैसा होना चीए की नहीं अब 7 के पारे में 60 नहीं आता तो मैंने ऐसे कहा था कि 60 बटा 7 कर दें 60 में 7 का बाग लगा दें तो वो गुणा करने से साथ से साथ कर जाएगा साथ आंसर आजाएगा और गुणनफल साथ बनेगा कि नहीं और इसका आंसर क्या आता, 8 सम्थिंग 8 सही, 4 बटा, 7 अरे बिननों मैं भी तो बता सकते हैं इसको इसको मैं का हूँ, BC का मसला क्या वो था तो आप कहतें सर्फ B and C तो 5 और 4 कितना बनता 9 किस से गुना करों कि 60 बन जाएगे तो 60 बटा किस से गुना करतो 9 से, 60 में 9 का भाग देंगे तो 20 बटा 3 बनेगा 6 सही, 2 बटा 3 बनेगा अरे अंसर क्या बनता 6 सही, 2 बटा 3 काट पीट लेंगे, वो काटना पीटना मैंने कुछ बताया अभी है कुछ आप अल्रेडी वाकिप रहे होंगे काटने से रह से A और C का मसला क्या रहा A 5 है और C कितना है A 3 है, C 5 है तो टोटल कितना हो गया तो ये 60 बटा क्या रहा होगा कई बार वो इसी चीज को मिल करना देके आप से ऐसे कहता है, बारी-बारी से क्या कहता है बारी-बारी से बारी-बारी, वेकल पिक रूप से ऐसे काफी सारे वट बताये थे एक आंपर करम में, एक दिन छोट के एक दिन ऐसे alternative आएंगो तो उसका मतलब होता है कि पहले दिन A आएगा, फिर कौन आएगा, B आएगा, फिर A आएगा, फिर B आएगा, फिर A आएगा, फिर B आएगा, फिर B आएगा, फिर B आएगा, ये सिलसिला चले माल लो तो 60 तक चलेगा ये मामला तो मैंने का आप पहले दिने आए तो 3 फिर 4 फिर 3 च्यार ये 60 तक चला दो तो इसमें मैंने का था 60 में 7 का भाग नहीं देना है आपको ऐसे आइडिया लगाना है कि 2 दिनों में सर 2 दिनों में काम कितना हो रहा है तो 8 उसाथ उसको 60 तक ले जाएं तो 56 तक तक तो डायरेक्ट ले जाएं आठ आठ इस टेफ में कितने दिनों का काम हो गया फिर सत्रवे दिन डे बाई डे चलें तो अब डे बाई डे में किसका नमर आएगा एक का तो एक काम को कितने दिन में कर देगा तीन प्लस कर देगा तो 59 तक पहुंचा देगा इसको एक दिन का काम दिख रहा है उसका फिर 17 दिन के बाद में जो अठारवा दिन लगेगा वो पूरा नहीं लगेगा तब आप कहेंगे कि सर यदि ये बारी-बारी से A और B को बुलाते तो 17 दिन तो क्या लगते complete अठारवे दिन में कोण आता B आता वो काम कितना करता है चार काम बचाओ आशाट में से कितना है तो चार में से एक बचाओ तो आप ये कहते है सर चार करता है और एक गरवाना है तो एक बटा चार इससा लेगा ओ ये 17 साई एक बटा चार भी बनाना बता दिया था खल बहुत सारे सवाल करे थे यदि कल वाली क्लास को जिन्दा होकर देखे थे तो कोई समश्चा रही नहीं होगी और वैसे ही सांसों के पर उसे ही बैठे हैं यहां तो फिर कई बार ये भी रहता है फिर मान लो परिक्ष्या वाले ने ऐसे कहा होता कि बी पहले आया फिर ए आया फिर बी आया फिर ए आया ये सिलसिला काम पूरा होने तक चला तो मैं क्या ही करता बदा हो क्या करता पहले रोज कितना काम होता चार अब की बार फस्टे कितना होता चार और next day तेन, चार तीन, चार तीन का सिल्सिला चलता रहे था तो यह आता, दो दिन का साती आता 8 step हो थी 8 step हो में इधर कितना बनता 15, तो इधर कितने दिन बनते 16 में छप 5, अब सत्रवे दिन को रहा था B आता, B इसको कितना प्लस करता B4 करता A नहीं आता A अब की बार चालू भी नहीं करा है चालू होने वाला आएगा इस टेप कता होंगी वहाँ तो तो मुझे बताओ अब की बार उत्तर सत्रा आता की नहीं तो मैंने ये भी कहा था कि A चालू करे और B चालू करे उसमें भी फरक हो सकता है कुछ जगे नहीं भी हो लेकिन ज़्यादा तर जगे फरक होगा फिर मानलो किसी ने का A पहले रोज फिर B दूसरे रोज C तीसरे दिन फिर A बी C फिर A बी C ये सिलसला चलता रहता है तो बता हो फस्ट रोज तीन सेकंड रोज चार थार्ड रोज पास तो तीन अब दो दिन के बसाए कितने दिन लेते तीन में टोटल एफिशेंसी कितनी लग रही है बारा तो बारा पंजे कितना हो जाता यह पांच गुणा करता साथ तो तीन तीन दिन की पांची स्टेप कितना हो जाता 15 दिन हो जाते यह वह जाते कि नहीं चल गया था इससे पता कल मैंने एक बात और गई थी इसमें कि एक बात और दें रखना मानलो यह लास्ट में जहां से प्रोसेस रिपीट हो रहा है यह साइकिल जो चक्र चल रहा है यह अंतिम दिन पे कोई कम ही करने वड़ा मामला हो कल एक परसन आया था ऐसे कि लाल कलर करता है और सफेद करता है त कि आहिए तो थोड़ा पहले रोकना जैसे मानलो ती चोथे दिन छुटि रहती हो चो यह और चोटे दिन चुटि आती है तो यह चार दिन मैं बारा होता उता तो फ़्या की कि उस्हों ना है पहले रोक सा पहले 걸 के पहले स तो वहां भी सेम जिसको यह चीजें आती हैं वहां सेम है process कोई दिक्कत नहीं है बस वहां खाली करने और बरने वाले आएंगे जैसे यहां काम करने करने वाले आते हैं ज्यादा तर लोग वहां एक डिस्टरब करने वाला भी आएगा माइनस का जाए गा एक खाली करने ओ года सुझ निकाशी न कर लोट guitar किया वोते हैं सभावरने वाले नई अहुद आ इं नलेट दो प्रकार एंवाले नलोटे पानी इक दो अंदर भेजने वाले रिक वाहर निखारने वाले चलो तो ऐसी कुछ चीजें कर ली थी फिर कल कुछ परसन हम नहीं से भी दे के थे कि भई काम पर आ गए फिर तीन दिने रहा फिर थोड़ा उसके बाद आया प्रोसेस कोई भी हो उसको फोलो करना सीख लिये थे और ऐसे करते करते एक सो पांस तक तो कर लिया थे कोई सोचें दिन बताओ कितने दे हैं 1824 by 27 ऐसा लगता है कि मैं इसको काट लूँ तो आप 6 से गाट लो तीन बार 6 से 4 बार और 6 बार 12 पर बराबर हो जाएँगे तो 3 को बार तो यह वोगा इनकी समता सम्ता बन गई दिन कौन आएगा B. A की साइता करेगा पहले दिन A. B. दोनों आएगे मतलब तूसरे दिन C. A की साइता करेगा मतलब A. तो सला रोग जाता है और ये दोडवी से चकर A. और B. से शुरूओ कर काम पूरा होने तक चलता रहता है तो यह A, B, फिर A, C, यह सिलसिला बहतर तक चलता रहेगा, चलता रहेगा कि नहीं काम खतम कहा होगा, बहतर भे, अब आप मुझे बताइए, एक ही समता कितनी है भई, और B की तीन, तो पहले रोज काम होगा, साथ, बहतर में साथ हो जाएगा, फिर नेक्स डे, चार दो, पा को रहा है, वो टोटल कितना हो रहा है, 13, करवाना कितना है मुझे, 20, तो आप यह कहेंगे, सर, 13 के पाड़े में 20 नहीं आएगा, तो 20 से थोड़ा कम पे रोक लो, तो 13, 55, 5 step आ जाएगी, 13, 13 की, तो आप कहेंगे, सर, 13, 55, 5 step दो, दो दिन की आएगी, तो कितने days लगेंग अब इसके बाद 11 days होगा, उसमें कोण आएगे, AB का नमर आएगा, जो चक्कर को चालू करा था, उसका नमर आएगा, तो आप कहेंगे, सर, 11 दिन ये 7 प्लस करके, इसको बेंपर बना देगा, बोलो बना देगा कि नी, काम फिनिस, और अपना answer क्या हो जाता, 11, ये तो कल से ही कर लेते, आप कल के लखनों से ही कर लेते, यदि कल वाले सवालाँ को देख रहे थे, तो भी इतने लखन तो पैदा करीए थे आपके अंदर, कि ऐसी बातों को तो आपकर पाएं, कि बोलो बैई क्या कह रहा है, एक पैंटिंग है, ए है उसको बारा दिन में पेंट कर सकता है एंड बी इसे किते में पेंट कर सकता है आठ दिन में बारा राट और सी पी है वई सिट एंडेज में कहां सी बराबर होंगे यह बताओ 120 पे या काट लो इनको दो से रैसे 60 पे बराबर कर लो कॉणा करो इसको पंद्रा से उनकरों वहां देखो वा बराबर बनेंगे और इसको बारा से समय सोच में यह सोच ना आना चीए जैसे मैंने बताया है वैसे वैसे सोच वोगे तो यह फास सोचने में आएंगे अब बताओ काम कैसा भी हो 120 पे समापतोगा कि नहीं हो इनके गुननफल पे समापतोगा इनका गुननफल होगा उतना बढ़ेगा सब जगे पे अब आप ये कहते हैं कि दिनों की संख्या लगभग आपको बतानी है जिन में A दुआरा पैंटिंग को पैंट किया जा सके और B और C दोनों साथ मिलकर एक दिन छोड़कर एक दिन उसका साथ देने आएं पहले दिन A अकला काम करेगा पहले दिन A अकला फिर A, B, C दोनों आएंगे फिर ये अकला फिर आएगा A, B, C समझ गया होगे क्या चाहता है परसं इसके आगे मुझे बताने की जरुत नहीं है सभी परसों में एक साही मसला है और आप कहते हैं सर पहले रोज यदि एक काम कर रहा है तो ये तो किता कर रहा होगा 10 और दूसरे दिन 3, 3, 3, 7, 37 47 कर रहे होंगे दो दिन में कितना काम हो रहा है दो दिन में 4, ये दिली खाओ हुआ है मैंने सौचा वहाँ कुछ दबा हुआ है अब दो दिन में काम कितना बता दोगे उसको 47, टोट लो गया 47 अब मुझे बताओ कहां पहुंचाना है इसे तो 47 दूआ ही पहुंचेगा इसमें तो 24, 24 जाएगा क्या हो गया ये ये अब बताओ दो इस्टेपियां होंगी तो कितने दिनो जाएगे 4 दिन में 4 दिन में कितना हो गया है 4, 24 आब बताओ पांचवे दिन में 5 दिन में ए आएगा कितना पहुंच जाएगा ए 104, 6 दिन पूरा लगेगा क्या नहीं, 6 दिन काम कितना होता है 37, लेकिन काम बचा कितना है 16, तो आप कहेंगे 6 दिन सर पूरा नहीं लगेगा, 5 दिन पूरे, 16 बचा हुआ है, 37 में से 16 करना है, तो 37 तो करते हैं, और करवाना 16 में 17 का बाग देलो, किसी को फिर भी ऐसे लग रहा हो कि भाग देहुंए बोल मेरे तो पूरे, सरीर में तलसो मर्सों लग यूँए गए बाग नहीं देहुंट तो दिक्कत हो जाएगी, तो फिर लगाले तेरे, पूरे लगाले ऐसे लगा, कान बना के लगा 37, फिर 16, पांस तो ही आगे पॉइंट आएगा, फिर यहाँ एक पॉइंट और लगा एसे, फिर 160 बना इसको, फिर 37 चोके कर, 37 चोके कितना हो जाएगा फिर, अब यह भी मेरे कोई बताना पड़ता दिखता है, पाटो, दिख गया पांस के आगे क्या आएगा, पॉइंट चार लगबगा आएगा, वो देख लेना तुम दुमारे इसाब से, मेरे इसाब से बाग नेना मुरुकता है, इतनी फाल तुम पॉकट में मजदुरी मत किया करो, कोई भी बुला लेर का हीदर आये, खादा कोज आर खोड़ दो उसको, अब यह तुमातो काई दे विले ओच तलान, उपने राख की मातान, उपने राख बाता दी यह भगवान है, यह बलकुल, से टिक, वो मातो यह तलान वे तो ओग त अचान पगम, इसको बैटर दब उपर ही रखा करो थोड़ा, तो जल्दी नौकरी लगा दे, तो मैं नौकरी लगाया का क्यों यह वाला पॉर्शन, देख और देख क्या कह रहा है, ए, बी और सी, एक काम को बीस, तीस, दस में कर देते हैं, बीस, दुआ, बीस, तिग्गा, तीस, दुआ, बीस, तिग्गा, बीस, तिग्गा, दस, चिग्गा, साथ पे बराबर कर देता हूँ मैं इसको, आप तो वहीं कर देता हूँ, आप तो इन बीस, तीस, दस को भी नह पूसरे दिन एके साथ C, फिर एके साथ B, फिर एके साथ C, ये सिलसिरा साथ तक चलेगा, तो पहले रोज एर B को मिलाओ वई, पांच, फिर एर C को मिलाओ, आठ, तो आपको होगे सर्थ दो दिनों में, दो दिन में कितना काम हो जाता है, तेरा, आप दो दो दिन का साइकल र लाए नवे दिन कौन आएगा ये भी जो काम को इस्टार्ट करा वो पांच प्लस कर जाएगा पांच प्लस करने का मतलब हो गया 57 बोलो दसवा दिन पूरा लगेगा क्या नहीं क्योंकि काम होता है आठ तो आप कहेंगे सर दसवे दिन हम पूरा दिन खर्च नहीं करेंगे दस दिन से पहले ही नो काम तो दसवे दिन ही हुआ को ये पूछ ले कि कले एक प्रसन आया था कौन से दिन काम समाप्ट हुआ तो दसवे दिन समाप्ट हुआ इस प्रसन में ये पूछ ले था कि काम कौन से दिन में समाप्ट हुआ तो आप क्या कहते है कि दसवे दिन समाप्ट हुआ लेकिन exact कोई मामला पुछे कि कौन से कितने इस से में हुआ वो तो मैंने बताया था काम कितना काम है काम तो है 8 और बचावा कितना है 3 यानि जो करते हैं total तो उसको नीचे रख दो जो remaining पार्ट है उसको उपर रख दो नो सही तीन बटा आठ डेज आपका उत्तर होता देस अगा दिये इसको अगा दिये इसको अगा दिये नहीं लिग दिये नहीं लिग दिये अभी सिंदमून से परसन है ऐसी बात है तो मैंने आपको पहले भी बता दिये पहले दिन चालूवा था उसकी करता के सी काम को कटम कर सकता है और पी कितने दिन में? पंदरा दिन में, तो इसकी सम्ता 10 ती या 30, इसकी पंदरा 25 तीज दोनों को ऐसे नमर से अनुपाद से लगा लें और डायरेक्ट लगा लें, इन दोनों का अनुपाद 2 तीन होता, तो 3 को 2 से गुना, 2 को 3 से यह बराबर बनते हैं। अरे दोनों मिलते हैं, तो पांच काम होता है, और पांच दिन करते हैं, तो पचीस हो गया, फिर सेस कितना बचा, तीस में से कितना बचा है, पांच, तीस में से से का अंस बनाना है, कितना हिस्सा सेस बचा, अंस, अंस कैसे बनाते हैं, वो बताया था, कितने में से कितना, ती के तागी केड़कि तो toael कितना हो गया ? पुरा तो कितना अपैसी मैं से फचीस 3 कर दे तो फिर क्या कर देते है सोँ एन को तो इसमें बता दें फिर आप अंस बता दें कितना काम सेस बचा है उसका अंस क्या होगा किसी काम को 40 दिन में पूरा किया जा सकता था ये दुवारा भी उस काम को 60 दिन में पुरा कर सकता था यदि भे दोनों 8 दिन काम करते रहें तो काम का कितना अंससेस बचेगा तो पहले तो 40 कार 60 का मामला देखेंगे इनके समता सोचो समता बतायता है तो इनको काट के सोच ये 20 से 2 बार, 3 बार, तो 3 इदर कर दो 220 पे होंगे 120 पे बराबर होंगे तो कोई भी काम पूरा होगा तो 120 पे बराबर होगा सारे परसनों में है सही सोच रहे है परसन क्या चाहता था 8 दिन एक साथ काम करा हो तो A प्लस B दोनो 8 दिन अब ये बगएर लिखे पता कर सकते हो मैं समझाने के लिए लिख रहा हूँ कि ये कैसे आये है और इदर फिर काम क्या बच गया सेस उदर बच गया सेस उदर ही तो बचेगा 120 में से कितना काम कर गए वो सोच वाप कहेंगे सर 3825, 5 करते है 8 दिन में आठे पंजे कितना कर गए 40, सेस कितना बच गया 80, लेकिन उसका अंस बनाना एस अंस कैसे बनाते हैं अंस बनाते हैं कितने में से कितना तो 120 में से 80 बचा हुआ है तो बचे का अंस ऐसे बनता है बचे का अंस ऐसे बन जाएगा कि बचा हुआ का remaining part है, वो कितना है, आप 40 से divisible है ये दो बार, और 40 से ये, तो बटा 3 आपका answer होता, ये तो छोटी बाते हैं, परिक्सा के इसाफ सर, बगएर pen किसी बाते हैं, इसमें pen क्या लगाता, आप जैसे परिक्सा में लखन का आदमी होता तो यहीं कर देता, 60-40 की सम में समझने तक तो ये से लिखे हैं, मैं सतर्षा में गराता हूए, उसमें क्या ना टेक्ने क्या जरत है, या जरत है, यवाइर ये फंगा हो गया, देखता है, तो इसमें पगएर पेन भी किया जा सकता था मामला कैसे किया जा सकता था कि ये जो दोनों को मिलकर काम करवाते तो पांच काम करते राट दिन में कितना करते थे चालीस कर देते और जैसे ही वो चालीस होता तो चालीस तो हो गया होता 120 में से रसी रिमेनिंग बसता 80 बटा 120 करके आंसर फिक कर देते आप बताईए देखें क्या होता आप देखो मैं इसमें प्रेन नहीं लगा रहा आप 8, 16 को क्या ही पराबर करऊंगा 8, 2, 16 16 एकम सेला 2, 9 मिल जाएं तो 3 दिन तक कितना कर देंगे 9 16 में से 9 तो कर देंगे ये तो कर गए اور सेस कितना बचा 7 बचा कितने में से 16 में से और क्या ही करता मै यह तो अलकी बाते हैं पहले रोज से बैठे हुए हैं फरस्ट क्लास से तब तो यह अलकी बाते हैं और बाज से बैठे हैं तो फिर थोड़ा-थोड़ा समझ पैदा होने में समय लगेगा एक काम को 20 दिन में पूरा कर सकता है P, P कर सकता है 20 दिन में क्यों कर सकता है इसे 25 दिन में 25,25,100,100,100 पे बराबर हो जाएंगे कि निए बाते तो भी देखो 5 से करता है यह 4 बार, यह 5 बार, 4 को 5 से गुना, 5 को 4 से गुना यह 5 और 4 अलग से भी 100 सकते हैं अनुपात लगा के बागी 20 और 25 को बराबर करना आता होगा 100 पर बराबर होता है दो नए यदि वे 1-7 मिलकर 4 दिनों तक काम करें तो बताओ काम कितना था 100 सो में एक साथ काम करें तो नो और नो चो का कितना काम कर गए 37 तो सेस कितना बचा सेस बचा 64 कितने में से यदि वो परतीसत ना पूचता तो परतीसत पूचता तो महीं से कितने से और गुना करता परतिसत होता है वो 100 में से ही होता है 100 से गुणा करोगे 100 से 100 कट जाएगा कितना percent आ जाता यदि वो परतिसत ना पूछ के बिन्नों में पूछता कि कितना अंसे तब आप इसे 4 से काड़ते 16 बार 4 से काड़ते फिर 16 बटा 25 आता बिन्नों में जैसे पिछले परसन में बिन्नों में पुछा था तो 16 बटा 25 के देते हैं इसमें परसेंट पुछाए तो परतीसत बदढ़ने के लिए कित्ते से और गुना करते हैं 100 से और गुना करते हैं तो यह इससे भी निकार सकते हैं ऐसे कहीं भी कर रखें हो तो में 12 में बी ने चार दिन काम करा सेस का अब अब अफ़रा बारा तो चार तीस पे बराबर हो जाएंगे अब यह इतनी सिंपल बात हो बगएर पैन भी सोची जा सकती है तो अभी मैंने बताए कि सुरू मैं तो से समझ समझ यह सकते हैं कि 36 पर कम्प्लीट होगा ये कैसे-कैसे आए बड़्स रजेश्य कामका अधिटना मा अधिक करता तो आप कहेंगे शरी यह काम करता है तो ये कित्ते दिनों में चोईस कर देगा सेस काम को पूरा कित्ते दिनों में कर देगा बारा में कर देगा और क्या ही करेगा अरे दो दो दिन दो समताल लेके आएगा तो बारा दिन में चोईस समताल लगा देगा खी नहीं आखड़े देख ले ना देख ल्याद देव जी आँ खोंदीख रहो तो और गरबीज को पहले आगे के परस्मों को थोड़ा-थोड़ा-थोड़ा देख के आया करो दो चार को तो पहले से नहीं तो थाइम तो फैसे मिलता नहीं होगा अगर फिर भी थोड़ा वह देख लिया करो तो इस गंटे को मैनेज करने का ही खेल है कुछ मैनेज कर पाते हैं मेरे साथ ही नहीं कर पाते हैं तो फिर उसे साथ से रहे ले लगाओ देखें क्या हो गया ए बीस दिन में क्यों है बीस और तीस को तो साथ पे बराबर करना आ गया है और यह भी नहीं करना है तो क्या है या दो त्यार दिन हो गए माता पोड़ी करते हुए कितने पे बराबर कर दूँगा मैं इसको साथ पे बताओ पी ने कारिया सुरू करा और Q 5 दिनों के बाद उसके साथ आया P पहले 5 दिन काम करेगा उसके बाद कोण आयेगा P प्लस Q दोनों आ जाएंगे फिर पूरा कारिय कितने दिनों में समापत होगा तो हम मुझे बताओ P ने 5 दिन में कितने काम कर दिया होगा तीन के बाव से पंद्रा कर दिया होगा तो इदर कितना काम कर आओगा 45 70 में से इदर कितना बचा होगा 45 अब मुझे बताओ ये दोनों मिलते हैं तो काम कितना हो रहा है 5 5 के बाव से कितने दिन लगे होंगे 45 में 45 लगे होंगे आप कहेंगे सर यह नो दिन काम करें होंगे, आपको यह कुछ है, पूरा काम कितने दिनों में हुआ, तो पूरा काम तो भई, पांस दिन तो पी को लग गए, पूरे काम का दे आन रखना यहां, वो तो बाद में आया है, रसा मिलो गया, फिर कह रहा है, complete work कितने में हुआ, त चौदा दिन में पूरा हुआ होगा, देस, वो कहता, सेस काम कितने दिन में पूरा हुआ, देन में कहता, कि नो दिन में, पी ने कितने दिन काम करा, पी ने, अरा पी चौदा के चौदा दिन काम करा है, पी, और क्यों, पी अकेला कितने दिन काम करा, तब पांस दिन, वहना काम पे तो पी बिचारा चोदा दिन तक आया है ऐसे लास्ट में जरूर पढ़ लेना उसको हिंदी तो पढ़नी आती होगी मालो गनित भी नहीं पढ़नी आती तो यहां पूछा क्या है उसी का जबाब दें ऐसे नहीं है कि आप अपने अनुसार कोई भी मामला हैंडल कर आए है चालो पताईए देखें क्या कह रहा है एक जणा दस में करता है एक जणा पंद्रा में करता है तो मैं इनकी समता लगाने में तो मेरे इसाब से कोई जी जगे ही नहीं अब आप कह सकते हैं सर 110-30, 12-32 ये साब काम करें तो बराबर कित्ते में कर देंगे 30 में 30 ही हो जाएगा ये 60 क्या 15-32, 70-30, 60-30 पे कर लो 60- साट पे भी हो सकता है 60 पे करोगे तो ये 6 हो जाएगा ये 4 हो जाएगा और क्या ही होगा उतर तो होई आएगा भी अकेला कित्ते दिन काम करता है तीन दिन तीन गुणा भी लिख दो इधर तो तीन दिन तक ये करता रहा फिर वह एक काम छोड़ दिया इधर अकेला ए करता रहा अब उतर अकेला ए है इधर तीन दिन भी था तीन दिन भी होगा तो दो के बाव से ये कितना काम कर दिया होगा अच्छे ये कितना करेगा चो बीस चोईस काम को ये काम कितना करता है एक दिन में तीन तो ये तीन काम एक दिन में करता है तो आर तीया चोईस आर दिन में सेस काम को करतेगा बिल्गल छोटी सी बात है तो 8 दिन और पूरा काम पूछे तो दोनों का 8, 3, 11 बताते हैं फिर पूरा पूजता तो 11 अंसर कर रहा होता है नहीं बता देता यह हर्की बाते हैं यदि आप इनको सही से हैंडल कर रहे हैं तो एक-एक बात है कारियर इजी प्रोसेस वैसे तो इस्टुडेंटों से टब समझते हैं लेकिन आप मिसर अनुपात से मेरे साथ साथ आयोंगे तो आपको लगाऊगा कि कारियर ज़्यादा इजी है बनिस्पतोर टॉपिक हों के वैसे ज़्यादा तर इस्टुडेंट आके थर्ड बता दिये जाते हैं आपको इतने सारे कि आप उनको जेल नहीं पाते हैं टाइब टू टाइब ट्री फोर पाइब इतने हो जाते हैं फिर वहां जाके लाइंग्वेज बदलता है वो पढ़के करें वह यह क्या कहना चाहता है क्या करूं मैं आप जाए मालो यहां बारी-बारी से कह रहा हो जाए टुकडों में तो आप सोच पा रहे हैं वह इतना कपने से करवा देंगे चलो देखें इस से देखें अकेला किसी काम को 16 दिन में 10 दिन में समाप्त कर सकता है बी 15 दिन में ए है वो तो करता है 10 में बी करता है 15 दिन में तो 30 पे बराबर कर दो तीन और दो यह तो खूब बराबर कर दिया दस तीन तीस और पंदर दो आतीस और अभी मैंने का ऐसे लाइन सी लगा के जज़ करें आप पहले यह लाइन सी लगाएं और फिर ज़ज करें उसको दोनों मिलकर चार दिन काम करते हैं तो आप कहेंगे सर A प्लस B को हम चार दिन वरक करा लेते हैं आपटर A काम छोड़ के चला जाएगा उधर B काम करेगा समझगे दो टुकड़े का से सोचे मैंने अब आपको समझाने की ज़रूती नहीं है यह तो बीस हो गया और इधर यह पिचारा सेस अकेला दस दिन में तो सेस काम कितने दिन में कर देगा तो के बाव से पांस दिन में कर देगा यह पांस दो के बाव से पांस दिन लगाएगा आंसर सेस के बारे में पूछा है पूरा पूस्ता तो 4, 5, 9 बताता फिर पूरे के बारे में पूस्ता तो 9 दिन में complete हुआ है यह तो छोटी बाते हैं यह दिये कल से आप चीज़ें देख रहे हैं तो यह तो जादा easy वाली बाते हैं मतरब मुझे करनी नहीं चीज़े थी मैं तो इसे कर रहा हूँ कि मानलो ऐसी कुछ चीजें सोच पाएं आप ए प्लस बी दस दिनों का काम करते हैं फिर बाद ए कार्य करता है तो सेस काम को समाप्त करने में एक करेगा तो बोलो तो के बाव से दस दिन में 20 कर देगा इधर कितना बचेगा दस बचेगा आप दस के बारे में क्या कर आला आपका एक के बाव से करेगा एक काम करता है रो कई बार तो बहुत इसी बात पूछ लेता है चलो गई देखें बताओ फटाक सर्थ रामो और मोहन अलग-अलग एक काम को करम से 10 गंठे और 16 गंठे में कर सकते हैं एक रामो है एक मोहन है ये 10 में और ये कितने में 16 में काटें तो ये 5 राठ पांच राठ चालेश पे होते हैं तो 5 को 8 से गुणा करदो 80 इर 16 पंजे 80 पूरा काम कितने पे हो जाएगा 80 पे 80 पे हो गया 80 पे हो गया तो दो गंठे एक साथ काम करने के बाद एक साथ काम करेंगे तो 8 रपांच तेरा डाइरेक्ट भी लगा सकते हैं दो गंटे एक साथ करेंगे तो तेर दुआ कितना हो जाएगा चब बीस ऐसे डाइरेक्ट्स हो सकते हैं बाद में फिर कह रहा है मोहन काम छोड देता है तो रामू बचेगा के वल चब बीस इस में से कम करो पहले तो बीस कम करो साथ चोवन बचेगा इस चोवन काम को कौन करेगा रामू करेगा असी में से चोवन काम को कौन करेगा रामू और रामू काम कितना करता है आठ चोवन को आठ के भाव से कितने दिन लगेंगे चोवन में आठ का भाग दे दो 8-48-6 दिन तो पूरे लगेंगे 8-48-48-6 दिन तो पूरे लगेंगे 8-48-48-6 दिन तो और 6 और बचेगा 6 बटा-8, 6 बटा-8 का मतलब होता है 3 बटा-4, तो answer क्या बचेगा C option बचेगा दिख रहे हूंगे यह तो, ऐसे ही कर रहे हैं पर सोचना आगया होगा इसे दो टुकड़ी, तीन टुकड़ों में ऐसे डारेक्ट सोचवाए तो, बारी-बारी से सोचने वालों से तो कम है यह काम बारी-बारों में तो बहुत ज्यादा काम था है इसमें तो टुकडों में सोचना है बस डिरेक्ट ये रिए कल वाला काम सोचना आता था तो ये तो उसके सामने छोटा काम है A करता है A काम को बहतर में B करता है 90 में और फिर दोनों 30 दिन काम करते हैं फिर B काम छोड़ देता है तो 6 वर्क को A ने कितने दिन में खतम करा मैं सीधा ही लगा देता एक A है एक B है ये बहतर है ये 90 देखो अलग से इनको काट लो बहतर को काट लो ठारा चोक रा ठारा पंजे छार 5 आएगा तो इसको 5 मान लो इसको 4 समझे पाएं कैसे माना मैंने देखो मैं यहां फटाक से करता हूं गन्ना ये इम्पोर्टेंट गन्ना है यदि इसको आप समझपाए तो यह समय गुणा सम्ता में मैंने शुरू में काफी टाइम लिया था कि भाई आप समय गुणा सम्ता सीख जाएं कैसे भी फरलोट के अब आप मुझे बताइए नो चोका चाथ तीस कहां जाके काम पुरा होगा तीन सो साथ पे दोनू मिल कर किते दिन काम करे तीस दिन तो दोनू मिल जाएंगे एपी को तो खुणा करतो कितने से टीस से और फिर बचेवए काम को कॉण करेगा ए करेगा तो एपी का मामला हो गया 5449, 9 ते कितना 27, 270 तो इदा 945 90 को कौण करने आएगा तो ए की efficiency कितनी है 5 तो 5 के बाव से करेगा तो ठारा पंजे नब्बै सेस काम को कितने दिन में कर देगा 18 में कर देगा ये तो easy है मतलब इन में तो कोई इतने ज़्यादा गणना भी इतनी कोई है भी नहीं है आसान से नम्मर आते हैं थारा दिन में तो ये बारतिया चत्तीस थार दुआ चत्तीस पूरा काम काम कतम हो जाएगा 36 पर वो एक साथ काम करना प्रारम करते हैं ए बी ने एक साथ काम प्रारम करा केवल दो दिनों के लिए काम करता है लेकिन एक केवल कितने दिन काम करें जेस काम बी द्वार आके ले किया गया नहीं दिखा एक साथ काम करें उसमें तो एक तो दो दिन काम करके बग गया मतलब अ धकिया है अब आप मुझे बता हो ओप यह नहीं कितना काम All paycheck तो आप यहां से कहेंगे आप देखों यहां मुझे यह नहीं करना कि परसन नहीं लगाना कि परसन में मज़़ूरी बाट नहीं है एक देखो खास बात दीए आपके पहले कैर मैं पहले भी बता चुका हूँ आपको कि मज़़ूरी कैसे बढ़ती है सम्ता के अनुसार मज़़ूरी में इसा किसमें बढ़ती है सम्ता सम्ता लगा लीजिए ए कितनी सम्ता यूज करा बी कितनी करा टोटल काम कितनी सम्ता का था शट तीस में से ए कितनी लगा गया यह देख लो आप, आप कहेंगे सर ए लगा गया दो दिन, ए कितनी सम्ता लगा के गया होगा च्छे, ए कितनी सम्ता यूज करे हो, च्छे, और बी बच्योडी सम्ता यूज करे हो, लोगो ना, तीस, कुछ बच्चे तो ऐसे करते थे इसको, ए तो दो दिन करके ही तो बग गय तो दो दिन में कितनी सम्ता लगाई होगी उसने तो च्या लगाई होगी ? oral Kr1, किसमता शूंप। 2 elephants 1 хват,400 चार सो एक के मौन्ड में तो 400 और lists को corporal चार सो अर बी के मैं पांच गुना कितने हैं 20520 सटीस बीका इस सब अबना था आधोन सब ड़ते दोजया वह करो तो तर तेने निकाल dessert करनी ईया तो दिन भीनिकाल लोगा का इस हिए धिए अधिक बिन काम चॉह कि बाली कि लिधा ने समझ पहले इसा निकालकर भी काम सब्सक्राइब करें यह तो पहले ही पथा चल रहा है तो तो दिन गाम करातों बचावा भी तो करेगा फिर मार दोगे ने माटा तन के बैटो एसे सही अप्के बैटे वे ओढ़ जो ऐसे बैटे अंटिका के वो भी कहरें गे थनके बैटे वे हैं अजय है ते रहे अब को सभी चल रहा है विसे नोग रीन नहीं लगा अब लग जाए गागा तो श्याति भैब हो गया गया कोई बात नहीं हो भी होई जाएगा नहीं होने के भी कही भाइटे हैं अब श्याति सुदा आज में वह अच्छे लगता है कि ब्यान नहीं ओना अच्छा था और जिनका नहीं हुआ उनको क्या लगता है और अच्छा है तो अब देखलो आप दोनों तरफी भाइदे में हो जिदर भी हो दरी अपने आपको तसली दे सकते हैं अब जाती है और इतनी सच्दश के तो जाती है आदमी मंदीर के बार पहले पहले सो महर को बार करें रहे हैं तो आपने तुमारा आजड़ा सुन ले लो इतने कांत में रहने वाला आदमी वहां जा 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 कि उसके पास जुल पहले लाई जा रही है तो बिचारा इरिटेट हो गई वह तो कुछ बोल नहीं रहा है तो अदो वह है तो शुल रहा है और पाणी ऐसे पाणी डाल टेव एक एम रहे पाणी न डाल पर आपके पास अए दृएं लेकर कि बगवान भी चारा खुद फरिशान हो रहा हो रहा है कि वैसाम समझ्षा है आज कर तो जितने लोग पड़े लिखे हैं वैसे वैसे हरा आदमे के लिए भाकवान के लिए भी समझ्षा बढ़ा दी विचाहे के लिए कोई भी वह वह भाई मुझे तो लगता है नहीं है फिर भी कोई ना कोई जिन स्वाला चली रहा होगा मामला वै अब देखें क्या हो रहा है देख वैसा मेरे देखने के बसकी बात नहीं है सुरम ऑड़े तो एक वैसे हो अपने पास भी पुरा ना कि भाई माल लोगे एपल 15 चल रहा है तो एपल 15 योना चिए फिर एपल 6 एपल 7 कि होना चीए लेटेस्ट वर्जानी होना चीए वैना हो ऐसे दिक्कत करेगा अमानलों परिवाहर में एक आदमी गुनीस होगा गुनीसवी सदी के खया रात का है तो वह परेश्या निमेरा या तो खुद रहता होगा या दूश्रों को रखता होगा जे देए के अंद रहा हुँम को मॉबाई च्हा नहीं लग रहा तो पिर बइस सब्स्ट…! जादा है च्हरों कर दर्स होना चीए व्यमीरा के ह्लना हिए यह संट परार्शों के फास शिक्र कर रहे होना चीए थ हो च्बंवाहर में के बॉत पास नहिं कि होना थी यहिए यह त से तो वोई है सारा सिस्टम डूरे आपको लेकर उतना सिम्पल वा नहीं है तो भी रहता है कि वह फेस्बॉक नहीं चलाएगी इंस्टाग्राम नहीं बागी तो रहता है आपने इतने विक्सित तो यह नहीं है और अब उसाहिर प्लस और माइनस सारे हैं आप तो इधर देखो रड़ यहां है जैसे जिसके गर वारे खुच हैं वैसे सब्सक्राइब इस दोर में रहस्ते बचेरे जाएं वही खूब है क्या? क्या? नामों को चैन तो देख परिक्षा वाला जो नाम देगा वह रखता हूं मैं तो मैं थोड़ी लगा के लाता हूं अब साक्सी को तू और देख ले कुछ ना कुछ अब कॉमल रिये लेटेस्ट नाम है माल लो पहले कमली कहते हूं अब कॉमल को कितने में काम करते हैं और कॉमल उसकाम को कितने में करती है? अब बता हो यह साक्सी कितने में करती होगी? यह सोचना आ गया ऐसे माल लो तो आदे से ज्यादा परसन हो गया यह जल्दी से जल्दी सोचना है अब तो क्या ही है? आप तो वो कह रहा है कि पूरा काम करवाना है तो 110 तक महुंच जाना 110 समझ गया? इंक मल्टीपल एक साथ काम सुरू करा तो साक्सी प्लस कॉमल दोनों किते दिन तक काम करी है? तेन दिन बाद साक्सी छोड़के बग गई कॉमल बची अकेली से इस काम को पूरा करेगी कुल संख्या कितनी लगी जिसमें काम पूरा हुआ हो कुल का मत्रब है तीन दिन तो ये बचे हुए दिन ये मैं निकाड लेता हूं तो अभी देगो तो नो 11 के बाद से करते हैं तो 33 ये समय से 30 कम करो और 3 कम करो 770 कितने के बाद से होगा? पांच के बाद से 570 में 5 का बाद दे दो तो 1555 पीच एतर होता है 15 तो पूरे दो बटा 5 और नहीं समझे? अब मैं आप से ये कहूँ कि पूरा काम कितने दिन में हुआ? पूरे के लि ये वाले नहीं दिये थे 15 15 वाले ये ही दिया है बटे वाला ही तो इसको सोल नहीं करें फिर बटे वाला दिया है तो ऐसे रख ले सततर बटा पांची सततर बटा पांच में तीन जोडना बताया था एसे मिसर बिन की तरह कि अगरो पांच तिया 15 15 जोड़ देंगे सततर में तुछ देख रहा है डायरेक्ट डूरेक्टरी का इर्वो सब तु सारे काम तु देखले ना अपने जीवन में लेकर तुछ देख स्वाधी में तु एक काम वाइसे गरेगा पेर भी स्टेप टूइस्टेप यूट आएगा फिर वाहां डायरेक्ट नहीं फिर तो यह द्यान की तरह चलने का और विगार कराने का मोख वेसे अब आप तो पानी नहीं पूछ रहा उससा में तो आप तो यह दू तो अप्तों नक्रे करते रहा फुल रहा है पूरे नहीं है पाइध में तुर देकर रहता है योई रहता है तक सचति में इतना दिखावा करता है इतना धिखावा करता है कि साड़े के 5-10 लाग का तो अगरी हुआ बता रहता ही अन्य टेक्रइव पांच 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 से जारी बद्चा अगली पांदास और किस तो मेरी उसमें जाए इसकी agoraût neuen जेंगे पांदस आतो वह शॉसमें दिखा मिधवा हम थोढ़ी कर सक्ता है माधल लोग पढ़े वहतों तो इस नहीं पिर बगयर पोर्ट जाएगा पिर अगले देखें भी वहां कि तुला पोर्ट इनुर में आया है सब को पता रहे ताय कि रिखें कि एक कि एक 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 लाए सब तहीं है सब समय तार आसकल पेले वाइवाई तो समझ जाएंगे ले तुम है आदमी की पास पॉर्चैनर में जायेगा को और पॉटनर के पिल्पाल लाइगा को किय क्या करेगा मैं तोभ पहत्दली चाला गया हमारा तो पासमें सस्वाब रवसी ख के लट देगी भी आवशक तक हां है आपने तो फिर कुल नजदीग है से मान ले मौट साहिल से जाता हूं तो इसटार्ट करते हैं शुस्रा लाजाता है आपूआ आजाता हूं तो बैठना भढ़ता है तब पाले आफ ए पह रहता हूं क्या चार्ट महारा लाट लगा है साहर का पूरा सादन हो लगा विला अचीछ डिखो देखें इसमें क्या ही गह रहा है ए है इसमें आप आड़ने और बी कितने में भैंते इसमें इस अपता नहीं कितने दिन नौ इधर पता नहीं है इधर पता नहीं है इधर का पता है कि सला एचला गया तो बी कितने दिन में निमेड़ दिया काम को 17 में ये लो साथ इधर का दे रखा है इधर का मैं फाइन कर पाऊंगा तो अब मैं अब मुझे बताओ A प्लस B नो से करते होंगे और इधर B करता होगा 4, 17, 68 इसने कर दिया तो पहले तो आप 60 गठा हो उसमें से 60 गठा दे तो कितना बसता है 22 बत जाता है यह दर 8 और गठा देते फिर अससी में तो 9 अंटे 22 कितने दिन लगे होंगे इन दोनों को 8 दिन इन दोनों को लगे होंगे बहेंतर और उसको 17,4,60 उसको लगे होंगे दिग गया कैसे सोचा कार्य आरंब करने के कितने दिन बाद ए तो विच्छार आर दिन में बग गया था तो फिर कारी आरम करने के आर दिन बाद बग गया था यह आंसर पूरा काम पूछे तो सत्रा राट पचीस दिन में रहे टोटल वरक पूछे तो पचीस दिन में वो जैसा पूछे वैसा वैसा उसको आप बता सकते हैं आ गया होगा सोच नाइस को कैसे सोच रहा हूं मैं इस प्रसमाप्त करूंगा चोईश पे और सी मिलकर दो दिन काम करते हैं इस प्रसमाप्त करने में चार दिन लगे बाद में कम लिखें कोशी सक्रें इमें से क्या नहीं लिख सकते आप पूरा देखें जो मैंने सो लिसन वाले नर्स दिये ते उन पर पूरा लिखा हुआ है एक एक वन बाई वन इस टेप बाई स्टेप जितनी बात मैं यहां बोलता हूं उतनी लिखी हुई है मतरब लेकिन उतना लिखें नहीं सोल करते हैं समय आप खुद क्या लिखें उससे थोड़ा तम लिखें पर कौन सी अब देखो मैंने वह समता हूं ता वहीं लगा दीग नहीं डायरेक्ट के चोई साइस तो वह कौशीज करें छोटे-मोटे आंकडे आप डायरेक्ट सोल करें इस दिन में पीव दिन में और भारा दिन में अग्सक्राइब आए जोगे लिख बरबरकर ओगे आप कहेंगे बी और सीने काम को आरम करा पर अप रंत तीन दिन राद काम छोड प्रंतू उन्हें तीन दिन मतलब ये दोनों तीन दिन ये बाद काम छोड़दी इसके बाद सेस काम को उइं हो ऐ करेगा तो तीन दिन में भी और सी 12 बहुदं कर गया वो कि तीज मचार बश्मशा अलोगा अम उचे आप बताऊ हो यह The को तो है पुझे तो ध्रीचा निए करदेगा मैंं पूरे काम दॉचे और पुझे तो तätा बताना से यह नची ती ततास अ करना कर देने वाद करो देगें निकालो देगें फिर करते हैं धन्यावाद वर तो क्यार नहीं तो चलाएंगे या भी दो A.B.C. 10.12 और 15 हमें कर देते हैं तो 10 12 पंदरह तो 60 पे 6, 60, 12 पंदरह चोकिया साथ टारेक्ट ही कर रहा हूं मैं A.N. काम प्राणम कर दिया 60 पे पुरा होता है 60 तो A. काम को आरणम करता है 1 गंटे बाद B.B. आ जाता है 1 गंटे बाद A. A. प्लस B. और जाते है एक एक कारियरत होने के दो गंठे बाद ए यहां से कारियरत होने के दो गंठे बाद यहां से दो गंठे का मतलब है यहां तो एक गंठा ही लगाए बीच में यहां से एक का चालो हने के दो गंठे तो एक गंठा यहां एक गंठा यहां तो बीच में A प्लस B को कितने गंठे ल हो गया, एक इतनी सम्ता से काम करता है, छे से, तो अच्छे, एक इतनी से करता है, ये 6 प्लस 5, 11, 17 हो गया, 17 को 60 में से गठाएं, तो इधर कितना हो गया, 40 बच गया, 45, 3 नो करेंगे, तो 6, 4, 10, 5, 15 के बाँ से करेंगे, तो 15, 45, 3 से तो कमी लगेंगे, थोड़े से, तो 15, 32, वातीस, दो दिन तो पूरे, दो गणटे तो पूरे लगेंगे, और 30 के बाद बचेगा, 13, 13 बटा कितना बचेगा, 15, 2 सही 13 बटा, 15, तो पूरा काम कितने दिन में हुआ, एक गण ठाई दर, एक गण ठाई दर, दो गण ठेर, 13 बटा, 15, इस सा और, तो चार तो पूरे लो प्राद अपिया सब अपैसे रोकुम को देखके लग गया था पहले ही और पुर प्राब अधनी जारा तो लग गया था कि कॉन सा क्वेशचा आने वाला है बिला देंगे में लगा हो देर कि क अ X से काम को 14 दिन में कर देता है Y से 21 दिन में कर देता है दोनों एक साथ मिलकर काम परादम करें तो देखो 14 का और 21 को काट लेना यह साथ दुआ होता है यह साथ तियां तो दो वाले को तो 3 से कुना कर दो 3 वाले को 2 से कुना कर दो बराबर हो जाएंगे अखर उनुट और मिलकर पूरा काम करें कैसे भी करें 2022 पर एक पलोगा से डूनों ने मिलकर काम्ता रादम करा एक शजैनल माइन रिपा लेकिन संपैसलू करने ने बालेो 반 रेकिन काम करन आתחसीड़ेकर तो इधर तीन आता लेकिन उद्र से काम खत तोげ यह पता नहीं है अब तो क्या ही करना है वाई का दो के बाह से इदर कितना हो 6 42 इसमें 6 इदर होतो इदर कितना वह आोगा 37-37 के चपावसे हो आओगा 5 के बावसे आफ पावसे 7 चपावसे 7 दिन तो पूरी लगे ओंगे 7 सही एक बटा 7 कि दिख गए क्या कह रहा है यह बता देंगे कि यह तो और किमल की बाते हैं कि कुछ कल वाले पॉर्शन में थोड़ी लखनों की बाते आएंगी थोड़ी थोड़ी एक काम को हार दिन में बी चोईस दिन में एक साथ सुरू करते हैं पूरा होने से चार दिन पहले चोड़ देता है पूरा काम करने में ए और बी दुवारा लिए गए दिनों के संक्या बताओ अब देख गो आठ को टोईस को तो में क्या होने से चार दिन यांनि लास्ट के चार दिन कौन काम कररा था A छोड़ कर चला गया था B यानि लास्ट के चार दिन B काम कर रहा था शुरू का मुझे पता नहीं है इसका मतलब यह हो गया अब आप कहेंगे सर चार दिन यह काम कर रहा था तो एक के बाव से कितना काम कराओगा 24 में से 4 तो इधर कितना बचाओगा 20 A और B कितना करते हैं 4 तो 4 के बाव से कितना दिन लगाओगा 5 दिन इधर लगाओगा 4 दिन उदर लगाओगा पूरे काम को पूरे करने में कितने दिन लगे होंगे 9 दिन लगे होंगे पूरा बताना हो तो दोनों को जोड़के बता दे यह कही से गीत गानिके वस्ता में बैठे होई है वो जयान दे हाँ आप लिए आप कि देखो जाए हो जाए है कि या कहरा है गुट पता सा मंगा लेहां ने में तो गूगरी राणाओंगा उट एम में तो पाशा मर रहा दे हैं गूगरी भी देते दान तो पर्दब खाले हो बार कट देए नहीं करा कम करो, भूख ओती है तब तो कम करते हो नहीं करें? आप पर देले किया हो गया तो गूगरी का अगरी खासते हो गया, आप तो तुमारी भीजती हो जाए लखकन की चीज खालो तो कुर कुरे चिप्स वो खाओ दूम तो उनमें आदा है तो और पीजा, बर्गर, गोपर, लाना वो सारे तीन से काट लोग किसी को लगता है या बहतर आता है तो अभी थोड़ देर पहले मैंने बहतर पर बराबर करता है नौँटे बहतर, अठारा चोकर, चोईती है बहतर, थोड़ देर पहले भी आई थी एक अगनना आपको पता हो तो पूरा काम कहां खतम करता मैं 22 पर सुन ना लेकिन उन्होंने एक साथ मिलकर काम प्रारम करा तो एक स्वाई जैड ने एक साथ कर दिया एक स्वाई जैड ने एक साथ ही काम पूरा कर दिया किन्तु वाई और जैड ने काम पूरा होने से करम से तीन दिन काम पूरा यहां से एक जने ने तो करम से तीन दिन पहले और एक जने ने दो दिन पहले काम पूरा होने से दो दिन पहले काम चोड़के गए तो कितने टुकड़े हो गए तीन टुकड़े हो गए दो बार चोड़के गए वाई तो चोड़ा दा तीन दिन पहल सब्सक्राइब कर दक करता हूँ है तो यह कितने समता से काम करते होंगे 15 से कितने से करता होगा 11 से तो यहां कितनी समता ही हूझ हो गई ज्यारा और अकेला एक सिनद्राइब करता होगा आर्ट आर्ट अर्ट है इनीस रहों होथा है तर्में से उन्ट लुगा कि यह 4-3-4 क्या करता है हमां ऋंतर्ट हम करता है है जो दिन काम करता है तो इस सोडा करेंगा यह थो तो अब मुझे 11 तो यहां काम कर दिया, 16 यहां काम कर दिया, कितना काम कर दिया, उसने 27 कर दिया, 27 को किस में से गठा दूँगा, 20 में से तो यहां कितना बचा, 45 काम को 15 के बाहर उसे करें होंगे, तो कितने दिन में कर दिया होंगे, 3 दिन में, सुनना, अलिक से वाला यह लेकिन उसने पुरा काम नहीं पूचा सुनों किया पूचा क्लोगि itself का कशि human Vision पुछा है अनुछ बताऊं यह बाई का रहा और ज्रद का यूगतान क्या रहा में यह का यूपवंदय मेघ्राइन सौघ्ध कि निया काम बस तीन दिन हो कितना वाई हो टीन धेर हो और तरह लीड निया च्यार दीन च्यार दिन को नी इन दोनों का योग्दान यह रहा होगा वैंज टूर एक नुपाद एक रहो गदान पर यूगदान होता है या तकी अ गभया कैसे निकखान हमें दोनों का योगदान मैं अभcciones इस लेकिन इसमें language बगल जिए है अपने से कि बता भाई ऐसे इसलीए मैं कहता हूँ एक एक समताकार सबकी जान कारियों नीच आहित गया कि इस इन में कि इनMAN कर रहा है इस दो कि देखो देगे क्या कहे रहा हूँ कि अ कि सब्सक्राइब करें दो कितना बताएंगे नो दिन के बारे में पूछ रहे हो कि पूरा काम कारियो कितने दिनों में समाप तुआ है जखे लिए जब सकते सवा निवाद कर दें इतना ही जदा मत प्र लेना ओर जगे तो पुरा पुरा थाइम डिखे आते अथा जह झालता हैं ते ज़्यान में इस जद्वाई तर्शाथे जिद्दिध यांटेन्स अजड़ कर दोह से कर दो कोट में भी ऐसे मजगर्मियों का टाइम ओना तो मेरे देखा देखे में दूले उले रहने तो फुल गर्मी पढ रहे और अंदर से चाथा चुटी लागरिया और बाहर का रहा रहो पने चुट्चा बैटे रहे जा है और यहां किलास में चुट्चा बैटने वह जो रहा था है पंका बंदो तेट वाई साओ पंका और गोड़ी पर गुर्मी में अपर पेंड और ऐसे भी तो नहीं है कि वह साथा में पैले यार कोट पैंड सर्दियों का मामला होता है वैसर्दियों में पैल ले तो देगे नब है अब बढ़ाओ देगे ए भी और सी कितने में करते हैं दस बारा पंदरा में सुनना सब्सक्राइब करते हैं मैं इनको साथ पर बाराबर हो जाएगा यह तो पैसे एंटेस आरे को साट क्या कह रहा है इने काम पूरा होने से पान दिन पहले छोड़ दिया लास से पान दिन सब्सक्राइब काम में कि पहले ए चोड़ गया था बी तो फिर जोड़ गया तो कौन नगे तो पिंट रहे हैं यह थैक्ने काता यहां से पांस दिन स्पांस देर से पांस दिन और दीन एक ईडरी आइड जिन यहां टो दिन यहां बीच में तो किते बैनाल बात कराइगा यह डो दिनका और यहां तो तो इंडिन में दो द बाद यह डिरा तो यह डिन डीयरा होगा तेन दिन व ड़ेया होंगा है कि रि nega औरSmith ८्रांटन 12 और 13 Circle के ओंगे तो दो दो दिन्हां लग्यां यह लाँ व्यमें उस और 2 दिन्हां लग्यां कंप मतरा काम समस्त काम तो पांच युद किते दिन में आओंस आति न में गया हो और सभी में तकरीव lieu कीन हुआ चलि यह था कि 10 15% ऊवर भूचे गे अ है तो तो यह करेंगे अब है अब है अ अब यह अब यह केले किसी काम को एए और भी किसी काम को कितने में करते हैं 45 और 40 में, यसे 5 से काट लेना, 9 बार, 8 बार, तो 8 इदर लगा देना, 9 इदर लगा देना, समझ गया हूँगे कैसे लगाया हमेने, पूरा काम, 9, 4, 3, 3, 6 में हुआ होगा, दोनों ने एक साथ काम चालू करा होगा, A, B ने काम चालू करा, A ने कुछ समय पस्चात काम को होता है ? 207 सबस्चे कम करेंगे तो 208 इस सषय howled, 108 साथ कम करेंगे तो एक सबसू पर इपन काम को तो दोनों मिलकर करेंगे किस बाह से 27 गाहिए तो यह 17 के बाह से खाँ दिन बाद शोड़ दिया था यतने दिन बाद शोड़ दिया था नो दिन बाद शोड़ धा फूरा इस पूरा काम फूस तो दोनों को जोड़ते फिर कैसे बेटी आए से नव मॉमेंट और परिशान अव गई तो फट्डाही छोड़ देटेट तो तो जमाने काई आनंद ले बस तो सार है इतनी कंपल सरी कहा है तेरे पड़ाई है लड़कियों को तो वैसे जरी नहीं है जब चाहिए गर भी जाके वह सकते हैं हम नहीं पड़ेंगी तो महाल लेते हैं करवाले कि भाई परतन और तन महां जी लेंगी रहे क्या है भाई नहीं को सब्सक्राइब कर लिया जाता है कोई बातनी है यह कैने कर दिकली तरही साथ फिर धोन दिए फिर उत हैं तो अपनी आस्पास वाले सारे होते हैं फिर लड़काउं के लिए तो चोड़ना तो इसी है मेरे इसाब से लड़कों को तो पिर भी साब है आई पिर लटीए इसाइए अब दोलेगा है अब देख लिए तो पर भ कर दोनना कर देता है ये अकेला कितने दिन में कर देता है त confiance करते के यह पता सुन है कि आपकर किया सके रहा हुं हो से दो नो चार दिन तक तो काम करते हैं फिर काम करना बंद कर देता है वह है य clinically do गौर सब आई एक इत्ते दिन काम कर दिया फिर बंद कर देता है से स्कामे करता कि धिर ह्लुक्त झाया suffi करता है कि टेंगमे कर दे तेद आंग से परशना घ्रपो गई लेक्क उखली आगया अ या जो प्रसन आ गया व्हें वैले अर्ट सो कि मुत लेज़ बल निगे थर फोर अब वक्यान सोचना बी के बारे में सोचना की कैसे काम को कर रहा है कितने में से 10 में से 6 काम को किते दिन में करता है नो दिन में से 10 में से 6 काम का मतलब है 2 से काटेंगे तो 5 में से 3 3 को 9 में करता है तो 5 को कितने में करता होगा 15 में कि अ भी का काम निकारना न आ गया देखेंज के सनिकार दिया मैने बगए कोईव ना चैर darleरlar नो यहाँ एक न याच भध कर एगाएगा और फिर डलत ढ.' तो भी निकाला जा सकता है अब इसे एक को तो मिटा देना आप समता सोचना नाई फ्रेस समता में की समता सोचने आती है तीन और दोर तो नो मिले पांस देखे देखे देखो यह उत्तर में एक से किन में बता सकता हूँ जान से देखना इन चीजों को यह ज़्यादा आसान चीज़े हैं थोड़ा सा रुक के देख लें ऐसे कहीं आ गया कि A अकेला, B अकेला और C अकेला A अकेला, B अकेला, C अकेला और वो कह रहा है, B C मिलकर कर देखो, लास्ट में पूछ रहा है, B C एक साथ मिलकर इस काम को कितने में कर देखे, तो देखो आप कहेंगे सर, यह तो ठारा, यह कितना, C का पता है गया आपको, C का पता नहीं है, इसका पता मैं कर सकता हूँ, कै मैंने कर सकता हो अभी मैंने इस किसम था सोची तूरण से सोच लो eu huge क्ता क्टिण लाट काम करते हैं नो दिनों तक कौन करते हैं ये और दी अब नहहीं में सुछाद काम तर्फ कार्व टारा काम कितने में करताले के लिफेस से loevक मैं पहले रोज में आठाउब कर था पाँच में अगया कि नहीं, सी कि पर दीकित पाँ सब्सक्राइब है पता चल गया गई जिसको पीस का पता चल गया लगंग से तीनों की सबस्क्राइब लो और्से काट लो एक सओसी पर प्रिटाय आप वह तो अलग दो ढगाया है लुए है तो बताओ यह नहीं अधिश्वा चीह में में एक सी वाइउ नहीं नहीं पर लुए लोगों के लिए लेकिन आप यदि सोच पाते हैं जो चीजे सिकाई हैं तो उसको डारेक्ट सोच सकते हैं यहां समझ गए ठारा काम नबव में से सीने चार दिन में कराया है ऐसे सोच लें उसको तो नबव में से ठारा मतलब पांच में से एक और एक पराबर चार दिन है तो पांच पराबर बीस दिन एक C है, एक D है, ये किसी काम को 40 दिन में करता है, ये अकेला किसी काम को 10 दिन में करता है, ये किसी काम को 8 दिन में करता है, और ये किसी काम को 5 दिन में करता है, तो ये दोनों मिलकर काम को कित्ते में कर देंगे, A और B मिलकर कित्ते में कर देंगे, चारों मिलकर कित्ते में कर सकते हैं ये किसी भी सेस्क्रम में आ सकते हैं ऐसे परसना आपने देख लिए कि पहले दिन ये आए दूसरे दिन पी आए फिर सी आए फिर डी आए ये सिलसला काम पूरा होने तक चलता रहे ऐसा भी हो सकता है कि ए और भी पांस दिन आए फिर ये बग जाए उसके बाद सी आपको ये ध्यानोना चीए कि मानलो ये आदमी 40 दिन में करता है तो इससे आप क्या समझे इससे आप ये समझे कि एक दिन में कितना वर्क करता होगा 40 में से एक करता होगा एक दिन का काम मैं कहूं कि ये दो दिन में कितना काम करता होगा ये मैं एक ही detail प्रवाइड करवा रहा हूँ तो ये 40 में से 2 40 में से 2 को में कहता हूँ 2 बटा 40 या 40 में से 2 1 बटा 20 वो आगे की कानी है वो आप solution कर लेंगे फिर 3 दिन में ये काम कितना कर देगा 40 में से 3 ऐसे 3 दिन तक करता करता ये 49 दिन में कितना वर्क फिनिस कर देगा 40 में से 49 वर्क कर देगा फिर हमने पढ़ा कि 40 दिन तक ये कितना काम कर देगा 40 में से 40 पूरा एक काम पूरा एक काम खतम हो जाएगा ये आपको बताना ना चीए कि 27 दिन बाद कितना काम छोड़ के जाएगा कितना बचा के जाएगा यह मैं सुरुवात वाले पार्ट से आप से डिस्कस करते आया हूँ फिर यही कहां नहीं कुछ इस प्रकार से बयां कर दी गई हो कि ए है वो दो बटा तीन कारिये ए दो बटा तीन कारिये बीस दिन में करता है ऐसे किसी ने कहा, ऐसी language भी खूब पढ़ी है अपर ने इसका मतलब मैंने ऐसे कहा था कि तीन में से दो काम तीन में से दो काम 20 दिन में तो आप इसको ऐसे simple form में पढ़ेंगे कि दो काम 20 दिन में, देन एक काम 10 दिन में हुआ होगा और तीन काम total माना है तो ये पूरा काम 30 दिन में कर रहा होगा सही किसी को मैंने ऐसे कहा कि मानलो किसी केस में आपके पास ऐसे आ गया कि 40% work 20 days में करता है ऐसे आ जाता कि 40% काम ये 20 दिनों में करता है तो आप क्या करते तो आप ऐसे करते कि 40% काम यदि ये 20 दिनों में करता है तो ये 100 में से 40 काम परसंटेज का मतलब होता है 100 में से 100 में से 40 काम 20 दिन में तो 10 काम 10 में से 4 काम इसे भी मैं काड़ता तो 5 में से 2 काम 2 बटा 5 कहता हूं मैं 40% अब कहता 5 में से 2 काम 20 दिन में 2 काम 20 दिन में तो एक काम दस दिन में, पांच काम पचास दिन में, ये complete, नीचे वाला पूरा काम होता है, ऐसे मैंने पूरा काम भी करना बताया था आपको, फिर उसके बाद हमने इनकी समय और समता सी की थी, सबसे important task इस chapter की, कि ये कौन सी जानकारी है, टाइम की, ये टाइम है की नहीं सब के complete work करने के, फिर मैंने कहा था, इनकी समता, समता की से कहते हैं, मैंने ये भी कहा था, कि समता कहते हैं, एक दिन में, इकाई समय में किया गया, कार ये क्या कहलाता है, समता, एक simple सी बात ध्यान रखें, इकाई का मतलब, एक मिनट में, एक दिन में, एक गंटे में, सिंगल म लेकिन मैंने यह कहा था कि इन सब को गुना करके देखो समय को समता से गुना करके देखो यहां इस तिर मिलेगा 40 से 40 कर जाएगा इसको गुना करके देखो यहां भी तो एक ही मिलेगा इसको गुना करके देखो यहां भी एक मिलेगा इसको जुना करके देखो, इन सभी को जुना करने से अनुपात बराबर आता है इसलिए हमने एक नियम सीखा किया ऐसे वैसे कुछ नहीं करेंगे हम बतावटा में कुछ नहीं लगाएंगे, हम सिर्फ और सिर्फ इतना करेंगे कि sum है गुणा sum ता हमेशा क्या कर देंगे बराबर कर देंगे हर portion की बस simplicity ठोरम थी एक और मैं ये कह सकता था कि 40 पर ये बराबर हो सकते हैं या इनका अनुपात रहे से कई सारी तरकीबे मैंने बताई ये 40 एकम 40 1040, 845 और 580 ये हो जाता यदि मैं आपसे कहूँ कि A और B मिलकर कितने में कर देंगे इस वरक को A और B मिलकर कितने में कर देंगे तो आप 2 सेकिंड में बता सकते हैं ये सार यदि A और B इस काम को करने आएंगे तो इसकी efficiency 1, इसकी efficiency 4 तो इन दोनों की efficiency तो इस जैसे लखनों के बढ़ेगे कि नहीं तु यहान रिख दो अरे यहां फोट brit 2 ए फोटा भी एन की नहीं का Um आप जोड़ दे तो मैं एक को चार को प्रफ पांच को जोड़ा तो यहां कितना बन रहा होता दस और दस में करते या 40 तो ये चार दिन में करते थे अब के अब कहा एक है इन ए बीसी डी चारों को जोड़ दो भई a b c d चारों मिलकर कितने में करते तो आठ पांच चार और ये सारे बार आज चेकर था अगा हम इतना ही है हो गया गया अठारा आप देखो यह 40 बंदना चीए ता आप कहेंगे सर 18 के पाड़े में 40 नहीं आता तो मैंने कई बार कहा है 40 बटा 18 से गुना कर दो तो 18 से तो अठारा कटी जाएगा गुनन फल 40 ही तो बच जाएगा 40 बटा 18 को अब आप सरल करके बता दें किसे 20 बटा 9 भी कहते हैं सर और 20 बटा 9 को 2 सई 2 बटा 9 भी कहते हैं वो आगे की काणिया हैं वो मैं सरली करण में बया कर चुका हूँ कि उसका क्या करना था चलो, ऐसे हुआ कि ऐसे हो गया था, A पहले रो जाए, B दूसरे रो जाए, C तीसरे रो जाए, फिर D आयर, चुटी आ जाए, बग जाए, ऐसे वैसे, एक आंतर करम बारी-बारी से ऐसे कुछ सिलसले हो चुके हैं पहले, कल भी कुछ परसन करते करते, कहां तक आ गए थे आप 132 ते 30 तक के कुछ नों तक आ गए थे, फिर हम यहां तक कर चुके थे साइद, किस परसन पर थे परसन कहा रहा है कि A और B किसी काम को कितेते दिन में कर सकते हैं, 10 और 15 दिन में कर सकते हैं एक A है, एक B है, एक C भी है, तीन लोग हैं आपके पास इसमें, लेकिन डिटेल उसने दो ही लोगों की प्रवाइड करवाई है आपसे, दो लोगों की डिटेल करवाई हैं, किस किस की, A तो कितने में करता है, ये कितने में करता है, 15 में इसका मुझे कोई अता पता नहीं ह लेकिन कल मैंने का आता कि इनकी सम था तो सोची सकते हो, इनका गुणनफल बनेगा, वो ही तो उसका बनेगा, जिसको ये पता है, वो डायरेक्ट बताएगा कि सरम 30 पे बराबर कर लेते हैं, 10 तीया 30 और 15 दुआ 30, यानि कि कोई भी काम पूरा हो, कहीं भी हो, आगे पीछे को करा, सेस काम को, सी अकेला करा, लेकिन सी ने कितने दिन लगाए, 12 दिन, यानि 4 दिन इदर वालों ने लगा दिया, 12 दिन इदर वालों ने लगा दिया, तब जाके कितना काम पूरा हुआ, 30 जो एफिसेंसी थी, वो खर्च हो पाई, अब आप कहेंगे सर, A और B का तो मसला देही रखा है, उसने हैं, तो यह 5 के साफ से कितना खर्च कर दिया, इदर, और इदर कितना खर्च कर आओगा, 10, इतना सोचने में तो कोई पैन पेपर की भी आऊशकता नहीं थी, कोई समध्दार सोचता थी, दिख गया, अब मैंने यह बताया था, इस C को कैसे सुल जाए अब यह 12 के बाहरा, उसे 10 कैसे लगाया होगा, उसको सोचना, मैंने कल कहा था, यह 30 में से कितना है, अभी कुछ लाईन है अपढ़ने ऐसे पढ़ी थी, देखो, मैं ऐसे लिख दो, Sीन ने 30 में से 10 काम को 12 दिन में समाप्त करा, 12 दिन में समाप्त करा, इस लाईन को मैंने पढ़ना सुखा दिया था, पहले रोज, जिस दिन अपने इस चैप्टर को चालू करा था, उस दिन, और आज भी बोली है, मैंने अभी आखे, तीस में से 10, तो तीन में से कितना, एक काम को 12 में करता है, तो तीन काम को 36 में करता होगा, इसको 36 लिख देता, मैं सेकिंडों में लिख दिया पता चल गया यह कैसे पता करा कल मैंने बता के गया था कल वहीं से अधी कनेक्ट है तो कल जो लोग जिन्दा बैठे थे उनको पता चल रहा होगा कि यह 36 कैसे बनाया और बाकिन नहीं भी बैठे वे थे तो यह छोटी बात है अब आप आगे दे तो अभी सटीस का क्या कर दो आप चार बटा नोई सा कर दो तो नौचो का सटीस के ते दिन लेता सोड़ा दिन लेता लिख गयोंगे ऐसे परसन लास्ट में भी करके गए थे अपन जाते जाते यदि कल घर जाके थोड़ा बहुत दिमाग आप लगाते तो दो पांच परसनों को और कर पाते लगा रहे हो दिमाग अब लिख कैसे भी देता है आजकल आगले वाड़ा ये चाता है कि तुम्हें सारी चोट-चोटी चीज़ें आती हैं क्या इस लाइन का आर्थ मैं आज भी समझा चुका हूँ कि 40 परसेंट इत्ते दिन में कर देता है तो इसका मतलब क्या होता है इसका मतलब समझना 33 सही एक बटा 3 परसेंट का मतलब समझना मेरे सहाब 33 99 100 बटा 300 होता है इसका मतलब 100 पर 30 सत नीचे 100 अटेगा यानि 3 में से 1 काम को 10 दिन में करता है 3 में से 1 काम को 10 दिन में तो 3 काम 30 दिन में यदि कोई आप से पूछे ना ये पूरा काम कितने में करता होगा तो इस लाइन से 30 आ सकता है और वैसे विदीक रखाया है ये 33 सही एक बटा तीन फिर 33 सही एक बटा तीन और 33 सही एक बटा तीन में 100% हो जाएगा कि नहीं तीन बार दस दस दिन के तीन से ले वो में काम पूरा हो जाएगा और सुनो अगली लाइन में B के लिए भी है C information दे रखी है B के लिए क्या दे रखी है 66 सही दो बटा तीन वैसे ये आप कुछ लोग समद्दार है वो 33 सही एक बटा तीन का डबल है ये लखन में हो तब तो ये डबल है उसका यानि वो तीन में से एक था तो ये तीन में से दो हो जाएगा चलिए इसके मैं परतीसत लगा के करता हूँ 66 तीया करते हो तो 60 तीया 180 होता है 6 तीया 18 और होता है 192 200 बटा 300 है ये 200 बटा 300 किस के लिए का गया है ये B के लिए तो आप कहेंगे सर 3 में से 2 काम B है वो किते दिन में करता है 8 दिन में 2 काम 8 में करता है तो 1 काम 4 में करता होगा 3 काम 12 में तो B के नीचे आपको कितना लिख देना था 12 समझ पाएंगे 312 कहां से लाया मैं ये ही समझना था बस अब इसके आगे का काम तो वो ही करना है जो अपन पहले से पिछले परसन में करें अब एक आदमी इनके साथ में कौन है C हो रहे है लेकिन C का कोई अता पता नहीं है तो मैं समता सोचता यहां से समता कैसे सोचता 30 और 12 कहां पे होंगे 60 पे तो 32, 60, 12, 50, 60 इसका मुझे कोई पता नहीं है अभी तो पूरे काम को मैं कितना माल लूँगा 60, 60 पे काम को पूरा कराऊंगा परसन कहरा है उसके according according में लिखूंगा दोनों एक साथ कितने दिन काम करते हैं A प्लस B आठ दिनों तक एक साथ काम करते हैं उसके बाद क्या हुआ उसके बाद C ने अकेले तीन दिन काम करा तीन दिन ये C काम करा अब आप ये कहेंगे कि सर A प्लस B का मसला मुझे पता है A प्लस B कितना मसला सुर जाते हैं आटो साथ तो कितना हो गया सब पन इधर और इधर कितना काम बचा है चार इधर कितना कर दिया उन्होंने सब पन अब C ने कितने दिन में करा है तो हैए चार काम सी ने खरा ए शार में ईत्य करें जार काम है साट मेंसे सोचना है अब आप पैए श्राट मेंसे चार का मतलब होता है तो 15 कितने होगा 45 में, समझ पाएंगे 45 कैसे बनाया बस परसन खतम हो गया अब आपको क्या कह रहा है A और C मिलकर इस काम के 5 बटा 6 भाग को कितने दिनों में पूरा करेंगे, तो मैं इनकी सम्ता लगाता, पहले तो 3 की सम्ता बलग सम्ता सोचना बताया था कि अलग से काट लें, आपको पता हो तो 5 ताली दुआ नपएर, नपएर पर 12 बराबर नहीं होगा, तो फिर 180 पर बराबर कर लें 180 में ये 6 ती 18 होता है, ये 12 पंजे में तो 60 होता है, 6 ती यानि 15 बार में हो जाएगा और 15 चोके, अब बताओ, A और C मिलेंगे तो यहां कितना हो जाएगा, 10 और ये कितना आजाएगा, 18 A और C कितने दिन में खतम कर देंगे काम को, लेकिन 18 दिन उत्तर नहीं लगाना है, A और C का भी मिलकर काम कितना, 5 बटा 6 कामी तो 18 का क्या करूँगा, मैं, 5 बटा 6 करूँगा, तो आप 6 से 3 बार डिविजिबल है, और आंसर कितना आता, 15 दिन इसका आंसर आता अब इस परसन में सारी जान खाई है बच्चे की, कि तो वो परतीसत से भी टोटल निकालना जानता है क्या, ये एक जना मिस है, उसका भी जानता है, क्या मिसिंग को भी ग्यात करने के बाद की तीनों की समता लगा के A और C बता, बाकी को मत बता, फिर A और C भी बिचारा ब इन पहले वाली लाइनों से तो पहले मुझे पूरा काम बढ़ाना था, जो हिस्सा दे रखा है परसंटेज में, फिर इन दोनों के पूरे काम आ गए थे, तीसरे का मिसिंग था, तो मैं इन दोनों की समता पहले 60 सोचके, 60 पे बराबर करके सोचा, फिर वो 8 दिन दोनों काम करें, बचावा काम सी करा, तीन दिन में करा, तो छपन काम कर गए, च्यार बचा था, वो कितने में से बचा था, तो यहां से सोचें कि 60 में से च्यार काम तीन दिन में होता है, तो पंदरा में से एक काम तीन दिन में होता है, एक तीन में तो 15 में तो 15 में होता होगा, यह ड पंदरा बार तो 60 पे भी बराबर हो जाते हैं तो 10 को 60 बनाएंगे तो ये तो चिक ये होता इसको 60 बनाएंगे तो ये 15 चोग ऐसे मैं बताया था भाइं काटके भी सोची जा सकती है ये समता और 15 चोग 60 समझ गए ये 6 154 कैसे सोचा मैं फिर A और C मिलकर काम करते तो 10 के हो तो अठारा दा ये हो जाता है तो A और C मिलकर कितने दिन में करते काम 18 में करते और 18 का भी कितना चीए था मुझे 5 बटा 6 इससा चीए था तो अठारा का 5 बटा 6 करता देन आंसरा था 15 ज्यान से देखेगा ये जो 10 पांच परसन है आज जो चल रहे हैं इन में भासा परणिये की क्या लिखी हुई है एक काम का 80% 80% का मतलब होता है कि जो एह ना वो 100 में से 80 100 में से 80 को कहता हूँ 10 में से 8 और भी कुछ आराम से करना चाहें तो कि सर 5 में से 4 80% को कहता हूँ मैं 5 में से 4 5 नीचे 4 उपर कितने दिन लगाते हैं इसमें 20 दिन इस बात से मैं ये समझता हूँ 5 में से 4 बराबर 20 तो 4 बराबर 20 तो 1 बराबर 5 तो 5 बराबर 25 बोलो एक का मामला ये बगैर पैन सोचा जाना था ये 25 परिक्षया में इतनी बड़ी गणना थोड़ी है कि ये पैन पेपर के होते हैं और शुनो फिर 20 सा मिलो जाता है अब मुझे बताओ 20 का को ये पता पता है कि आपने को नहीं तो इसकी समता क्या मान देता 25 ये कम 25 तो ये पूरा काम कहां जाके समाप्त कर दूँगा मैं 25 पे समाप्त कर दू 20% करने के बाद में वो 20 दिन करने के बाद में पी एक के साथ सा मिलो जाता है और सेस काम को किते दिनों में पूरा कर दिया तीन दिन में इस काम को फिनिस कर दिया अब सुनना एने कितनी एफिसेंसी से काम करा होगा एक करता है कितनी समता से तो 20 दिन में इसने 25 में से कितनी कितनी समता लगा दी और बी कितुते दिन की समता बची होगी तीन दीदन की समता इसने लगा है तो औरा मुझे बता हो बीस इसने लगा और लगा दी तीन तो गया तो पतचीस में से बहुत हैं लगाई hoe टो ही कितनी लगाई had ने प覺得 पंचीज में से केवल और केवल दो सम्ता लगाई वो किते दिन में लगाई तीन दिन में, यह लाइन जिसको पता चल गई थी वो पहले दिन वाले, वो तो इसको बगेर पहनी सोस दिया, फिर आगे, अब कहीं को लग रहा होगा कि 2 बराबर 3 हो तो एक बराबर क्या होता है, 3 यहीं आंसर करना था बिल्कुल चोटी सी बात थी कोई मिलकर रहाए से कहे तो इनकी समता और लगा लो मिलकर भी करवा सकते हो मान लो परीक्षयावाला कुए कि यह दोनों मिलकर कित्थे में कर देंगे मिलकर के लिए तो इनकी समतालग से सोचो 25 पीछे, तर पीछे, तर पीछे, तर पीछे तर पर रहुत होगे तो 25 पीछे तर सोच लो 015 लोड़ो कर जाएगा तो फचे तर आ जायगा आदमी दो काम तीन दिन में करता हो तो फिर बीस काम तो कितने में करता होगा तीस दिन में नहीं करता हो गया गया तीस और पांच कितने में करता होगा इसके चोथा इस से मैं साधी साथ दिन में पांच और कर देता होगा तीस और साधी साथ सीधा ही बता दो इस बगएर मिलकर किसी कारिय को 30 दिन में कर देते हैं मिलकर 20 दिन काम करें फिर बी ने काम छोड़ दिया फिर इने से इस काम को अगले 20 दिन में पुरा कर दिया अब देखो ए अकेले का कोई मामला नहीं है बी अकेले का मामला नहीं है दोनों का दे रखा है सरेन मैं क्या करता दो नू मिल कर कितने दिन में करते हैं 30 अब ना तो इसका पता मुझे एक का भी पता नहीं है भी का भी कोई सत्थ नहीं है इस की सम्ता को कितना मानता मैं एक मानता अब आप यह कहते हैं सर एक मानते तो इस पूरे को किस के बराबर करता मैं 30 के बराबर करता अब तीस में से किसने कितना काम करा, ये सो चुगा है, डायरेक्टी, तो क्या कर रहा होता, दोनों मिलकर काम करे, कितने दिन काम करे, बी, ये बीच दिन काम कर गए, तो बीच दिन में कितना काम कर गए हूँगे, एक के बाहु से बीच ही कर गए हूँगे, तीस में से, एक एक करत पूरे को आप खतम करेंगे पहले अब दुबारा फ्रेस समता सोचेंगे अब वाली, तो ये 60 पे बराबर करेंगे, ये 2, ये 1, तो ये B कितनी लगाएगा, B की पूछता तो भी 60 आता, इस परसंद के लिए तो, ये बताया हुआ है, मैं पहले समता हुमता सोच नहीं दिये, बताये वे, इसमें तो सोच नहीं नहीं थी, क्योंकि सीधा एका पूछ र चल्डे टो देखें क्या कह रहा है X किसी काम को 24 दिन में पूरा कर सकता था X का 24 दिन का काम दे रखा, 24 दिन में पूराई कर देता है Y का दे रखा एगा उसने नई, अब आप कहेंगे सर समता को 24 से कम 26 ही मान लो तो पूरा काम काम खतम करा दूँगा मैं 24 पे पूरा काम 24 पे फिनिस करा देता हूँ जब उसने चार दिन काम कर लिया किसने कर लिया चार दिन काम एक्स ने एक्स चार दिन में चार काम कर गया होगा कि नहीं एक एक के बाव से एक एक के बाव में स्टोइस में से चार कर गया होगा तब वो य भी उसके साथ सामिल हो गया तो आगे कौन हो गए X प्लस Y दोनों आ गया है समस्त काम सोड़ा दिन में ये गौर करने वाली बात है समस्त काम का मतलब है सुरू से लास तक तो चार दिन यहां काम हो गया पूरा सोड़ा दिन में हो आए तो इदर वाला मसला बारा दिन का है ये बारा दिन कहां से लाया उसको सोच ले ना लखन से कई लोग नहीं सोच पा रहे हैं उसको पूरा काम सोड़ा दिन में हो और चार दिन अकेला ये काम कर लिया तो दोनों ने बारा दिन करा होगा अब मुझे पताइए ये X से बारा दिन में कितना काम और कर गया होगा बारा और कर गया होगा X बारा दिन में बारा कर गया होगा कि नहीं है ये केक कर रहा है तो वाई बचा हुआ काम करा होगा 12 दिन में वाई ने कितना काम करा होगा 12 यहां हो गया, 4 यहां हो गया, 16 तो वाई ने कितना काम करा होगा 8 हम मैं वाई को सोच देता हूँ, देखो सुनना वाई को कैसे सोचेंगे, 24 में से वाई ने कितना काम करा क्योंकि वाई के दिन नहीं है तो दिन निकालूंगा मैं से हिस्से से 24 में से 8 काम को किते दिन में करता है वो 12 दिन में इसको काट लेना थोड़ा सा सिंपल एक बटा क्या हो गया एक काम 12 में तो 3 काम किते में 37 में फिल्कुल इजी सी बात है यह दिया आप सोच पा रहे हैं तो वाई अकेला पूरे काम को किते दिन में समाप्द कर पाता तो वो 36 दिन में उसे समाप्द कर रहा होता कि भर दिए अगे किसका लोगा तो इसको फोड़ा से प्रोब्लम में नहीं रहे हैं इस्टुडेंट इस पीछे की तरफ एसे होता है तो पीछे वाले थोड़ी कुर्शी को आगे करते हैं कि वैले ले वाई तू दुख मत पाया जिन्दगी में वैसे भी कुछी दिन तुजी होगे पत सकते हैं हाँ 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 पीचे वाले से पैन लगा दे पीछे फिर दूसरा का में कि पैन लगा दें कि पीछे जाते हैं से मतलब थोड़ा वह जाए सीदे सटीग फिर अगया पाता हो देख है ए और बी मिलकर किसी काम को चोईस दिन में करते हैं ए और बी दोनों मिलकर किते में करते हैं चोईस में अब बताओ ना एक का पता ना बी का पता तो अब चोईस एकम चोईस ही मानूँगा पूरे काम को कहा समाप्त कराऊंगा मैं चोई इस पर समाप्त कराऊंगा सुनना एकेला लास्ट के छे दिन काम कर रहा था लास्ट के छे दिन कौन काम कर रहा था एकेला लास्ट के छे दिन काम कर रहा था तो शुरुआती दिनों में ए प्लस कौन कर रहा होगा दोनों कर रहे होंगे फिर पहले और पूरा काम करने में चब 20 दिन लगे हैं तो 6 दिन तो अकेला करा है 20 दिन या लगे होंगे ये बात समझ गया होंगे निस सित तोर से आप भासापड़नी आती है तो मैं बहुत सारे परसनों में भासापड़ना सिखा दिया हूँ 140, 140 वा परसन चल रहा है अब तो डायरेक्ट पढ़ो उसको ए अकेले का काम आप से कितने दिनों में समाप्द करेगा तो बताओ दोनों का मसला देखना दोनों कितना काम कर दिया है रहा है यहां कितने में से 24 में से तो एने कितना करा होगा 4 कितने में से एक का सोचो एने 24 में से च्यार काम करा है, कितने दिन में, छे दिन में, ये बात जिसको सोचनी आती है, वो डिरेक्ट कर देगा, आप तो क्या ही करना है, ये मैंने पहले रोज सिका दिया था, छे में से एक काम, छे में, तो 6 चंगा, 37, एक इतने में करता है, 37 में, बस आंसर हो जाता, ये आंसर, ऐस से सोचेंगे, तो इनको 10, 15, 20 सेकेंड में सोचेंगे, अधर्वाइस, तिकत हैं फेस करने ही पड़ेंगी आपको, अब कोई B के बारे में पूछें तो बता सकते हो कि नहीं, बता सकते हैं, जिसको समता आती हो, 2-3 सेकेंड और लेगा, अब B कोई समता लगवाए, तो इस समता को क्या सोचेंगे, चोईतिया बहतर या एक काट के भी सोचेंगे, तो ये तीन बार, ये चति दुआ बहतर, य एक बार, तो ये बहतर, ये गम बहतर, B करेगा बहतर दिन में, लेकिन जरुत नहीं थी हो, तो जरुत पड़े तो ही करें, ये तो मैं दो वैसे ही बता रहा हूँ, बही चलो, B का भी पूछ ले, तो कैसे बताएंगे, वो एक एक स्टा आ जाता है, अलग से, उसका सोचना गया होगा, कि वो मिसिंग नमर हो, उसको कैसे सोचेंगे आप, देखें, देखें, क्या कह रहा है, एक आदमी है और एक लड़का है, वो एक काम को बारा दिन में कर सकता है, एक man and a boy, और man boy, दोनों मिल जाएं, देन, दोनों कित्ते में करते हैं, बारा में, अब वो कह रहा आदमी अकेला अंतिम तीन दिन काम करता है, man last के तीन दिन अकेला man था, तो last के तीन दिन में मैंने man को अकेले को लिख दिया, यह line सीखें, इसके समझने में आसानी रहती है, तो वो शुरू में, जब तक आप आप नहीं समझ जाएं, तब तक ऐसे line सीखें, तो तेरा दिन में तो man और boy, दोनों का कितना मसला हो गया, दस तो यहां खतम कर दिया, तो यहां कितना, man अकेले ने कितना काम करा होगा, कितने में से है यह 2, man 12 में से 2 काम को सला 3 दिन में finish करता है, तो एक काम, एक काम 3 दिन में finish, 6 में से 1, तो 18, man कितने में करता होगा, 18 में, आ गया 18, लेकिन भाई मैं इनका पूछा ही नहीं उसने, किसका पूछा, बुआय का, तो बुआय यहां से, तो निकाल नहीं सकता था मैं, अब निकल सकता है बुआय देखो, आप जिसको सम्ता लगानी आती है, वो दो सेकिंड और लेगा, बैने का आता, फ्रेस सम्ता सोचो, अठारार 12-36 पे बराबर, तो 12-36, फार 2-36 यह एक कम, तो 36-36 यहां भी गुननफल बराबर होगा, यह गुननफल सब का बराबर होगा, कैसे सोचा है, वो समझ पाएंगे आप, तो यह बता देते, जिसको सम्ता की कॉम्बिनेशन आते हैं, वो इनको थोड़े फास्ट बता सकते हैं, परना बहुत ज़्यादा पेन, पेपर और गणना की आउशकता पढ़ने बाड़ी है, फिर ऐसे परसनों में, मैं तो ऐसे ही सोचता हूँ इनको, तो देख लेना आप भी सोच पाएं, तो ज़्यादा बेतर होगा, मरने का ख्याल थ्या क्या की आवर्ट। यहाद Clip, आप तू, यह फिर फ्र कई दीगा, आप लिजेर काने के पैसे चीएं, अनुओ, हिसको चीह ज़र वोज रागर पैसे चीह है तो मुझे कोल काल करेर बताये कि इसाव्य धिक्क है इसलिए मैं खाना साथ हूं तो पिर वो सकता है को यह सी दिक्कतो की तुम खाने के लिए पैस्टी का रेंज करेंगे यह नहीं हो गिता समझाएं गिन हुआ है है हुआ हब है इस हभाई फिर थाँ हुआ वैसे कंडिशन में रहा है यार है इस मैसेज लिए तो डाओंगा आ एसे है यह मेरे माव आपने पीदा फॉंट अपाउने विए क्या है लिए कि मुझे वाइन एपरा ना तो बड़ा हो के वह जो इदर दो आपन इसलिए कि बीचारा को परिशान और आ उसको इसलिए हां सारो सब्सक्राइब का आप सोगे हैं मैं को नहीं बात सुटा सुटा थोड़ी करता तरिसरी जगरा को भी जगरा वह उना हो क्या चल रहा है लूपर के से कि वह जरत रौत है, कितब तो उठाएं भी, शाला देखें, देखो क्या कह रहा है, एकेला किसी कारिया को फंदरा दिन में पूरा करता है, और B का पता नहीं है A.B. का भी पता नहीं है तो बताओ 15 एकम 15 मैं तो 15 पे मान ले था इनको अरे 15 पे मानता की नहीं easy होता है यह परसन इतने tough नहीं है यह आप यह सम्टामता से सोच पा रहे हैं तो पहले दो दिन पहले दो दिन और आखरी दो दिन यानि यहां दो दिन यहां दो दिन बीच में एक टुकड़ा और बचाओगा इसका मत्रफ सेस काम B दुआरा किया गया था और काम 20 दिनों में पूरा हो था शुरू के दो दिन एक काम करा है A शुरू के दो दिन काम करा है और A है वो लास्ट के दो दिन काम करा है दो लो ए दो दिन में दोसंता एक एक लगाता है थो दोसंता 15 में से कितनी समता लगा दिया च्यार तो यहां कितनी लगिशंगी वी की सौचो पी ने 15 में से 11 नहीं समझे यहां करता हूँ पहले तो मैं इसको गुणा यह बन गया क्या 240 बटे गया रहा अरा 15 को 16 से गुणा करना मैंने पूरी जिंद्गी हो गई बताते हो इस को भी कयों से गुणा नहीं हो रहा 15 को 2 से गुणा कराओ पहले 30 बन जाता है यह फिर 8 से गुणा करने में तो कोई धिकत डिश्चर रखे बताये 32 तक जो 15 को ना फंदा दोसो पचीज उता ऐरो सब्सक्राइब तो चाली सथा है मत करो तो मदूट पंद्रा उन तो पन्राइब ना सोला भी पता नहीं चल रहा किया यहां लिग दो दो सो चालीस बटागा आरा इसको तो मिटा दो कि दो नों का ची कि दो सोचारीश बनेगा कि नीए बनेगा अभी अभी को ना करा है अन्दा हो जाता है सपहा तो देख देखो यह 16 आता और इदर कितना आता 11 अब मुझे इदर 11 कैसे आए वो दिक्रिया होगे यह 11 कर जाएं तो नो मिल जाएं तो फिर यह 27 आएगा हम मुझे बताओ दोनों पूरा कित्ते दिन में कर देंगे तो 240 बटा 27 आएगा कि नहीं इसके नीचे इनको गुणा करने से भी तो 240 आएगा 240 में 27 का बाग देदो पहले तो 3 से कार दो 3 से कार दो तो 80 आजाएगा और नीचे कितना आजाएगा नो असी बता नो कहीं दिख रहा है तो आंसर कर दो करना का दे आन रखे मैंने आपको देखा होगा पूरे परसनों के दर्मियान गणना ऐसे नहीं करें बहुत सिंपल सिंपल गणना करा दी कई बार टीचर क्लास में ऐसे गणना कराता है बिल्कुल टपो रिशी और तुम अब लेए नहीं आई आगे हो आँ अ कई बार पेपर डुक देता है माईला बायला दुक देदेना पेपर जना आती तेमें अ बना मच्छ लेए रही है रही चिये राबर कंदर वाई रही तेका जना का कंदी हो आसे रही तिया आला अ पेपर के बार बाहत अंदरू नी को और जो भी आता बैद अवे सुरां सुखे चे जना यां समझ जाए की कप सपोड़ाई सपोड़ा देगे यो परसनाम पेपर मैं आपर संदिया आया जी यह यह फिर यह खिला अध्या को नहीं है तो तीन तो आप अवे चाहा लाद देगो मुर्गी मनार सूद देन आवचा कर यू कि नहीं है यह है अध्या कर दो फिर भर ने मगलती ओगे तो फिर शुत खो पुरा इतिरो बने मगलती हो गई तो पिर ताब ड़क्यों क्राइट रूप रोपर तो तो कई तो परसनी आए वो अलग बात आपर संद मेरे को भी यह लेकर पिर भी मेरे को बने में हम अ टेर मीघंडुमी कम धिया हमनल टूट अपयार इसांश भारी था पारी था ना येधा तो तुट लंदन कलका था मिखा मिखांव तो तर्वंस अलग जल रहिती तो तुड़ी वर्ना इह नोग तो दो धैनक आत्वार किसका पूरे मार ती आवां कूदी समझ तो घरोसे सब्सक्राइब करा जाता क्या हो खाल दिया तू बच्छी में 140 गई है और जिसके 149 आया है वो शान तीशे सोग रहा है कि मस्ता है अपना रोटिरा टिखा रहे हैं गर्वाले जो रोले राले करने तो करकरा कि बंदो गए अब जिसके एक सब्सक्राइब है कि अब इसके कि अब तो पर चलने की कोशीश कर रहे है अब क्या करें करें कि अब कर अब खरोगों कि आप एक जब आप अब जाब आप इसा और जाहिए वाइच और रहा हो विदामी जालो करते हैं तो दो टो बचल गए वह करोर सोगे सांगे आप एवाट ने आफे आप भाइव जिए टी गए लगा वह दे खें किया ए और भी अलग अलग किसी काम को करम सब 20 और 15 दिन में पुरा कर सकते हैं एक एथा एक बीथा एंड थार्ड परसन इसी यह पीस दिन में यह 15 दिन में सी के बारे में आपको कोई पता नहीं है तो यहीं 202, 602, 202, 60, 15, 60, ये पूरा वरक कित्ते पे फिनिस करा लेते हैं आपन, 60 पे कतम करा लेते हैं, आप कहेंगे सर 60 बराबर कर लो, उन्होंने किनोंने, A और B ने, A और B ने 6 दिन काम करा है, आप कहेंगे A और B ने 6 दिन काम करा है, तो 4, 3, 7, 6, 82 कर दिया होगा इन्होंने 60 मे के स्तान पर C को लगा दिया गया तो अब A C आ गया होगा इसके बाद में अगले चार दिन में काम पूरा भी हो गया इनोंने चार दिन काम करा तो बताओ एक कितना काम करता है तीन तो चार दिन में ये तो कितना काम करा होगा बारा और C का पता नहीं C ने 60 में से कितना करा योगी अब तो यह सिंपल सी बात है और साथ में से चेक हो कहते हैं एक बटा दस एक बराबर चार तो दस बराबर चारेश सी का सोचना आ गया होगा मैंने 40 कैसे सोचा पिछले परसन की तरही सोचना था और क्या ही गणना था इसमें अब यह 40 दिन में आ गया पूचा भी क्या है सी काई वरक पूचा है 40 तीनों का पूचता तो तीनों की सम्ता सोच के यहां लगा देता में 120 पर फिर बराबर करके लगा देता तीनों की दो नों तो कैसे पूच लेता दिखें अभी बार भी पास करिये क्या अभी नहीं नहीं अब तो तो इन लंबी लंबो के साथ रहा कर तीन चार साल आगे कान बोलिया कर तो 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 जब माल लो कोई अधिक अधो वैं अधिक आदमी पंदा क्लास पर रकायर एक वीश पचीस पर रकायर तो पचीस वाल के साथ रहोगे तो दस क्लास वाइदा हो जाएगा एक साथ यह उत्ति बढ़ जाएगा अधिक अधिक फचीज़ें सब्सक्राइब और कर यह थोड़ा आप अधिक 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 अधिन वेड़ें शभी तो इनके साथ बढ़ पार इनके शीक्याद रिख आधि दुनिया में तभी तो कुछ सीखे का सिखा दिये चालू है लगा देगे लगा आप तो आज़े एक A है एक B है CBA क्या? नई एक A P है, A B कित्ते में कर देते हैं 12 में तो 12 एकम बस और इतना ही तो करें पूरा काम कित्ते दिन में कित्ता करवाना है आर दिन काम करता है, एक इतने दिन काम कर रहा है आर दिन, समझना भाई यह परसंट चोटा ही है वैसे तो रेकिन भासा थोड़ी अलग है B सेस काम को, B अकेला सेस काम को कित्ते दिन में कर देता है? 20 दिन अब देखो मेरे साथ एक समिश्या हो गई एकेले का कोई सम्ता का मामला है कि आपके पास आपका इंगे सर नहीं है ना तो एकेले का है ना B अकेले का है मेरे पास A और B का मिलके काम चीए और यहां मिलके नहीं है, अलग-अलग है प्रेम मिलके चीए होता तो एक रख देता है पुर आठ दिन काम करतें, तो आठ लिख देता में, तौछ क्या करना पड़ेगा इसके 8 दिन और Greek जगे मिला लो, ए और बी के 8 दिन और मिला लो एक जगे, तो यहां 20 दिन है, 20 में से 8 दिन तो इसके 7 लिख दिए कि नहीं है पर ने, तो B का कितने दिन का काम बचाओगा बारा दिन का ऐसे समझ गया हूंगे मैंने कैसे लिखा उनको एक जगे कैसे करा तो इसे एक का मतलब एक और आठ दिन में कितना काम कर दी हूंगे आठ तो इधर बारा में से B ने कितना काम करा होगा चार, बारा में से चार काम भी ने करा होगा और किते दिन में करा होगा बारा में, तो आप भी के लिए लिख दें से कि सर ये बारा में से चार काम को भी करा है और किते दिन में करा है बारा ही दिन में करा है, तो चार बारा में करा है एक बराबर तीन, तो बाराबर बराबर कितना? 37, समझ भायोंगे कैसे निकाड़ा मैंने, उन दोनों को मरज करना एक एक स्ट्रा बार 30 में, बीकाई पूछ रहा है, तो मैं क्या आंसर करते था? 36, मालो किसी केस में वो एक के बारे में पूछता, तो ये चत्ती से कम चत्ती सिया पारती है चत्ती स्तो यहां तो उठार दुआ कितना होता चत्ती स्पिर एक के बारे में पूछता तो अठारा उत्तरा था पूछा नहीं था तो पूछता तम में करता उसे पूछी नहीं रहा था तो वो काम तो मुझे करना ही नहीं था जो नह पर दिया नहीं देखो देखे क्या कह रहा है वह एकस वाई जेड है वो मिलकर एक काम को दस दिन में पूर्ण कर सकते हैं एक एकस है एक वाई है एक जेड है एक तीन नो कितने दिन में कर देते हैं तीन नो एक साथ काम चालू करते हैं इनका अलग अलग है नहीं अपने पास लेकिन Y और Z का एक जगए है Y Z को मैं एक जगए भी कर सकता हूं Y और Z एक जगए भी दे रखा है ये तो बात की बात है लेकिन अभी तो क्या करता 10 से अगम 10 ही करता पूरे काम को कितने पे फिनिसकराता 10 समता पे फिनिसकराता शुरुवात में तीनों आते एक साथ तो X, Y, Z आते कित्ते दिन तक आए चार दिन बाद X सला गया X सला गया तो कौन बच गये Y, Z, Y, Z ने कितने दिन ओरा दिख लिए 10 दिन ओरा दिख में इस काम को खतम कर दिया तो टुकड़े होए एक चार दिन का और एक दस दिन का ये जिसको पता था वो परसन को खतम कर देता अब मुझे आप ये बताईए इनों की समता कितनी मान रखी है एक, तो इनकी समता कितनी हो गई चार, दस में से चार इदर लग गई इन बटा पॉच यानि तीन काम दस दिन में तो एक काम होगा दस बटा तीन में पांच काम होगा पांच से गुना करते जेगे पचास बटे तीन में तो इन डोनों ने कितने में कराऊ गउगा उसे समझ गई, इनकी टॉटल दिन कैसे निकाड़े Y, Z के 50 बटा 3 हो गए और इस अकेले 3 हो के कितने हो गए 10, अब किसका पूछा था उसने X अकेलेगा, अब दूबारा से समता सोचो फ्रेश, समता सोचो इन 3 हो की इस 3 को तो भूल जाओ 50 को और 10 को बराबर करो 50 पे, 10 पंजे 50 इसको 3 से गुना करने से 50, 3 कर जाएगा 50, यहां कितना बचेगा 2, तो आप देखे देखो 55वा, 50, यहां 50 कैसे बनेगा इसको गुना करने से 50, इसको 50, इसको 50 तो यहां 55वा, 50 परसं तो आसान है लेकिन इसमें देखो, जिसको समतामता से सोच मानी नहीं आता उसके लिए बड़ी गरना भी हो सकती है फिर पर चोटी चीज़ों का दियान रखेंगे तो आएंगे otherwise बार बार उनको रिपीट करें पन्ने में solution relation रे लिखे हुए है देखें आज जैसे ही चैप्टर करेंगे तो फिर तो दिक्कत हो जाएगी तो मेरी तमाम बते हैं आपको याद भी आएंगी कि वह यह क्या बोल रहा था उस समय क्या कर रहा था कि अच्छे वाड़े है कैसे वाचे वाचे ले रहा है तो आसा सोने कि फिर हाग में क्या कर दिया कुछ ही नहीं है देखो देखो क्या कह रहा है एक ए है एक बी है ए भी एक साथ है या तीन नो तो नहीं है अम मुझे आप बदाओ ए बी तो कितने में करता है तीस में और यह कितने में करते है बीस में तो समता बस इन दोनों से समता सोचो तो पूरा काम का पे ख़तम करादूँगा मैं यह समझना ना मेरे पास A के साथ सोज सकता हूं या फिर B को A के साथ सोज सकता हूं इसके अलावा मेरे पास कोई दूसरा चारा है नहीं परसन को सुरू आज से करते हैं एक काम सुरू करता है पांस दिन तक काम करता है एक पांस दिन काम कर लिया कर लिया की नहीं उसके बाद बी पंदरा दिनों तक काम करता है इसके बाद बी पंदरा दिन काम करा है और अंत में सी करा है अठारा दिन ऐसे अलग-अलग इन तीनों ने तीन टुकड़ों में काम करा है और काम को पूरा समाप्त कर दिया समाप्त कर दिया मतलब साथ कर दिया होगा पुरा अब देखो ए अकेले की सम ताई नहीं है तो मैं पांट दिन में कैसे निकालूं निकाल नहीं सकता लेकिन मैंने कहा था कि A के साथ B को मिला सकते हो कि नहीं आप 5 दिन का तो मिला ही सकते हो तो मैं A को B के साथ मिला रहा हूँ वो को और से देखना अब आप यह कह दें कि सर A के साथ B को मिला दीजी आप A के साथ B को मिला दीजी A plus B किते दिन का काम मिला देता हूं मैं 5 दिन का तो 15 में से किते दिन का बच जाएगा 10 दिन का बच जाएगा फिर 10 दिन का C के साथ भी तो मिलाना है तो B को किसके साथ मिला दें C के साथ किते दिन का मिलाना पड़ेगा 10 दिन का तो ठारा में से 10 तो इदर मिल गया 10 इसका बची रहा था ये दोनों एक जगा हो गए तो उसका कितने दिन का बचा C का 8 दिन का काम बचार फिर इसको कितने से कराऊंगा 60 अब आप कहेंगे सर ये A प्लस B का समता कितना है दो तो पांस दिन में इनोंने कितने लगाई होगी 10 तो इनोंने लगाई होगी दोनोंने फिर इनोंने 10 दिन में कितने लगाई होगी 10 दिन में 30 इनोंने लगाई होगी 40 हो गई तो C अकेला कितना लगा होगा विचारा 20 ये लोग आंसर आ गया C अकेले ने कितना लगाया है 60 में से कितना लगाया है 20 और साले ने कितने दिन में लगाई है 8 दिनी बच रहे थे 20 में से 60 में से 20 का मतलब होता है 3 में से 1 1-8 दिन में लगा रहा था तो 3 कितने में लगाएगा 24 तो C का मसला 24 दिन में सुल जाते थे यह आंसरा जा दो दो जणाओं को मिक्स करा है मैंने इसमें नहीं तरकी भी यह है कि यह नीचे जो मैंने पहले भी प्रसन में डिसकस करी है आप से ऐसे टुकड़ों में कभी कैसे कभी कैसे ऐसे देता रहा है देखो देखें क्या कहर रहा है यह कहर पाइब तंकी का है लेकर यह आभी पाइब तंकी पढ़ेंगे इसके जस्ट आगे देखो कई बार एक चोटी सी बात सुने मेरी कुछ एक परसन ऐसे होंगे जिन में एक विसेज परिस्तिती होगी परसन में जैसे ऐसे कह दिया कि एक किसी काम को 30 दिन में करता है 20 काम को 20 दिन में करता है और ये 2 नू मिलकर इस काम को किते में करेंगे ये तो खूब करा है अपने इस किसमता कितनी हो जाती 2 इस किती तो और 5 हो जाती तो ये किते में करता 12 से कई बार वो ऐसे तुल ना दे देता है इसी परसन को पता है वो परिक्सा में कैसे लिख देता है कई बार ऐसे लिखता है कि दो नो मिलकर बारा दिन में करते हैं बी उससे आठ दिन ज्यादा लेता है यह आठ दिन ज्यादा लेता है और यह इससे कितने दिन ज्यादा लेता है अठारा दिन, ये इससे कितने जिन ज्यादा लेता है, अठारा और इसको भी नहीं देता हो, मिलकर काम करने की तुलना में, ए अकेला अठारा दिन एक्स्टा लेता है, और मिलकर काम करने की तुलना में, भी अकेला किते दिन एक्स्टा लेता है, आठ दिन ऐसे, तो मालो मैं इसको कैसे कबूतर माननू, इस मसले को, इसको मैं क्या माननू, कैसे कबूतर, तो ये कबूतर प्लस 8 हो जाएगा, ये कबूतर प्लस क्या हो जाएगा, 18, दिख गया, अब मैं इसका मान कैसे फाइंड करूं, तो इन में क्या रिलेशन होता है, वो देखना, ये जो कबूतर अ काम को परिक्साइब कर ता कि यह किसी काम को तुछ दिन में परेंगे तो इन दो नों से तो दिन जादा लेता था और यह कितना ज्यादा ले रहा है 32 दिन और वो तो 32 ले रहा है कि नहीं आट के बजाए और अभी इसको भी गाइब कर देरा पूछे यह बता यह कितना था तो अभी इसको मैं क्या मान लेता हूं कभूतर इसको मैं कभूतर प्लस दो और इसको कभूतर प्लस 32 ऐसी कोई सिच्वेशन कभी भी आया आपके पास तो इन तीनों को बगेर पैन ग्याद किया जा सकता है कैसे अब यहां आट था वो कैसे आएगा देखो 32 को दो से गुना करो 64 बनेगा वो 64 से कैसा बनेगा इसको बनेगा तो हम इसा दियान रखना है दोनों काम करने वाला का जो समय होग इस से जो एक्स्ट्रा टाइम होगा उसके गुनन फल के बराबर होगा 32 गुना दो 64 और 64 के स्काई स्क्वेशन होता है आठ का तो यहां वाला मामला आठ आ गया यह आठ प्लस दो दस आ गया वो आठ प्लस बत्तीस चारीस आ गया जान से देखें यह वाला कोश्चन क्या कह था एक एक ऐसमें एक यह था और एक य था प्लस दा अरे यह कली टेंग को कुछ मॐंटों में बर सकते थे उन लौर यह कबूतर 12 जदा लगी थ 1 अब आपक का बता चुह यह बुझा कि यह बता दो X और Y मिलकर कितने में, तो कभूतर का मान बता दो, तो अभी मैंने क्या बताए, यह कभूतर का स्कॉयर किसके बराबर होगा, कभूतर का स्कॉयर यह जो X टाया इंको गुणा कर लेना, तो 4-1 गुणा किसके होगा, आप 4-1 को 6 से गुणा मत करना, मैंने वर्गों में बताए इसको तोड़ा करो आप इसको तोड़ेंगे तो इसमें छे निकालो देखो नोची की चोवन होता है आप देखो एक तो छे का वर्ग मिल गया मुझे और एक तीन का मिल गया तो यह थारा का वर्ग आएगा तो वन चीगी भी कर सकते हैं लेकिन गुणा करने में टाइम बेस न होगा वेंटर दिख गया तीनों चारों का काम किसका पूचा था एकस वाई का पूचा था तो क्या उत्तर बता देता मैं 18 समझगे कई बार ऐसा रिलेशन दे उसको ऐसे डिरेक्ट करना आना चीए आपको क्या ही करेंगे उसमें ज्यान से देखना थोड़ा सा ऐसे हलक के प ए और जितने दिनों में समाप्द कर सकते हैं इनका पता नहीं है कबूतर दिनों में समाप्द कर सकते हैं तो उससे बारा दिना तिक तो ये लेता है ये तो कबूतर प्लस कितना लेता है बारा और बी कितना लेता है कबूतर प्लस 27 तो अब बताओ ये कबूतर निकाला जा स कबूतर किसके बराबरा गया अठारा के तो आप से कोई पूचे कबूतर कितना है तो आप कहेंगे सर अठारा अठारा अरबारा ये कितना है टीस और ये कितना है फैंतारीस तीनों में से किसी का भी पूचे सेकिंडों में बख सकते हैं दोनों मिलकर कितने में कर रहे होंगे अठारा में आंसर हो जाता भी ये कंडिशन समझेंगे क्या है ये तो कंडिशन बेस है यदि डाइरेक्ट आप इसे याद रख पाएं तो ज्यादा बैतर होगा क्या कंडिशन है मिलकर काम करने की तुलना में जो एक्स्टा टाइम ले रहे हैं वो आपको कहीं दे दिया दो जनों का लगल अगर एक जने का सिंगल तो जो डबल है उसका है स्क्वाइर करोगे वो जो एक्स्टा टाइम है उसके गुडनफल के को लाएगा जभी भी ऐसे कंडिशन हो ये भी वही बात थी ये नल्टंकी के साथ है और ये क्या है आदमियों आदमियों के साथ है क्या ही हो गया उसमें देखो देखें दो कामगार हैं एक ए है एक बी है और एक दोनों मिलकर काम कर रहे हो मिलकर काम करने तुम नहीं यह आठ दिन ज्यादा लेता है यह कबूतर लेता है तो यह कबूतर प्लस क्या लेता होगा आठ और पी मिलकर काम करने में साधी चार गंटे ज्यादा लेता है यह साधी चार गंटे कबूतर प्लस साधी चार दिग गया होगा यह कबूतर कैसे निकालूंगा मैं कैसे कबुतर के काई स्क्वेर जो होगा वो इन दोनों के गुणनफल तो 8 को गुणा करूंगा मैं 9 बटा 2 से ये 9 बटा 2 ही है साधी 4 को 9 बटा 2 ही कहते बताए अब आपको होगे ये काटेगा सर 4 बार तो 36 आएगा 36 में 2 का वर गए और ये 3 का तो कबुतर का मान कितना आ जाएगा 6 तो अब मैं ये कह सकता हूँ कि ये तो है 6 ये है 6,5,4,5,5,5 सब का निकाल सकते हैं और ये कितना 14 समझ गया होगे बिल्कुल आसान सी कंडिशन है येदि आप जानते हैं तो ऐसे प्रसनों को डारेक्ट बता दे कंडिशन क्या है कि दो आदमें को मिलकर काम करने की तुलना में वो दोनों एक्स्टा एक्स्टा टाइम ले तो एक्स्टा टाइम दे रहा हो तो उस एक्स्टा टाइम का गुणन फल दोनों को मिलकर काम करने वाले समय के स्क्वाइर के बराबर होगा पात वोई है लेकिन अब तीन जड़ों में है वो कह रहा है कि एक तो A है A क्या है B है और A क्या है C है A किसी काम को करने में C सेadian चाहत चाहत आई A माई C माई लो कबुदर लेता है तो या कबुदर प्लस कितना चाहत चाहत है इस से साथ दिन ज्यादा लेता है तो आप बताओ ये कभूतर प्लस नो रहा होगा क्योंकि इस से साथ ज्यादा लेता है तो ये नो प्लस साथ रहा होगा इस से लेता है साथ दिन तो सी को कभूतर मानो तो कभूतर प्लस लेकिन अब ये साथ दिन ज्यादा लेता है तो ये सा e के बराबर है तो अभी थिन भाख ता बारा तो यह वाला केस तो आता बारा ये इस और यह ओता 28 मेरे साब से बहुत आसान ही खुशन था कर सकते थे बहुसा बदल कर कौन सा उत्तर आता ये दिख गए ये क्या है ज्यादा कम वाले ऐसे मसले हो एकेला किसे काम को B से 5 दिन ज्यादा में करता है A अकेला B से 5 दिन ज्यादा में और C से 9 दिन ज्यादा में A अकेला तो C को मान लो C से 9 दिन ज्यादा लेता है तो कबूतर प्लस कितना लेता होगा, no, और B से कितने दिन ज्यादा लेता है, 5, 5 ज्यादा लेने का मतलब, यह उपर वाला 5 ज्यादा, तो यह कबूतर प्लस 4 लिखेंगे, लखन से देख लेना, यह कैसे लिखा है मैंने, फिर कह रखा है, C है वो, A, B के जितना काम करता है, C अकेला उतना काम करता है जितना A plus B तो A plus B का काम दे रखाऊ और extra time हो तो पता है आपको क्या करते हैं तो मैं कबूतर का square किसके बराबर कर दूँगा नो कुना चार यह तो चत तीस होता है वैसे ही दिग गया आप देखो B C को एक साथ सोचू तो मैंने बताया था समता लगा कि कैसे इकटा सोचते हैं 60 पे बराबर 15 चोग 60 10 C का 60 10 C का 60 तो B और C को देखो कितना हो गया तो 16 को गुणा करेंगे तो कितने में 60 बनेगा 60 बटा क्या कर दो 16 साथ में 16 देते हैं तो आप कहgehenगे साथ में 16 का बाग देए तीन संतिंग आएगा वैसे काट ले तो चार से काटे तो 15 बार 4 से काटे चार बार 15 का बार 15 कर देते 3 सही 3 बठा 4 डेस यहादा आख और क्यों सुष हम कैसे लगा रहा ह। इखटा कैसे कर रहा ह। सुर्वाद के परसनों मैं खूब बोल चुका हूँ इसलिए अप मैं डाइरेक्ट बोल रहा हूँ सिदे बैटो बस अब निवाद करने वाला हूँ मैं से तनके बैटो ऐसे कैसे साई लेंड से हो गए सारे क्या करें ए ईधिया टाइम बीटते हैं कि ने छोर्य हो एक गौड़ी पेर एक फिर वो मेरे से वैसे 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 बीठाक्ड वैसे बिलकुल तक पहुंसते वह यह तो बैठना जैदा जरूरी है कि लड़कों के लिए नहीं लड़कों के लिए जरूरी है ये बात कि और घुल घुल हो आधक यह क्या हो रहा है परसन तो आसान यह लेकिन उसने लिखा थोड़ा सा फसा के है उसको A और B मिलकर 10 दिनों में एक काम कर सकते हैं एक A था एक B था ये दोनों मिल जाएं तो कितने दिन में का तम होता 10 तो यहां समता एक मान सकते थे लेकिन अभी देखा नहीं दुबारा देखो दुबारा उसने एक काम और दिया कि A, B, D, O, No A अपनी समता से डबल काम करें यहां जो भी समता थी उससे डबल काम करें मान लो यहां A की समता A थी तो यहां समता क्या होनी चीए उसकी 2A और B अपनी दक्सता जैसे B की समता को मैं B मान लूँ तो यहां B की दक्सता क्या थी तीसरे इससे की तो यह दो नू मिल जाएं दो नू मिल जाते तो कितने दिन में करते थे यहां छे दिन में करते थे यहां दस दिन में तो यहां दो नू मिलते हैं तो A प्लस B समता मिली होगी यहां दो नों मिलते तो कितना मिलता देखें देखो 2A प्लस B बाई 3 यह समबन थे तो बार करवाया काम को अलग-अलग यहां समता कुछ डबल अलग ती आई करके अब मुझे बताओ यहां एक ही काम को करेंगे तो यह गुननफल इस गुननफल के बराबर होना चीए कि नहीं इक्वल तो इसका गुननफल इसके बराबर होना चीए इसका गुननफल इसके बराबर होना चीए तो आप यह कहेंगे यहां 10 तो यह बनेगा, जान देना, 10 भी बनेगा, बढ़ाबर, इदर में 6 से गुना कर रहा हूं, तो यह 12 यह बनेगा, जिसको 6 से गुना करूंगा, तो 3 से 2 बार कर जाएगा, 2 भी बचेगा, समझ गया कैसे, 6 से गुना किया, तो 3 से 2 बार कर जाएगा, 2 भी बचेगा, एकम 8 और ये कितना हो गया च़ार vom 2 एक ऐस ना hari एकि एक और एक समता कितनी है चार तो यह about अगयी इसको टैक मालले समता मेरल इसको कितना मालले च yum law ऑर वो कह रहा है दो आप दोनों की समता क्या हो गई? बांस तो यहां दस पंजें पचास तो यहां पचास एकम, पचास रहें 50 बटा च्यार. अब आगे तो एक एक सेकिन काई बच गया समता आथे ही तो. अधर इक्सा में कहे रहा था एक जणा कितने में तो एक तो करता है कितने में? टेट अर्वान में और यह कितने में करेगा पतास में यह ओप्शन में नहीं दिखर आ गया 5 बटादोर 50 अर्ग करें और 5 बटा दोर पचास को पतास बटा च्यारको पतीव बटा दो देखना नहीं आया लॉड वाक या विग्रहा ँट पचास बटा 4 कोई, 25 बटा 2 कहते हैं, 100 बटा 8 भी कहते हैं उसकोई 42 भी कहते हैं, 12 सही 1 बटा 2 भी लिख रखा हो तो भी 12.5 भी इसी को कहते हैं तो यह दोनों की समता से बराबर करके समता निकार नहीं थी इसका गुणनफल, इसके गुणनफल के इकवल होगा तो यार हमसे बताया जा सकता था यह कुछ परसन थे अब यह एक चोटे सी बात हो रहाई थी है तो यह चोटे सी बात वैसे कुछ बच्चे के इसमें हमें दिखकत आए दिखकत तो क्या है यह तो परसन ऐसा है कि पैन की भी जरूत नहीं है, इसमें वैसे समध्दार आदमी जाता तो, पहले तो आप मुझे बताओ, एक A था, एक B था, एक C था, एक A B मिलकर, तो इसमें चैचंगा, चत तेस, और बारा से काट लो ना, बारा तीयार, बारा पंजे, तो नौ पंजे, पैंटारीस रतीन, अर पाँच, यहां, लिखता, मैं, 80 बारा ये, लिखना अगया, 48 बारा पांच, कैसे लिखा, अब इनकी समता सोचने में, जादा से जादा एक दो सेकिन लगती है अब आप मुझे बताओ इन की समता सोचेंगे 48 एकम 48 और 5 अब इन दोनों की A और B की समता कैसे सोचते वो सुनना यहाँ एक लाइन दे रखी है उसने क्या? A उतना काम करता है जितना B और C मिल कर करते है इसका मतलब क्या हुआ? यदि मान लोग की टोटल समता कितनी भी हो आप कोई पूछे कि 3-9 की समता कितनी है? यदि 3-9 की 6 हो गई कि तो 3-9 में आदी तो यह अकेला लगाता है और यह दोनों मिल कर कितनी लगाते है? अब यह बिलकुल आसान था यदि करता है लखन से ही करता है पड़ता ही सारी भासाओं को पढ़ना जरूरी हो गया आजकल कि वो कह रखा है भासा पढ़ो समता लगानी आए तो 10 सेकिंड में लग जाएगा वरना सारे दिन में लगेगा यहां पटानी क्या ही लेते फिर आपड़ वहाँ अब मुझे हम बताओ यहां 48,1,48,48,48,48,48,48,48,48,48,48,48,48,48,48,48, कोई साही बताओ आप तो अब तो मैं एक-एक सेकिन में निकाल सकता हूं सारों को और उसने फुच्छा किसका था और बी का ही जिसका फुच्छा था उसका ही निकाल ले ते आप परिक्षय में हो तो यह उतो सारे निकाल देख गया क्या हो रहाता एक ही आया था इसमें भी कुछ बच्चे कह रहे थे कि सर क्या करते ये भी आसानी है हिंदी सही से पढ़ने आती तो आसानी है भई हिंदी के लखन सही से पढ़ने आये तो आसानी था X Y Z एक काम को व्यक्तिगत रूप से मतलब अलग-अलग X अकेला करने आता काम को तो कितने गंटे लगाता? 6. Y अकेला आता तो 8 गंटे और Z अकेला भी आता तो भी 8 गंटे तो समता सोच लो 6 चोका चोईस 8 तिया चोईस और 8 तिया चोईस ये तो simple था person ये काम को कैसे भी करने आएं कैसे भी करने आएं काम कितने पे समापत होगा? choice भी, अभी करने कैसे आ रही थे, एक ही समय पर परते एक गंठे में केवल एक ही आदमी काम कर सकता है, मालब पहले गंठे में X आ गया तो X ही कर सकता है दूसरा काम नहीं कर सकता, दूसरे गंठे में Y आ गया तो Y ही काम कर सकता है दूसरा नहीं कर सकता, फिर जैड आ गया तो अकेला अकेला, चाहे कोई कैसे भी आ रहा हो, लेकिन वो ऐसे काम कर रहे है, चलो ये बात भी समझ में आ रही थी मुझे और कोई भी वेक्ति लगातार दो गंटे काम नहीं करेगा कोई वेक्ति दो गंटे काम नहीं करेगा, जैसे मालो पहले X आ गया, फिर Y फिर वापस से X आ सकता है Z आ सकता है, लेकिन लगातार कोई भी दो गंटे काम नहीं कर सकता है, ये कंडिसन थी अगले की चलो ये भी समझ में आ रही थी मुझे कि एक एक गंटे में एक ए आदमी को काम में कराना है कोई भी दो आदमी लगातार दो गंटे तक नहीं आ जाएं ये भी जरूरी था सभी को काम पूरा करने में लगाया जाता है काम पूरा करने तक इनको लगाया भी गया है यहाँ देखो यह लाइन थोड़ी काम की थी इस कार्य को पूरा करने में कम से कम न्यून से न्यून समय कितना लगना चीए जादा नहीं कम से कम समय कैसे लगे आप बताओ जादा से जादा समता जल्दी से जल्दी लगे तो कम से कम लगे समय तो इन में ज़्यादा समता वाला कौन है ये चार ये आदमी ज़्यादा काम करे तो कम समय लगेगा ये तो बराबरी करते है तो देखो पहले रोज मैं X को बुलाता फिर दूसरे दिन मैं Y सबको भी उज लेना है फिर मैं वापस X को भी बुला लेता क्योंकि ये तेज गाम क कि नी कम से कम समय में काम होता है अब मुझे बताओ पहले रोज कितना काम होँगा चार फिर दूसरे रोज 24 तक पहुंचाना है ऐसे फिर तीसburger रोज 4 फिर ऑगे च्णर द तो दिन में साथ दोसे होगा कि नहीं तो फिर आगे 4 तीन तो तीन वाला बचावा है तो चार वाले से कराऊँगा चार बटा या ठीन समय और लग जाएगा उसको अरेच आरेच र में से तीन न Himना पड़ेगा एकस कोई बुलालूगा मैं वापससे तो आब मुझे बताओ एक गंधा एक गंटा ये दो तीन छैर इतने गंटे में काम फिनिस हो जाएगा ये कौन सा काम है आप एक गंटा पूरा लगता फिर तो साथ गंटे तो ने न यून थोड़ी हुआ ये न थोड़ी हूरा ? का सम्यवाइस तो इसलिए कर अधम weiß यह चरी वेसे मित अध़ल कृँए अधमर्टी लगा मिन ने ओंगा अधर नितOCम सका और यॉटल Western तीस में तो एक-एक चीज लिख लिखे भी देखते हैं, ये तो दिखी रहा था भाई, चार, तीन, तीन, और चोईस बनाना था, तो पहले रोज क्या आएगा, एक्स, फिर वाई, फिर एक्स, जेड ही बुला लो, जेड को भी तो काम मिले नहीं, सारे लोगों भी तो बुला प्रसकों पर दुसरे गंटे में कमोनओ तीन तीन गरोना है कितने में च्यार में तीन तीन रद्रा में च्यार一次 3 dan प्लान हो गया उसका अब ऐसे लिख देता है आज कल पर एक सामें थोड़ी सी समझ की बात अब बच्छे साथ भी लगा के आते हैं और भी लगा के आते हैं फिर कहते रहते हैं कि सरे एक्जेक्ट में क्या ही बताएं इसमें अब यह कम के हिसाब से तो यह होता तो कितना बन ज कक जा करी किसी क्या करणा है जो भी बच्छे. पूरे को पढ़ लियें वह एक नमर से लगा कर जितने भी परसंट चलें Lindsey nou करें अ शार को देख लें तो बहुत बढ़ीज्या बात है वाकि कुछ चीजें और बहतर हो जाएंगी क्योंकि नल टंकी में same to same यही next वाला टोपर क्या होगा नल टंकी वो भी same to same इसी के प्लानों पे आधारित है यह के यही काम वहां करने पड़ेंगे जिसको यह आ गया वह उसको पड़ने की जरुत नहीं है वह आटमेटिक आ जाएगा वहां देखने से सुनने से ही आ जाएगा तो ठीक है कल नल टंकी पड़ेंगे अपन खुँआ करने कवा भीधने से 5D-3 अड़ने से 1,430 अपड़ेंगे यह झाएगे यह गया जाएगी भी ड़ने भीलिखने है यह झाएगपётся त JUST भी उहाग़ाएगे यह ड़ने से है के दो जाएगे अटूराओ कावा तो झाल झाल